हेलो साथियों, गुड इवनिंग, बहुत बहुत गुड इवनिंग और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके चहेते मनपसंद एक नए बैच में। और उम्मीद है कि आप लोगों को वो सब मिलेगा जो आप लोगों ने सोचा था इस बैच से आपको मिले, है ना। कहते हैं कि अगर कल एग्जाम है तो आज लाइट जरूर नहीं आएगी, ये बात बिल्कुल सही बैठती है। आज एक नया बैच था, टाइम नौ बजे से था, जैसे नौ बजा वैसे लाइट चली गई। भाई लाइट रहती है सब कुछ बेहतरीन चलता है। फिलहाल जाने दीजिए, जो करना है वो तो करना ही है, क्योंकि ये लाइनें तो आपने सुना होगा, you can not control every situation and it outcomes, but you can control how you deal with it. Hindi में समझिए कि आप संसार की प्रत्येक स्थिति को कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन उस स्थितियों में आप खुद को कैसे एडजस्ट करेंगे ये आपके ऊपर निर्भर करता है। लाइट चली गई, हमारे पास ऑप्शन था ना पढ़ाएं, रोएं बैठ के, या दूसरा ऑप्शनल व्यवस्था करें, इन्वर्टर लगाएं, बैटरी लगाएं, सोलर लाइट लगाएं, कुछ करें। तो हमारे पास जो था मैंने किया। चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत से साथी हमारे साथ जुड़े हैं, इनको कंफ्यूजन होती कि लाइव है कि रिकॉर्डेड है। हमारा सच ही में गरियाने का मन करता है, क्योंकि लाइव रहो फिर कहो कि रिकॉर्डेड है, तो फिर रिकॉर्ड तो बटन दबाने से नहीं होता, आना पड़ता है ना। तो मैं कुछ नाम बोल देता हूँ, जैसे कि अपर्णा मिश्रा जी, कमेंट आपका आ रहा है, बाल गोविंद पाल, वंदना देवी। देखो भैया, जब तक बच्चे जुड़ेंगे मैं केवल एक मिनट नाम बोलूंगा बस, फिर मैं टॉपिक पे बढ़ जाऊंगा, सिर्फ एक मिनट नाम बोलूंगा बस, ठीक है। ललित पाल, परवीन बी, दीपक, सलमान जी, अंजलि वर्मा, शिरोमणि जी, शिरोमणि जी बहुत बहुत thank you. ये अपना जो है व्हाट्सएप के स्टेटस में डेली क्लास का लिंक लगाती हैं, है ना। और बहुत से बच्चे ऐसे हैं, मैं देखता हूँ स्टेटस कभी कभी रात बिरात ऐसा दिल टूटने वाला स्टेटस लगाएंगे, एकदम उधरे रो रहा है उधरे रो रहा है, कोनो तो ऐसे चपक के मतलब पता नहीं क्या क्या कर रहा है, मतलब ऐसा ऐसा लगता है, या तो रोने वाला या तो फिर वो वाला, समझ रहे हो। यही लोगों की आजकल युवाओं की जो है स्टेटस है। व्हाट्सएप स्टेटस का यूज जानते हो क्या होता है? आप क्या कर रहे हो लाइफ में, क्या हासिल कर रहे हो, व्हाट्सएप स्टेटस, नाम उसमें स्टेटस लगा है ना भाई, अपनी स्टेटस तो बनी नहीं, घंटा बराबर कुछ नहीं है, बस दूसरा का कूड़ा लगाते हैं स्टेटस में। स्टेटस में ये सब नहीं लगाया जाता, गाना वाना। स्टेटस में ये लगाया जाता है कि आपने आज के दिन में क्या हासिल किया, आपने अगले बीते हुए या आने वाले सात दिन में क्या हासिल किया, क्या से क्या बन गए आप, हो तो वही जो पहले थे, फिर स्टेटस में लगाते हो, क्या मतलब है। स्टेटस बना तो लो पहले, फिर लगाओ, इसलिए मैं नहीं लगाता हूं जल्दी से, है ना। हाँ, सबके कमेंट आ रहे हैं। शिवानी दुबे जी गुड इवनिंग, दनिश सिद्दीकी, समीक्षा यादव, सभी को गुड इवनिंग। चलिए मेन टॉपिक पे चलते हैं, तो सभी आ चुके हैं। चलो भैया, बहुत बहुत welcome आप सभी को।
देखिए क्या क्या पढ़ना है। सबसे पहले आज हम वो डिस्कस करेंगे, क्योंकि कहते हैं अगर मैदान में उतरना है, युद्ध के मैदान में ना, तो तैयारी बहुत बेहतरीन होनी चाहिए, रणनीति बहुत बेहतर होनी चाहिए। तो हम पूरा प्लान आपको दिखाएंगे आज यहाँ पर कि क्या क्या कैसे कैसे होगा। मेरे भैया मेरे बाबू देखो, इसके पहले हर दिन पूरा कंप्लीट फ्री क्लास के लिए हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि अगर ये नहीं करे हो तो फिर बहुत बड़ी भूल है। ठीक है बाबू, ठीक है भैया, हाँ तो टेलीग्राम पे हमें ज्वाइन करना ना भूलना। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये पैनल थोड़ा थोड़ा हैंग करता है, यही मुसीबत है मेरी अभी आज की। चलिए देखते हैं क्या क्या पढ़ेंगे। एक बात याद रखिए, आप कोई भी कंपटीशन का एग्जाम देने वाले हैं, ये क्लास सबके लिए होगी। अब इसमें देखो क्या क्या पढ़ना है। उम्मीद है कि क्लियर दिख रहा है, दिख रहा है ना भैया? तो समर्पण बैच में क्या क्या चैप्टर होंगे, उसमें क्या क्या पढ़ेंगे, उसका एक झलक मैं आपको दिखा रहा हूं। सभी को मस्त दिख रहा है? निशु जी कमेंट आ रहा है, चलो अब सबका कमेंट तो नहीं पढ़ सकता हूं। देखो पहले क्या पढ़ेंगे बाबू, पहले चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे अंक क्या होता है, डिजिट क्या होता है, बिल्कुल जीरो से शुरू करना है ना। फिर फिर संख्या पद्धति में घुसेंगे, फिर स्टार्ट करेंगे कहां से, प्राकृतिक संख्या जानते हो क्या होती है, पूर्ण संख्या क्या होती है, पूर्णांक, सम, विषम, भाज्य, अभाज्य, ये सब पढ़ेंगे एकदम जीरो से, ठीक है, समझ रहे हो? देखो जैसे छोटा सा मैं थोड़ा सा डेमो बता देता हूं, फिर आगे बढ़ूंगा। आज मैं आपको सिलेबस दिखाऊंगा, लास्ट में कोई टॉपिक पढ़ाऊंगा, ठीक है। आज पहले बताऊंगा कि क्या क्या पढ़ना है इस सिलेबस में, क्या क्या पढ़ाएंगे इस बैच में, ठीक है। तो बाबू जैसे अंक की बात करें, डिजिट, इनको इंग्लिश में डिजिट बोलते हैं। पेनिया नहीं चलती है, वो देर में चलती है। ये हैंग कर रही है, इसको मैं दिखाऊंगा इनको मास्टर को, जो हमारे पैनल वाले इंजीनियर हैं। डिजिट सही लिखा हूं ना स्पेलिंग? डिजिट टोटल नाइन ही होते हैं, है ना? नाइन होते हैं ना? कितने कि टेन होते हैं? बताओ कितने होते हैं? वन से लेकर नाइन तक तो होते हैं, लेकिन सुन्ना काकी को भी उसमें शामिल कर लेते हैं तो दस हो जाते हैं। और इन्हीं से पूरी मैथ चलती है, पूरे संसार की mathematics, चाहे वो मिलियन बिलियन में बोलें या लाख करोड़ में बोलें, होता जीरो से टेन तक ही सभी अंक यूज होते हैं। इसलिए इनको दशमलव संख्या पद्धति भी कहा जाता है। इसमें दो दस अंक होता है, zero one two three four five six सेवन, एट और एक नाइन, यही कुल दस अंक होते हैं, ठीक है। सभी को क्लियर आ रहा फोन में? हाँ बढ़िया दिख रहा है। तो ये सिस्टम मैं आपको आगे बढ़ाऊंगा, थोड़ा थोड़ा बता देता हूं क्योंकि मुझे सिलेबस दिखाना है। नंबर सिस्टम में प्राकृतिक संख्या बहुत ही महत्वपूर्ण और स्टार्टिंग का पॉइंट होता है। ये क्या है? प्राकृतिक संख्या ऐसी संख्याएं जिनको गिन सकते हैं, भौतिक रूप से महसूस कर सकते हैं। सिंपल सी बात करें ganit की भाषा में तो वन से लेकर के अनंत तक, मतलब एक से स्टार्ट होगी और अनंत तक की सभी संख्याएं क्या होंगी, वो प्राकृतिक संख्याएं या नेचुरल नंबर कहलाती हैं। नेचुरल नंबर जिनको किसी ने ना बनाया हो ना खोजा हो। आप कहोगे क्या संख्याओं को भी कोई खोजा है, ढूंढा है? हाँ, शून्य की खोज हुई है, शून्य प्राकृतिक संख्या नहीं है, ठीक है, जीरो प्राकृतिक संख्या नहीं है। तो इसी तरह से अगर छोटी सी बात करें, पूर्ण संख्या क्या होती है? अभी मैं पढ़ा नहीं रहा हूं, सिर्फ ट्रेलर दिखा रहा हूं। पढ़ाऊंगा तो एकदम घोल के पिला दूंगा, सिखाता हूं पढ़ाता नहीं हूं। पूर्ण संख्या क्या होती है जानते हो? प्राकृतिक संख्या के परिवार में जीरो को शामिल कर देते हैं, बस इनमें जीरो आ जाएगा, ये पूर्ण संख्या बन गई। अब क्या बन गई? पूर्ण संख्या बन गई, ठीक है। सम संख्या क्या होती है? ऐसी संख्या जिनके लास्ट के अंक जीरो दो चार छह आठ होते हैं, सम संख्या होती है, चाहे जो भी हो। आइए आगे बात करते हैं अब। चलो भैया, कहां तक देख रहे थे आप? यहां से देखो, दिख रहा है? क्लियर है? क्लियर है ना बाबू भैया? सम विषम भाज्य अभाज्य, ये हो गया आपका पहला चैप्टर। जल्दी जल्दी मैं आगे बढ़ता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। क्या क्या पढ़ना है इसमें थोड़ा थोड़ा मैं डेमो दिखाता जाऊंगा, जिससे आपका थोड़ा इंटरेस्ट बने, है ना। नहीं तो कहोगे इसे झूठ रहे, फैल गया, कुछ नहीं मजा आया। देखो पढ़ना क्या क्या, देखो पहले देखो भाई, ऐसा ना करो आप लोग, इसलिए भाज्य अभाज्य मैं इसमें बता देता हूं। देखिए, हम एक और हमारे एक, बस वही क्या होती, भाज्य नहीं अभाज्य होती है, ठीक है। प्राइम नंबर होती है। इसको मैं आपको व्यवहारिक एग्जांपल से बताऊंगा, जो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाले हैं वो ज़्यादा अच्छा समझेंगे, बाकी लोग थोड़ा कम समझेंगे लेकिन समझेंगे। देखो भाज्य अभाज्य क्या होती है, इनको प्राइम नंबर बोलते हैं, इनको कंपोजिट नंबर बोलते हैं, ठीक है भैया। देखो एग्जाम्पल थोड़ा सा समझ लीजिए। जैसे मैंने एक नंबर लिया ट्वेल्व, तो इनके फैक्टर हो सकते हैं वन टू थ्री, ठीक है, फोर, सही लिखा हूं क्या मैं? एक दो तीन चार, ठीक है, पांच नहीं हो सकता है, छ, और उसके बाद अब डायरेक्ट हो जाएगा बारह, बाकी कोई नहीं। तो यानी इसके फैक्टर कितने हैं? आप यहां से अगर गिन लो तो कुल मिला करके छह हैं, छह फैक्टर है ना, मतलब गुणनखंड। यानी ये बारह जो है दो से भाग करने पर भी पूर्णता कट जाएगी, जीरो आएगा, तीन से भी, चार से भी, पांच, वो सॉरी छह से भी, बारह से सबसे। ठीक है, ये क्या है? भाज्य संख्या है, ये भाज्य संख्या है, समझ रहे हो? और अभाज्य क्या होता है? जैसे मान लो थर्टीन, इनका थोड़ा अलग कलर में ले लो, थोड़ा ये हैंग कर रहा है यार आज, बहुत दुख की बात है, मैं क्या करूं इनको। लेकिन जैसे थर्टीन, मेरी बातें सबको क्लियर हो रही ना बाबू, एकदम मस्त। देखो थर्टीन क्या है, ये क्या है? अभाज्य संख्या। क्यों? क्योंकि इनके गुणनखंड सिर्फ एक के हैं। अरे एक तो ये खुद हैं, जैसे कहते हैं ना हमारे घर में आज छप्पर उठाना है, छप्पर उठाना जानते हो कि नहीं? गाँवों में हम लोग पहले रहते थे छप्पर ऊपर, जहाँ पे गैया वैया रहती है, हम लोग का घर वर भी पहले छप्पर ऊपर ही रहता था, घास फूस का बनाया जाता, गांव भले बुला के उठाया जाता है। तो हम लोग के ज़्यादा आदमी नहीं आते थे बाहर से, क्यों पता है? क्योंकि आठ दस लोग हम खुद ही रहते थे, गांव नहीं पूरा जिला है हम, समझ रहे हो? तो खुद ही रहते थे, दो चार लोग और आ जाते थे। तो वैसे क्या है, ये एक तो खुद ही रहते हैं इस टीम में, जैसे ये थर्टीन है ना, तो थर्टीन इनका गुणनखंड में ये खुद रहते हैं। अरे ये भी हैं, ये भी हैं अपने में, ये सब रहते हैं। मतलब कोई भी संख्या स्वयं का भी क्या होती है, फैक्टर होती है। और एक वन होता बस, ये अभाज्य संख्या है। यानी एक वो संख्या खुद होती, एक वन होती है। वन क्या है? सार्वजनिक है, ये नारायण नारायण, ये हर किसी के काम में हस्तक्षेप करता रहता है, बस ये अभाज्य संख्या है। यानी कोई भी संख्या जिसका गुणनखंड सिर्फ वो संख्या हो और एक वन हो, बाकी और कोई ना हो, वो अभाज्य संख्या होती है। यानी ये ईमानदार वाली गर्लफ्रेंड है, समझ रहे हो, जिसके सिर्फ एक तो ये है, एक इसका वो है, बस। क्या समझा आपने? समझ लिया? एक तो ये खुद है और एक इसका साथी है, बस। और इसमें क्या है, इसमें ये खुद तो है ही है, लेकिन एक के ढेर लोग हैं। समझ गए ना आप? समझ गए ना? भाज भाज नहीं भूलना कभी लाइफ में। देखो एक तो ये खुद है ही, लेकिन इसके और भी पता नहीं कितने हैं, पांच छह सात आठ। ठीक है, आगे बढ़े। तो भाज्य भाज सभी समझ गए। अच्छा मुझे एक बात बताओ, अभी मैं पढ़ा नहीं रहा हूं, अभी मैं सिर्फ डेमो दिखा रहा हूं, जब पढ़ाऊंगा विस्तार से अगली क्लास में तो और बेहतर होगा। मुझे ये बताओ, सिक्सटी नाइन और वन जीरो पाँच और दो सौ एक, इनमें तीनों में कौन सी संख्या अभाज्य है बताओ। शिवानी पांडे, एपी पासवान, दनिश, बीरेन्द्र सिंह, मजा आ रही? ह्यूमैनिटी, डिवोटी, भाई मैं स्पेलिंग थोड़ा कम पढ़ पाता हूं। कौन है? आगे चलिए नेक्स्ट आ जाओ भैया, चैप्टर नंबर सेकंड में क्या पढ़ेंगे? अबे घुस जा उधर यार, ए चल उधर ना। चैप्टर नंबर सेकंड में क्या पढ़ेंगे? एलसीएम एचसीएफ। एलसीएम एचसीएफ का बहुत पुराना नाता है आप लोगों का, है ना? अबे घुसुक जा यार, ये घुसुक नहीं रहा है साला, हैंग बहुत तगड़ा कर रहा है ये पैनल, मतलब इतना पैसा लगाने के बाद ये हाल है। इनको भेजूंगा आज वीडियो में। कुछ भी थोड़ा सा अगर आप इस पे काम कर लिए ना तो हैंग करने लगता है। अरे ये फोटो है दादा, फोटो इसको घिसकना चाहिए, इधर सेलेक्ट किया हूँ लेकिन ये जा ही नहीं रहा है। चलो ठीक है, एलसीएम एचसीएफ में क्या पढ़ेंगे? ठीक है, ठीक है भाई, बहुत अच्छा, वेरी गुड। एलसीएम एचसीएफ होता क्या है, क्या कोई जानता है? देखो अगर कंपटीशन का कोई परीक्षा देना है तो एलसीएम एचसीएफ जरूर पढ़ना है, इसको जरूर पढ़ना है। देखिए इसमें बहुत सिंपल है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, ये एलसीएम जो है वो मल्टीपल है और जो एचसीएफ है वो फैक्टर है, दोनों में बहुत बड़ा अंतर है, समझ रहे हो? अगर ये बेटा है तो ये बाप है, बस इतना जान लो। ये दोनों सेम नहीं होते हैं, थोड़ी थोड़ी चीजें सेम होती हैं। जैसे बाप बेटे में थोड़ी बहुत शक्ल मिलती है ना एक दूसरे से, मिलती है ना, लेकिन ये थोड़ी कि बाप की जगह पर बेटा हो जाए कहीं। हम्म, अब हम ही हम हैं, तुम्हारा कोई काम नहीं। चलो अब इसको समझाता हूं आपको विस्तार से। चलो देखो, थोड़ा सा एग्जाम्पल बता के तब आगे बढ़ूंगा, नहीं तो आप कहोगे ऐसे झूठे ढकेल गए, कोई फायदा नहीं हुआ, क्या मतलब हुआ। देखो, चलो देखो, देखो भैया, देखो ना, देखो ना, तुम काहे को नहीं देख रहा है, देखो ना। ए तुम इससे चलना, मोटा मोटा लिखूंगा, मोटका मोटका मजा आती है ना। हम्म, मोटका चाहते हो, मुझे पता है। चलो देखो, एलसीएम एचसीएफ क्या है, बहुत सिंपल वे में समझ लीजिए। जैसे मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं, बहुत छोटा, इससे छोटा कुछ हो ही नहीं सकता है। वो है दो और चार, ठीक है, दो और चार मैंने क्या लिया एक एग्जाम्पल। ये थोड़ा हैंग कर रहा है जो देर में लिख रहा है, नहीं तो ये कहो कि वीडियो ने हैंग कर रहा है, नहीं वीडियो नहीं हैंग कर रहा है। तो अगर हम एलसीएम की बात करें तो भैया मेरे बाबू, एलसीएम लीस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी वो मल्टीपल जिसमें इन दोनों से भाग करने पर जीरो शेषफल आए, वो एलसीएम होता है।
और एचसीएफ क्या होता है? वो फैक्टर, वो गुणनखंड जिससे, देखो इसमें क्या है, जिसमें एलसीएम वो होता है जिसमें इनसे दोनों से भाग करने पर जीरो शेषफल आए। दोनों से याद रखना, एक से नहीं, दोनों से। और एचसीएफ क्या है? वो फैक्टर जिससे, देखो इसमें जिसमें नहीं है, जिससे भाग करने पर ये दोनों से मतलब जीरो हो जाएं। बस यही छोटा सा अंतर है, और हम आपको कंसेप्ट सिखाते हैं ना, इसलिए इसको बता रहे हैं, ठीक है। देखो इसमें बहुत ही बताऊं, आगे बढ़ूं, चलो देखो, एक ऐसी संख्या, एक ऐसा मल्टीपल जिसमें भाग करने पर इन दोनों संख्या से बारी बारी भाग करें तो जीरो शेषफल आ जाए। याद रहे दोनों से करना है। जैसे घर में कोई निर्णय होता है तो जब तक मियाँ बीवी दोनों शामिल ना हो, हो नहीं सकता है। अगर पति की सहमति है पत्नी की नहीं है तो कतई नहीं हो सकता है, वरना रहोगे कहाँ, आओगे तो घर ही में लौट के। चलो देखो, जैसे देखो सबसे पहला नंबर होगा आठ। क्यों आठ ही होगा, चार भी तो हो सकता है, चार भी तो हो सकता है ना। चार में भी अगर आप दो से भाग करोगे, दो से भाग करोगे तब भी जीरो आएगा, चार से भाग करोगे चार में तब भी जीरो आएगा, हो जाएगा। आठ भी हो सकता है और दस नहीं हो सकता क्योंकि चार से नहीं कटेगा, बारह भी हो सकता है। फिर आप कहोगे जब ये सभी मल्टीपल हैं तो फिर चार को ही आंसर क्यों लिखा जाएगा एलसीएम में? देखो उसका नाम है लीस्ट कॉमन मल्टीपल, छोटे से छोटा गुणनखंड, सॉरी गुणनखंड नहीं, छोटे से छोटा गुणज। देखो यार गुणज और गुणनखंड में बहुत बड़ा अंतर है। देखो यहां पे समझ लो, अभी बताऊंगा। गुणज मतलब होता बाबू मल्टीपल, और गुणनखंड मतलब होता है, गुणनखंड मतलब होता है क्या, फैक्टर। क्यों भैया, अभी बताऊंगा, अभी सब बताऊंगा, सब्र करो, सब बताऊंगा। ये मल्टीपल है, ये क्या है, फैक्टर है, ठीक है। जैसे अगर मोटा मोटा मैं आपको बताऊं, सुनो, तो संख्या दो और चार, दो और चार, ये संख्या आठ के क्या हो सकते हैं, फैक्टर हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं, फैक्टर हो सकते हैं। लेकिन आठ क्या है, आठ दो और चार का गुणज है। समझ में आया? यानी दो और चार क्या है, फैक्टर है आठ के, लेकिन आठ क्या है, इन दोनों का गुणज है। जैसे तुम हमारे मामा हो तो हम तुम्हारे भांजे हैं, समझ गए ना? आगे बढ़े। राजिया समझ में आ रहा है? शिरोमणि शर्मा, बीरेन सिंह, रमजुन, सबको आ रहा है ना? चलो तो हम आपको आज सिलेबस भी दिखाएंगे, थोड़ा थोड़ा ट्रेलर भी दिखाएंगे, लेकिन मूवी असली वाली तो अगली क्लास से होगी। चलो तो मजा आ रही है? नहीं आ रही तब भी देखना तो पड़ेगा ही, जाओगे कहाँ, है ना? चलो नहीं ऐसी बात नहीं यार, प्यार से दिखाएंगे, जबरदस्ती नहीं है। तो ये डेफिनेशन, कॉन्सेप्ट और एग्जाम्पल, ये सब मजा आएगा क्लास में, रेगुलर आएंगे तब। अगला चचा लोग का देख लो शकल इनकी एक बार। एक बात है, अगर पीछे बैकग्राउंड जो है ना वाइट हो ना तो मेरी शक्ल अच्छी नहीं आती, गंदी आती है। मैं अपनी शक्ल थोड़ी अच्छी करके दिखाऊं, मैं इतना भी गंदैला नहीं हूं जितना तुम लोग को दिख रहा है। लो अब देखो मैं सुंदर दिखने लगा ना, कहते पहलन से खौरानाथ का सुंदर दिखबा। चलो देखो, अब देखो क्या है, दशमलव फ्रैक्शन में क्या क्या पढ़ेंगे। इसमें पढ़ेंगे दशमलव को भिन्न में बदलना, भिन्न को दशमलव में बदलना, और भिन्न का पूरा कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, उचित भिन्न, अनुचित भिन्न, और बहुत कुछ पढ़ेंगे। लेकिन ए भाई कौन फोन कर रहा है इतना रात में? बै एक मिनट रुक जा, रुक जा भाई रुक जा, ये टेलीफोन ही रखा हुआ है। हेलो जी, अभी आप फोन करिए ग्यारह बजे के बाद, अभी क्लास चल रही, कोई है नहीं यहाँ पे, ठीक है, बाय। चलो ये मेरा छोटू वाला फोन देखा आप लोगों ने, जानते हो पुराने जमाने वाला दिख रहा है कि नहीं? ये लैंडलाइन वाला है, पुराने जमाने वाला नहीं है। चलो आओ आगे बढ़े। चलिए देखिए, रात में कोई नहीं रहता, रात में मैं ही कॉल रिसीव करता हूँ यहाँ पे। तो इसमें क्या क्या पढ़ना है, एक मिनट लाइट बढ़ा दें, लाइट बढ़ी है। जैसे अगर मैंने लिखा कि जीरो पॉइंट जीरो तीन दो, इसको दशमलव के रूप में बदलना है, तो कितने लोग कर लोगे ये बताओ मुझे। दशमलव में कर लोगे इसको? बताओ कर लोगे? मैं बताता हूं, देखो सिंपल सा तरीका है भाई, डेमो भी जबरदस्त होना चाहिए। सबसे पहले ये संख्या लिख लेते हैं चुप्पे से जो दी गई है, बिना किसी झंझट के। जैसे ये नंबर है ना, जो भी ऐसे लिख लेते हैं, दशमलव छोड़ देते हैं, ठीक है, दशमलव छोड़ के लिख लेंगे जीरो तीन दो। फिर क्या करेंगे, साठ तरीका बता रहा हूं, साठ तरीका। फिर एक बड़की सी लाइन खींचते हैं, देखते हैं दशमलव के राइट साइड कितने डिजिट थे, गिन लो, एक दो तीन। तो भैया हो चाचा वन लिख के तीन जीरो बढ़ा दोगे, बस यही आंसर हो गया आपका भिन्न के रूप में।
किसी भी संख्या के सामने जीरो का कोई मतलब नहीं होता है। बिल्कुल उसी तरह से जैसे कोई इंसान अगर मर जाए तो उसकी बड़ी तारीफ करो, क्या यार फलाने बहुत अच्छा आदमी रहे, है ना, बहुत नेक दिल का इंसान रहे, लेकिन जियता है तब ससुरा बड़ा खड़ूस आदमी है भाई, कुछ नहीं करता है, समझ रहे हो, वही हाल है। मतलब फिर कोई फायदा नहीं है सब करने का। तो इसके आगे जीरो लगाओ या ना लगाओ इसका कोई मतलब नहीं है। आप इसे ऐसे लिख सकते हो, ये मतलब एक है, तो जीरो लगाओ या ना लगाओ कोई मतलब नहीं, ठीक है। लेकिन हाँ पीछे अगर एक को जीरो है तो कतई भूल के नहीं हटाना इस तरीके से, ठीक है। सबका कमेंट दिख रहा है, चुपचाप पढ़ लो, नहीं पटक देंगे उठाए, समझ लो। बक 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 करा है, मतलब पढ़ाए ना हम। चलो तो ये मैं आपको एक डेमो दिखाया छोटा सा, बाकी मैं आपको इसे दिखाता रहूंगा। जब क्लास कल से चलेगी तो आगे बहुत अच्छे से बताऊंगा, विस्तार से बताऊंगा। ये सब मैं फेंक दूंगा उधर, पूरा बोर्ड खाली रहेगा, नाचेंगे गाएंगे खूब सब कुछ करेंगे। चलो अगला चैप्टर होगा बाबू, क्या नाम है इसका, सिंप्लीफिकेशन, सरलीकरण। ये बहुत लोगों की समस्या है। बचवा और बचिया का कहती है ना, अच्छा आंख चमक रही होगी ना, चमक रही होगी ना, रुको मैं सारा कलर चेंज कर देता हूं। आप क्या करो, व्हाइट कलर सही है ब्लैक वाला? ब्लैक वाले में मेरे लिए भी थोड़ा सही हो जाता है क्योंकि मैं थोड़ा अच्छा दिखता हूं। चलो देखो, इसमें आप लोगों का यह सवाल होता है कि सर काट नहीं पाते हम, भिन्न को, सवालों को, संख्याओं को काटने में समस्या है। तो तुमको उसके लिए हथौड़ा से नहीं काटना है, छेनी आरी से। देखो कैसे, जैसे अगर ये लिखा है 512, हम्म, यहां पर लिखा है 128। अब इनको हल करना है, है ना, ये मुसीबत होती थी, इनको कैसे काटेंगे, है ना, दो से काटते हैं कि चार से कटेगा कि आठ से कटेगा, किससे कटेगा, बोलो। ये होता है ना, आपकी मुसीबत होती ना बाबू ये। हाँ पूजा यादव जी बिल्कुल कमेंट आ रहा है, राजिया जी ठीक है आ रहा है, अंकिता पागल आपका भी कमेंट आ रहा है, कोमल आपका भी कमेंट आ रहा है। देखो लोग नाम रखे हैं तो मैं पढ़ देता हूँ, लोग कहेंगे कि हम ऐसा क्या बोल रहे हैं। सुनो पहले बताता हूँ, बताता हूँ, इनको पहले हटा दो, अभी ये बड़ा है, ये बड़ा, इतना बड़ा मैं नहीं लगाता हूँ, मैं छोटका वाले शुरू करूंगा। देखो सुनो अब, ए भैया हो बाबू हो सुनो ना, जैसे चौसठ लिखा ना, इसको लिखा 128। अब देखो इनको सिंप्लीफाई करने का मैं तरीका बताऊंगा। इनको एक तरीका तो ये है जो आप लोग करते हो, रुको बताता हूं क्या है, तुम नीचे जा। देखो पहला तरीका तो ये है कि इनको हम बार बार काटें, हाँ थोड़ा थोड़ा काटें, तरफाएं तड़पाएं और काटते रहें। और एक तरीका यह है कि ऐसा कटान काटें दोबारा कटने लायक ना बचे। जैसे दो से अगर इनको सिंप्लीफाई करोगे तो ये बत्तीस और ये चौसठ, ये तरीका हो गया। फिर से अभी ये दो कटेगा, दो से तो सोलह और कितना आएगा बत्तीस। समझना मैं पूरा कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, ऐसा क्यों सब बता रहा हूं। देखो अभी ये दो से फिर कटेगा, दो अठे सोलह और दो से फिर काटोगे, हाँ अभी जा रहा है आगे, अभी बढ़ रहा है, अभी कोई दिक्कत नहीं, जाने दो जाने दो, जहां तक जा रहा है जाने दो। फिर दो से काटो, दो चौक आठ, दो अठे सोलह। इतना से भी अभी इनकी जो है ना आत्मा नहीं ठंडी हुई, अभी और कटेगा ये, क्या करेंगे, फिर दो से काटोगे, दो दूना चार, अभी एक स्टेप नहीं दो स्टेप कटेगा। इसको मैं उठा के इधर ले आता हूँ, फिर बताता हूँ। चलो यहाँ से इनको यहाँ ले आता हूँ, चल इधर आजा। अबे ये तो सब छितरा बितरा हो गया, रुक जाओ बताता हूँ, बता रहा हूँ मैं जो बताना चाहता हूँ उसके लिए थोड़ा सब्र करोगे तो मिलेगा भैया। फालतू का कच्चा पक्का बादाम देखते हो, रील देखते हो, यूट्यूब पे साठ वीडियो तीन तीन घंटा देखते हो, लेकिन तीस मिनट मैथ पढ़ने में नानी मामी मौसी सब मर जाती हैं। काहे को? क्योंकि ये जिंदगी में काम आने वाली चीज है। अच्छी चीज कभी अच्छी नहीं लगती है। एक बच्चा को दवाई पिलाना है तो उसे अच्छी नहीं लगेगी, उसे चॉकलेट दे दो, कुछ खाने की चीज दे दो, कहीं खेलने वाला मजेदार दे दो, मजा आएगा। वही हाल है। अभी कोई एक अच्छी सी आके ऐसे ऐसे दिखा रही होती तो तुम बहुत ध्यान से देखते, कपड़ा और बोर्ड ना दिखता क्या किस कलर का है कैसे, बस तुम वही देखते जो तुम्हें देखना है। लेकिन क्लास में नहीं, ऐसा कुछ है ही नहीं। देखोगे क्या? देखो दो से काटेंगे कितना आएगा, दो दूना चार, दो चौक आठ, फिर दो से दो एक कम दो और दो दूना चार। देखो फाइनल में अब आ गया, यही आंसर है मेन, इसके आगे नहीं बढ़ सकता है। लेकिन इतनी बड़ी ओझाई करने का जरूरत थी, मैं आपको वही बताने वाला हूं कि इनको सिंप्लीफाई कैसे करते हैं, उसका तरीका क्या है। कंपटीशन की परीक्षा में इतना देर में छुट्टी हो जाएगी।
हम्म, अब बताता हूं। चलो ये हो गया, इतनी कहानी खत्म, इनको मिटाओ, हटाओ, भगाओ। अब बता रहा हूं, देखो यहां पर इनको सब मिटाओ। देखो बताता हूं तरीका क्या है, जो मुझे समझ में आ रहा है मैं आपको बता रहा हूं। इनको तरीका ये है कि चौंसठ मैंने लिखा था, 128 लिखा था ना भैया। तो सबसे पहले तो या तो आपका उतना जनरल नॉलेज होना चाहिए, छोटी छोटी चीजें कि आप जानो कि ये दोनों चोर चोर मौसेरे भाई हैं, यानी चौंसठ के पहाड़ा में 128 आता है, लेकिन हमें कहाँ आता है। चौंसठ का पहाड़ा कब याद करे थे? 64 का टेबल कौन याद करेगा इतना बड़ा, माहिर माहिर इतना बड़ा कौन याद करेगा, नहीं पता है, ठीक है कोई बात नहीं। दूसरा तरीका है, इन दोनों का एचसीएफ निकालो। एचसीएफ मैं पहले ही पढ़ाऊंगा, दिखाया हूं ना सिलेबस में। एचसीएफ निकालो मेरे भैया बाबू, HCF हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, सही बोल रहा हूं नहीं? सही बोल रहा हूं ना? एचसीएफ मतलब वो बड़े से बड़ा गुणनखंड जिससे ये दोनों कट जाएं, बड़े से बड़ा। तो भैया हो चचा हो, इन दोनों का एचसीएफ जो है वो चौसठ है, निकाल लेना, ठीक है। तो चौसठ से इनको भाग करोगे दोनों को बारी बारी, ठीक है। तो चौसठ से जब इनको भाग करोगे तो क्या आएगा, एक आएगा, क्योंकि अपने से हर कोई हार जाता है। हम्म, और चौसठ से जब 128 को भाग करोगे दो आएगा, तो सिंपल में एक बटा दो आ गया। इतना बड़ा नौटंका करने का जरूरत है? समझ में आ गया सभी को? पक्का क्लियर हो गई बात एकदम फाइनल? चलो तो बस यही तरीका था इसका, यही तरीका था भैया, यही तरीका था और कुछ नहीं था, बस हो गया खत्म, कहानी खत्म, पैसा हजम। बारह बज गए, कैसे है यार? पहले हम लोग छोटे थे ना, लोग कहते थे बारह बज गए, बुढ़ऊ मर गए, चला के दारा छुट्टी हो गए। चौंसठ एकम चौंसठ, चौंसठ दूना एक सौ अट्ठाईस, बस हो गया इतना। लेकिन ये चीज आपको आनी चाहिए, या तो आपको नॉर्मल तरीका पता होना चाहिए या तो आपको एचसीएफ निकालना आना चाहिए। ये काटने वाला तरीका था, अगर रेगुलर पढ़ोगे तो फिर पूरा मिलेगा सब, ठीक है। शिवानी जी DELED की क्लास होगी बिल्कुल, हाँ नौटंकी मतलब ड्रामा। बीबू कमेंट कर रहा है उन्नति गुस्सा हो गई क्या? हाँ बहुत ज्यादा गुस्सा हो गई, गधा नहीं तो गंदैला मलिच, पढ़ना लिखना नहीं है, गुस्सा हो गई का बताओ, नहीं तो आत्महत्या कर लें अगर गुस्सा हो गई हो तुम तो।
चलो देखो अगला, अगला चैप्टर है परसेंटेज। बिल्कुल बहुत ही मीठा स्वीट सा चैप्टर है प्रतिशत। इसको जितना पढ़ने में मजा आता है ना, उतना उससे ज्यादा फील करने में मजा आता है इसको। देखो कैसे बताऊंगा, अभी बताऊंगा, सब्र करो। देखो समझो, बोर्ड मास भी आएगा, सब कुछ आएगा। एक बार दिखा देता हूं, फिर थोड़ा थोड़ा ट्रेलर आगे दिखाऊंगा, नहीं कुछ लोग बोर हो रहे हैं ना, सब बताऊंगा। पहले चैप्टर में पूरे इसमें पढ़ेंगे, परसेंटेज में क्या क्या पढ़ेंगे, टॉपिक तुम्हें दिख गया, स्क्रीनशॉट ले लो। अगला चैप्टर में छह में ये पढ़ेंगे प्रॉफिट एंड लॉस, क्या क्या पढ़ेंगे इसमें, सारे कंसेप्ट जो बेसिक पढ़ाऊंगा इसमें देख लो। जो इसमें लिखा है कि एग्जाम्पल है, और भी चीजें इसमें होंगी, जितना लिखा है वो तो नहीं छोड़ेंगे, और भी चीजें पढ़ाएंगे, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेते जाओ फटाफट। अगला बाबू सातवें में पढ़ेंगे वर्गमूल घनमूल, सबको दिख रहा है ना? अर्जुन बच्चा सब पढ़ाएंगे, सब पढ़ाएंगे, तुम्हें कुछ नहीं आता है मुझे पता है। हमारे ऐसे कैंडिडेट फोन करते हैं, सर मुझे यूपीएससी का सी सेट देना है, बेसिक मुझे सब आता है, बस तुम यूपीएससी वाला मैथ पढ़ा दो। हम पूछ लिए सवाल, अच्छा जी आपको सब आता है, एक ही सवाल बताओ। नॉर्मली मैं यही सवाल पूछता हूं, तुम याद रखना कि जैसे नब्बे अंश के कोण को समकोण बोलते हैं, वैसे एक सौ अस्सी अंश के कोण का नाम बताओ। आप बताओ क्या होगा? यही सवाल मैं कई बार पूछा हूं बहुत से बच्चों से, कौनों ना बता पाया। आज की मजेदार बात सुन लो, इसको देखे जाओ। आज एक नया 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 हस्बैंड वाइफ फोन किए, पता नहीं हस्बैंड वाइफ थे कि गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड थे, मुझे नहीं पता, लेकिन कुछ ऐसी भावनाएं लग रही थी। तो कह रहे सर मेरी वाली नहीं नहीं आ, मुझे मैथ का क्लास चाहिए। मैंने कहा ठीक है, अच्छी बात है, चाहिए, पढ़ेंगे आप, ठीक है। कुछ बातें हुई, फिर कहा कि हमने कहा बेसिक आता है, बोले हाँ। हमने कहा ठीक है, अच्छा एक सवाल बताइए। तो कह नहीं नहीं मुझे नहीं पढ़ना है, मेरी वाली को पढ़ना है। हमने कहा अच्छा, तो ये मतलब सवाल पूछे तो मेरी वाली को पढ़ना है, अच्छा उसको बात कराओ। तो बहुत अफसोस में दुखी मन से बात तो करवा दिए, लो अच्छा सर जी बतलाइन लो, हाँ दिए। हम पूछा मैंने कि बेसिक आता है, बोली हाँ हाँ बेसिक में तो हम तीन मार्क एकदम समझ रहे हो। हमने कहा अच्छा ठीक है, दूसरी सवाल बताओ। अब दो सवाल पूछा, तीन पूछा, एक को नहीं बता पाई, समझ रहे हो। एक एग्जाम्पल बता रहा हूं, इसमें किसी की बेइज्जती नहीं है। ऐसे हमें भी लगता है जब तक परीक्षा में नहीं बैठे लगता है कि हम मारेंगे उलट के पलट जाएंगे, लेकिन परीक्षा में बैठते लगता है एक को नहीं आया। तो इसलिए अपना जो है प्रैक्टिस बहुत जरूरी है।
Anjali Verma, Shiromani, Chandni Rajput ji good evening, good evening, बहुत बहुत गुड इवनिंग। चल भाई आगे, ये हो गया। घातांक और करणी में पढ़ेंगे, घातांक का नियम, करणी का नियम, हे ये सब पढ़ेंगे हो भैया। का देखो ए का लिख रहा है, ये सब पढ़ेंगे हमें। जैसे ये संख्या दो है ना, एक एक खोपड़ी पे ना, ए रुक, ए पे तीन है, एकरे ऊपर पांच है, एक के ऊपर सात है, ये सब पढ़ेंगे इसमें घातांक वाले में, करणी का नियम में, ठीक है। ये सब पढ़ेंगे इसमें। ऐसे अजीब टाइप का सवाल होता है, कहो कहोगे दो ठी वर्गमूल काय लगा दिए। अभी सिंपल वाला ही बता रहा हूं, नहीं तो कुछ लोग पहले बेहोश हो जाएंगे, कहेंगे छोड़ो मैथ वैथ हमारे बस का नहीं है, ऐसे टाइप का, ठीक है। इनका भी वर्गमूल निकालना सीखोगे। इसमें अगर जोड़ने वाला आ गया, अंडर रूट तीन जोड़ना है तब क्या होगा, ये सब इसमें पढ़ेंगे। करड़ी भी इसमें हम इंक्लूड कर देंगे छोटा मोटा, ठीक है। अगले में पढ़ेंगे औसत। आपने अक्सर सुना होगा कि हमारी जो बाइकिया है ना, बड़ी एवरेज देती है, है ना। और कुछ लोग कहते हैं बहुत ही तो तेल नहीं खून पीती है डायरेक्ट, है ना। तो और एवरेज निकालना सीखेंगे, औसत निकालना सीखेंगे इस चैप्टर में, ठीक है। विनायक मिश्रा, आपका ये एक हफ्ते से पता नहीं क्या क्या लिख रहा है भाई, ठीक है, लिख लो, गरिया लो, तुम भी गरिया लो, कोई बात नहीं। गीता क्या कह रही कि यूट्यूब पे डेली पढ़ाएंगे सर जी? नहीं, डेली तो नहीं पढ़ा पाएंगे यूट्यूब पर, लेकिन बीच बीच में हम पढ़ाएंगे, आपको टाइम बताएंगे, तीसरे दिन, दूसरे दिन, चौथे दिन, दूसरे दिन, जब भी जितना टाइम निकलेगा एप्लीकेशन वाली क्लास से हम पढ़ाएंगे यूट्यूब पे, ठीक है। क्लास आगे बढ़ेगी, फ्री में चलेगी यूट्यूब पर, लेकिन सब्र रखना पड़ेगा। बाकी चीजें बताऊंगा, देखो पहले आगे चलो। इसमें ऐसे क्वेश्चन आते हैं कंपटीशन में, जैसे इसमें क्वेश्चन अक्सर ऐसे परीक्षा में आता है, प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। कर लोगे? प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं का औसत, संख्या 25 से लेकर के 100 के बीच की सभी भाज्य संख्याओं का एवरेज ज्ञात कीजिए। ऐसे सी सेट सुपर क्या बोलते हैं उसे, super TET, C TET, SSC, CHSL वगैरह में बहुत से जो लो लेवल की परीक्षाएं होती हैं उनमें ऐसे ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन आते हैं।
लोग लटक जाते हैं क्योंकि वहां दो सेकंड में टिक करना होता है। ऐसा नहीं कि तुमको पेज मिलेगा, कॉपी बैठ के खर्रा करोगे, ऐसा नहीं करने का टाइम मिलेगा, ठीक है, समझ रहे हो ना बाबू? तो ये सारी चीजें औसत वाले में पढ़ेंगे। जैसे एक कार 50 किलोमीटर की दूरी, एक कार 50 किलोमीटर की दूरी में से 10 किलोमीटर 180 की स्पीड में जाती है, बाकी का जो 40 किलोमीटर है वो 100 की स्पीड में जाती है। तो बताओ कार की औसत चाल कितनी होगी? ये सब पूरा कंसेप्ट इसमें पढ़ने वाले हैं, ठीक है भैया, ठीक है बाबू। आगे बढ़ते हैं, बहुत टाइम नहीं ज्यादा इसको डिस्क्राइब करने का। ये सब कुछ आपको मिलेगा अगर आप हमें PVR study को यानी टेलीग्राम पे ज्वाइन किए हैं, क्योंकि हम व्हाट्सएप पे जो लिंक वगैरह भेज रहे हैं उसको बंद करने वाले हैं। हमारे तीन नंबर व्हाट्सएप ने बैन लगा दिए हैं, तो बाबू व्हाट्सएप पे हो नहीं सकता कुछ भी, सिर्फ टेलीग्राम पे भेजा जाएगा। सारी सूचना हम टेलीग्राम पे खुद भेजते हैं, किसी के भरोसे नहीं रहते। हमारे असिस्टेंट लोग हैं, काफ़ी मेहनत करते हैं, उनको बहुत बहुत thank you, लेकिन उन लोग की भी ज़िंदगी है, उन लोग का एक टाइम होता है। एक बात और याद रखना लाइफ में, जो लोग कहते हैं हम जॉब नहीं करेंगे, हम तो बिजनेस करेंगे, हम तो कुछ अपना काम करेंगे, किसी की बात नहीं सुनेंगे। अगर सुकून से रहना चाहते हो, तसल्ली से रहना चाहते हो, तो नौकरी कर लेना कहीं, समझ रहे हो? कहते किसी की सुनना पड़ता है। मैंने अनुभव किया पिछले तीन चार साल से, अगर नौकरी करोगे तो तुम्हें छह से आठ घंटे सुनना पड़ेगा किसी के बीच बीच में कभी कभी, लेकिन अगर बिजनेस करोगे ना तो बबुआ बीस घंटा सुनना पड़ेगा चौबीस घंटा में। किसका? अपना। आपकी आत्मा नहीं आपको जीने देगी। ये होता है टेंशन, जिम्मेदारी होती है, ठीक है, वो हमेशा खींचती रहती है। लोग आते हैं, मैं उसी कुर्सी बैठा रहता हूं, लोगों की शिफ्ट खत्म हो जाती है आठ आठ घंटे, दूसरा आता तीसरा आता, लोग चले जाते हैं, मैं उसी कुर्सी पर वहीं जगह रहता हूं, समझ रहे हो? तो ये होता अपना काम, जिम्मेदारी नहीं जीने देती है। सोचते थे अपना काम रहेगा, घूमेंगे, ऐश करेंगे, बीबी होगी, गर्लफ्रेंड होगी, ये होगा वो होगा, बड़ा मजा आएगा। लेकिन देखो दुनिया सुनसान क्यों पता है? क्योंकि इतनी जिम्मेदारी होती है, आपके पास वक्त ही नहीं कुछ करने का, करोगे क्या? टॉयलेट में भी जाओ तो व्हाट्सएप वाली मोबाइल लेके जाना पड़ता है रिप्लाई करने के लिए, जबकि हैं तीन चार लोग साथ में, फिर भी होता ही नहीं, इतना काम होता है, ठीक है। तो ये चीजें होती हैं, ये भी आपको इसमें आनी चाहिए, जाननी चाहिए, जरूरी है। हाँ, बीच की कुछ क्लासें आपकी स्पेशल क्लासें होंगी जो PVR Study के स्पेशली चैनल पर होंगी, rajkumaryadavsir maths, ठीक है। इसका रिप्लाई मैं खुद ही करता हूँ इस चैनल का, सब कुछ मैं खुद करता हूँ, हमारे कोई असिस्टेंट इस पर कुछ नहीं करते हैं। तो आप इसे जरूर सब्सक्राइब करके रखना, जिसका नाम है rajkumaryadavsir maths. इस पर आपको कुछ स्पेशल क्लासें मिलेंगी, इन्हें अभी तुरंत कहीं लिख के रख लो भैया, ठीक है, भूलना नहीं कभी। चलो आगे बढ़ें, अगला चैप्टर पढ़ेंगे हम लोग क्या, अनुपात समानुपात।
अगला क्या पढ़ेंगे? अनुपात समानुपात। शिवाजी कमेंट आपका आ रहा है। अगला क्या पढ़ेंगे बाबू? अनुपात समानुपात चैप्टर नंबर टेन में पढ़ेंगे, जिसमें रेशियो निकालना सीखेंगे। रेशियो के रूप में क्वेश्चन दिए गए होते हैं, उनका आंसर कैसे फाइंड करेंगे। जैसे देखिए कंपटीशन में आजकल ऐसे क्वेश्चन आते हैं, परीक्षाओं में ऐसे क्वेश्चन आते हैं, जैसे क्वेश्चन है तो ए का मान बताइए, कर लोगे? बहुत आसान तरीके से इनका पूरा कॉन्सेप्ट हम आपको सिखाएंगे अगर आप इस चैप्टर को देखेंगे, रेगुलर में आएंगे, ठीक है। ये सारी चीजें इसमें होंगी। रामजन, बीरेन सिंह, बाल गोविंद पाल, गीता सिंह, विशाल यादव, सब बताएंगे बाबू, बस लास्ट तक देखो, अभी लास्ट में सब क्लियर हो जाएगा, थोड़ा सब्र रखो। चलो तो ये हो गया दस नंबर चैप्टर, ये सारी चीजें इसमें होंगी। जैसे एक चीज और सुन लो, छोटा सा बता देता हूं। जैसे अगर कहा जाए कि बारह बटा बीस को अनुपात में बदलिए, अनुपात में बदल लोगे इसको, रेशियो में, रेशियो इनका फाइंड करना है, कैसे करोगे? बहुत आसान है, बहुत सिंपल है, एकदम एकदम सिंपल है। इसका मतलब क्या है जानते हो? ये जो लिखा है इसका मतलब यही है, बारह और बीस, चाहे भाग में लिखो, चाहे भिन्न के रूप में लिखो, चाहे ऐसे लिखो या फिर इसको ऐसे लिखो, इन तीनों का मतलब मेरे बाबू मेरे भैया एक है, इन तीनों का मतलब एक है, केवल अलग अलग तरीके से लिखा गया है, ठीक है, समझ गए ना? इनको अनुपात में कैसे बदलेंगे? इनको सरल कर ले, वही हो जाता फाइनल में। जैसे इनको कितने से कट सकता है दोनों? चार से, तो चार तिहाई बारह और चार पंचे बीस, यानी इन दोनों संख्याओं का जो एच सी एफ है बाबू वो फोर होगा। फोर से इनको डिवाइड करोगे तो थ्री अपान फाइव आएगा, और थ्री अपान फाइव को मैं थ्री रेशियो फाइव लिख सकता हूं। ये बिल्कुल जीरो लेवल वाली maths है जो आपको मैं सिखा रहा हूं, बाकी ऐसा कोनो परीक्षा में नहीं आवत हो चच्चा, लेकिन अगर ये ना आए ना तो कुछ ना आए, यो जान ला। याद रखना, अगर बेसिक नहीं आती तो कुछ नहीं होने वाला। और ये भी भ्रम में मत पड़ना कि बेसिक पढ़ के हम फोड़ देंगे, नहीं, बेसिक पढ़ के कुछ नहीं उचरने वाला है। लेकिन ये भी मत भूलना कि जब तक बेसिक नहीं आएगा कुछ हिलेगा भी नहीं, उचरने की तो बात छोड़ो।
तो दोनों जरूरी है, पहले बेसिक फिर आपकी परीक्षा का सिलेबस वाला। तो ये चीजें इसमें हम पढ़ेंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, ये आपका होगा अगला चैप्टर जिसका नाम है सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट वगैरह पढ़ेंगे। इसमें हम लोग पढ़ेंगे मूलधन, मिश्रधन, ब्याज दर, हम्म, ये सब इसमें पढ़ेंगे। समझ रहे हो? जैसे अगर कहा जाए कि फलाने ने दस हजार रुपया दस परसेंट वार्षिक ब्याज यानी एनुअल इंटरेस्ट पर लिया तो तीन साल बाद वो फलानी को कितना रुपया ब्याज के रूप में देंगे? ये सवाल है सिंपल, में कक्षा आठ में पढ़े थे। ये सारा कंसेप्ट यहाँ पर घोल के पिला देंगे एकदम डर की लगा के। समझ रहे हो? सही बोल रहे हो? हम्म, बिल्कुल सही बोल रहे हैं। चलो आगे बढ़े। तो ये सारी चीजें इसमें पढ़ेंगे। जैसे मैं एक छोटा सा सवाल देता हूं, अगर तुम्हें मन करे तो कर लेना और ना मन करे तो मत करना, क्योंकि बिना मन के कुछ नहीं करना चाहिए, जिंदगी यही कहती है जो मैंने सीखा है। क्वेश्चन है, यदि यदि राम रामकुमार ने दस हजार रुपया दस हजार रुपया बारह परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से बारह परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन साल के लिए तीन साल के लिए एक साहूकार से उधार लिया, तो ये बताओ कि तीन साल बाद वो साहूकार को कुल कितने रुपए की ब्याज पेमेंट करेगा? बताओ कमेंट करके। कर लोगे? हम्म दनिश सिद्दीकी, राजिया, अर्जुन भाई, विशाल, उत्कर्ष, क्लास भाई आ रहा सबको समझ में? चलो आगे बढ़े। ये आपका समर्पण 2.0 बैच में होगा। ये अपने में एकदम दद्दा है, इनका एक अलग दुनिया है। अगर मैं इनको इसमें शामिल कर लूंगा तो ये धूम मचा देंगे। तो भैया हो बाबू हो, इनका एक अलग बैच है, उसमें ये सब होगा, जिसमें इसे कह सकते हो, मैंने बचपन में सुना था एडवांस लेवल मैथ। एडवांस का मतलब आप समझ लो अलजेब्रा, जो मेरा मानना है, बाकी अलग अलग लोग का अलग अलग मतलब होता है, ठीक है, हमारे अकॉर्डिंग। तो इसमें बेसिक अलजेब्रा पढ़ेंगे, मतलब एक अलग ganit होती है, समझ रहे हो, अलग ganit होती है। जैसे अब तक आप जो मैथ पढ़ोगे उसमें बारह में दो जोड़ोगे ना तो भैया चौदह हो जाएगा, हाँ। लेकिन इस वाली मैथ में क्या होगा ना चचा, अगर चार ए में हम ए जोड़ेंगे ना तो ये पांच ए हो जाएगा। इनका ये अलग कॉन्सेप्ट है। और अगर इनका हम गुणा करें ना तो ये हो जाएगा चार ए का स्क्वायर। ये अलग मैथ है, इसका अलग सिस्टम है। ये सब चीजें बेसिक अलजेब्रा, क्षेत्रफल, आयतन, वृत्त, शंकु, त्रिभुज, समीकरण और ज्योमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री, ऊंचाई, दूरी, ये सब आपके नेक्स्ट बैच में होगा। वो बैच आपकी तीस तारीख से आ रही है। ठीक है भैया, ठीक है बाबू, किसी को कुछ कहना है तो बोले जाओ। समीक्षा यादव, ठीक है, वेरी गुड। अर्जुन भाई, इन्होंने नाम में भाई लगाया, नहीं तो कहोगे हमारे भैया आ गए हैं। नहीं भैया नहीं, वो गधा टाइप का है, बीच बीच में ना जुगाड़ ढूंढता रहता है, फिटिंग करता रहता है। ये आपको दिख रहा होगा बढ़िया। ये समर्पण बैच की कुछ विशेषताएं हैं जिनमें आप देख लो क्या क्या होगा। दिख रहा ना बाबू, दिख रहा है? ठीक है, मैं कमेंट सबका लूंगा, थोड़ा सा सब्र रखो, थोड़ा सा सब्र रखो, मैं सबका कमेंट लूंगा। आओ इधर आओ, चलो इसमें क्या क्या होगा कैसे देख लो, क्लियर देख लो। ये 25 जनवरी से एक बैच शुरू हुआ है, लेकिन अब ये भर चुका है। अब इसका मैं सेकंड पार्ट ला रहा हूं, सेकंड बैच 30 जनवरी से, ठीक है। इसमें क्या क्या होगा देखो, कक्षा एक से लेकर 10 तक का पूरा कंप्लीट सिलेबस होगा, एनसीईआरटी पैटर्न होगा, ठीक है, समझ रहे हो। एनसीईआरटी में जो भी पाठ्यक्रम है ये सब एनसीईआरटी में है, ऐसा नहीं कहीं बाहर से है कुछ। जितना भी चैप्टर टॉपिक मैं आपको बता रहा हूँ सब एनसीईआरटी के सिलेबस में है, ठीक है। और बिल्कुल जीरो से सिखाया जाएगा, एकदम शून्य से सिखाया जाएगा। अगर आप मेहनत करने को तैयार हैं तो कुछ कंडीशन के साथ मात्र एक महीने में पूरा बेसिक खत्म करने का भी ऑप्शन है आपके पास। सिर्फ एक महीने में पूरा बेसिक खत्म कर सकते हो, ठीक है। और कुछ शर्तों के साथ ganit सिखाने की संपूर्ण गारंटी, बिल्कुल सही सुना आपने, संपूर्ण गारंटी, मैथ सिखाने की पूरी गारंटी, चाहे आप सत्तर साल के हो गए कोई दिक्कत नहीं। लेकिन कंडीशन क्या है, कंडीशन सुन लो, कोई बड़ी लंबी चौड़ी नहीं है। सबसे बड़ी कंडीशन ये है कि आपको पढ़ना पड़ेगा बस। कहोगे बकलोल ये कौन सी कंडीशन है, नहीं सही बोल रहे हैं। आजकल का युवा मेहनत नहीं करना चाहता है, वो परीक्षा के दो दिन पहले तो सीरीज ले आता है, चार दिन इधर उधर अल्टा पलटा, कॉलेज पता कर लिया बाबू से कहाँ सेंटरवा का बाय हो, अच्छा हुआ चच्चा जुगाड़ है ना, देखा तो पता चला अच्छा फलाने भांजा बोला था, अरे पेपर सेंटर का है आपके कॉलेजवा में, हाँ तो कोनो लिखा उखा वाला मिल जाए बताया, समझ रहे हो ना, फिटिंग लगा लिया, मतलब पेपर देने भी नहीं गए। आजकल का ये युवा है, किसमें, ग्रेजुएशन में बता रहा हूँ, अक्सर ज्यादातर नॉर्मली ग्रेजुएशन में ऐसे ही ग्रेजुएशन हो रहा है, जो लोग ग्रेजुएट होके बैठे हैं, पोस्ट ग्रेजुएट होके बैठे हैं, यूपी की सौ परसेंट सही बात बता रहा हूँ, सबको पता है, दिल में तड़प रहे हो, हंस रहे हो, हाँ मोक तो ना पता रहा अपन कलेजवा कहीं कहाँ पड़े रहे, है ना। तो ये हाल है, तो पढ़ना नहीं चाहता है, इसलिए इस कोर्स को लेने के बाद हमको गरियाता है, वह तुम तो बोला था कि गारंटी ले रहा हूँ। वह गधा, गारंटी का मतलब ये थोड़ी कि मैं तुम्हारे अंदर घुस जाऊंगा आत्मा में, पढ़ना तो पड़ेगा ना। और दूसरी कंडीशन ये है कि आपको नोट्स बनाना पड़ेगा, ठीक है, लिखना पड़ेगा जितना पढ़ोगे लिखना पड़ेगा। और तीसरा क्या है कि आपको सीरियल बाय सीरियल जितना क्लास देंगे सब पढ़ना पड़ेगा, छोड़ छोड़ के नहीं, दादा दादा बड़ा दर्द होत बा, अब इतना तो पढ़ लिया अब नहीं पढ़ेंगे, बहुत ज़्यादा है नहीं पढ़ेंगे, तब फिर हमारे कोनो गारंटी नहीं है। बस यही छोटी सी इतनी कंडीशन थी, समझ गए ना, बस इतने कंडीशन थी। तो बस यही कंडीशन थी भैया। आइए आगे बढ़ते हैं। फिर हैंग कर रहा है ये गधा, कनी का हैंग कर रहा है। हाँ, इसमें स्पेशली ऑफर ये है आपका, एक बैच तो भर गया, सेकंड बैच के लिए आप इसे इनरोल कर सकते हो, पूरे 700 का डिस्काउंट मिल रहा है। अगर आप चाहो तो इसमें इनरोल कर सकते हो, ना चाहो तो कोई बात नहीं, यूट्यूब पर हम आपको बीच बीच में पढ़ाते रहेंगे, आप पढ़ते रहना, कोई बात नहीं है, फूटी कौड़ी भी ना दो। लेकिन अगर चाहते हो प्यार से पढ़ना, सुकून से, बिल्कुल हमारे दिल के करीब हो करके, तो आप इसे ज्वाइन कर लो। फिर पर्सनली आप हमसे बातचीत कर सकते हैं, चैटिंग कर सकते हैं अपनी क्लास कोर्स से संबंधित। सुनो पहले तो कच्चा बादाम वालों के लिए इन्होंने लिखा हुआ है, यहाँ पे देखो कि टीवी सीरियल नेटफ्लिक्स वगैरह पे तो अच्छा ही है, क्योंकि यहाँ पर आप सीखोगे, वहां पर आपको इमोशनली मारा जाता है, है ना, दिखाया बहुत कुछ जाता है लेकिन मिलता कुछ नहीं है, छूने तक को नहीं मिलता है, है ना, और देखिन के अंदर अंदर बहुत कुछ होता है। तो भैया ये सब देख करके सब कुछ ना हो, मुझे देखोगे तो कुछ नहीं होगा, सीखोगे लाइफ में कुछ आगे बढ़ोगे, है ना। तो ये परेशानी मोल ना लीजिए, ये सब छोड़ के पढ़ाई करिए, कुछ सीखिए, आगे बढ़िए, ठीक है। अब किसी का कोई सवाल है तो कमेंट करो, फटाफट कमेंट करो, मैं नंबर दिखा दे रहा हूं अभी, जिनका मन करेगा इन पे नंबरों पे कांटेक्ट कर लीजिएगा, जिनको इस बैच को ढंग से कम समय में पढ़ना है। बाकी यूट्यूब पर इसके भाग बीच बीच में आते रहेंगे। ये अंक क्या होता है, संख्या क्या होती है और संख्या के प्रकार। संख्या के प्रकार में मुख्यतः हम आपको दो प्रकार की बात करेंगे और फिर उनके आगे उनको स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे, ठीक है। उसके पहले आप सारी फ्री क्लास के लिए टेलीग्राम पे हमें ज्वाइन करना ना भूलें, क्योंकि इस पे ही हम सारी क्लास भेजते हैं, ठीक है भैया, ठीक है बाबू, इस पे ही भेजते हैं। इसका full course PVR study app में है, जिसका लोगो ऐसे है एप्लीकेशन में, पहचान लीजिए।
आइए आगे बढ़ते हैं साथियों। संख्या, आ, संख्या के पहले यार होता है अंक, है ना बाबू? संख्या के पहले क्या होता है? अंक। यहां पर अंक की बात नहीं की गई क्या? नहीं, हम सबसे पहले अंक की बात करें। कितने लोग चाहते हैं? चलो मैं ऐसे नॉर्मली अंक बता देता हूं, फिर मैं दिखा भी दूंगा परिभाषा। ठीक है भैया, देखो अंक क्या होता है। मेन रूप से अगर हम बात करें तो जो हम टॉपिक लिए थे यहाँ पर कुछ हम लिख के भी लेके आए थे कि आपको दिखाएंगे बेहतरीन तरीके से, लेकिन कुछ ज़्यादा मजा नहीं आई क्योंकि अंक में कुछ है नहीं, लेकिन हमने शुरू किया तो मुझे बताना है। ठीक है, अंक क्या होता है? ऐसी मतलब देखो यहाँ पे यही तो आप जानते हो अंक है ना। इनकी परिभाषा क्या दें हम, ये बताओ। एक से लेकर के नौ तक इन्हें हम ऐसे कह सकते हैं कि एक ऐसे चिन्ह, एक ऐसा सिंबल जिसका प्रयोग हम maths के नंबर यानी संख्याओं को लिखने या काउंटिंग करने, गिनने, मापने आदि जगह प्रयोग करते हैं, वो अंक कहलाते हैं। ये क्या एक सिंबल है, ठीक है, समझ रहे हो? ये क्या एक सिंबल है मैथ के, ये कोई मैथ नहीं है, मैथ का क्या है? सिंबल है। जैसे देखो अगर किसी का नाम लिखो तो आपको क्या A B C D use करना पड़ता है, अल्फाबेट ना, क्या बोलते हैं इसे, अल्फाबेट ही बोलते हैं ना। और अगर एक से अधिक लेटर आपस में मिलते हैं तो नाम बन जाता है ना। हाँ, जैसे मान लीजिए Ravi, R A V I, इसमें देखो चार अल्फाबेट मिला ना, ए से जेड तक के अगर आप ले लो तो उसमें से चार मिला तो रवि बन गया ना। तो वैसे भैया हो बाबू हो, अगर इनमें से हम दो निकाल लें इनको तो देखो तेईस बन गया। तेईस क्या है? एक संख्या बन गई कि नहीं बन गई ना। लेकिन ये अकेले में जो है ये कोई संख्या नहीं, ये क्या है? अंक है, ये डिजिट है। लेकिन बोलचाल की भाषा में लोग प्रायः बोलते हैं, वो एक अलग बात है, ठीक है। पापा को भी काका बोलते हैं, वो अलग बात है, समझ रहे हो? तो बोलचाल की भाषा पे ना जाए, बोलचाल में प्रायः अंक को संख्या भी बोला जाता है। हम्म, समझ रहे हो? वो एक अलग बात है, लेकिन रियलिटी यही है। आगे बढ़े तो अंक समझ गए, ये ऐसे सिंबल हैं जिनका प्रयोग maths को या mathematics के जो नंबर हैं उनको शो करने के लिए, दिखाने के लिए प्रयोग किया जाता है। बस यही मोटी मोटी बात थी। आइए अब बात करते हैं मेन, इनका कहीं परिभाषा तो पूछा जाना नहीं है, लेकिन बेसिक से पढ़ना है तो हमें हर चीज सिखाना है। अंक हो गया क्लियर? किसी को कोई दिक्कत भाई? विशाल जी कोई समस्या नहीं ना? ठीक है। संख्या क्या होती है, यहां से बात करते हैं, मुख्यतः यहीं शुरू होता है। संख्या देखो भैया बाबू, दो या दो से अधिक अंकों के समूह को संख्या कहते हैं।
दो या दो से अधिक अंकों के समूह को संख्या कहते हैं। जहां पर दो या दो से अधिक अंक आपस में मिल जाएं वो संख्या बन जाती है। जैसे देखिए, अगर मान लीजिए मैंने यहां पर लिखा तीन पांच सात, तो ये क्या हो गया तीन सौ सत्तावन। यहां पर तीन अंक शामिल हैं तो थ्री फिफ्टी सेवन बन रहा है, एक संख्या है। चार और दो ये दोनों अंक मिला करके फोर्टी टू बना रहे हैं, ठीक है। ये क्या है, संख्या है, समझ गए। दो या दो से अधिक अंकों के समूह को संख्या कहते हैं। आप इनकी परिभाषा ऐसे बना सकते हो, बाकी कहीं परिभाषा परिभाषा नहीं पूछा जाता है, लेकिन हाँ आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए, ठीक है भैया। कमेंट सबका आ रहा है, लेकिन मुझे फोन में देखना पड़ता है तो झुकना पड़ता है, घुसना पड़ता है उसमें जाके। आगे बढ़े, चलो। चांदनी राजपूत जी कमेंट आ रहा है, वास्तविक संख्याएं क्या होती हैं, काल्पनिक संख्याएं क्या होती हैं। देखिए यहां पर बहुत ही जिंदगी से रिलेटेड एक बात बताऊंगा, देखना। वास्तविक संख्याएं क्या होती हैं, इनको इंग्लिश में रियल नंबर बोलते हैं बाबू। क्या बोलते हैं, रियल नंबर। और जो काल्पनिक संख्याएं होती हैं इनको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इमेजिनरी नंबर बोलते हैं। हमें बेसिक में सिर्फ रियल नंबर पढ़ना है, इमेजिनरी नंबर नहीं पढ़ना है, इसका कोई मतलब नहीं है। ये वही कल्पना की दुनिया है जिसमें एक प्रेमी प्रेमिका आपस में शादी के पहले ही बच्चों के नाम भी तय कर लेते हैं। ये काल्पनिक संख्या की वही हाल है। आगे पता चले होए कि ना होए वो अलग बात है। आइए इसमें बढ़े आगे। भैया रियल नंबर जो होता है ये क्या होती है यार, परिभाषा इसमें नहीं लिखा है क्या मैंने? परिभाषा इनको बाद में एक एक को एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम इनके कैटेगरी को देख लेते हैं, ठीक है, इनके प्रकार देख लेते हैं। नहीं कुछ लोग कहेंगे नहीं पहले परिभाषा दिखाओ क्या होता है, रुको पहले वही दिखा देता हूं फिर आगे बढ़ते हैं। देखो वास्तविक संख्याएं क्या होती हैं, रियल नंबर। ऐसी संख्याएं, वैसे जितनी भी संख्या आप जानते हो सब रियल नंबर ही है, जितनी भी तुम जानते होगे। काल्पनिक संख्या बहुत कम जगह मिलती है, जल्दी कहीं मिलती नहीं है। उनको आई लगा के लिखते हैं। काल्पनिक संख्या की अपनी एक अलग दुनिया है छोटी सी, वो बेसिक की मैथ में नहीं आती, बेसिक में उसको नहीं पढ़ाएंगे, उसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो अंडर रूट की संख्याएं, नॉर्मल संख्याएं, दशमलव की संख्याएं किसी भी अवस्था में है, वो अस्त व्यस्त अवस्था, सारी अवस्था लगभग क्या होती है, रियल नंबर की ही होती है, ठीक है। समझ रहे हो ना बाबू, सभी को समझ में आ रहा है? हरिनंदन राजपूत आ रहा है ना, विनोद, सबको आ रहा है, ठीक है। तो परिभाषा कहीं पूछा नहीं जाता है, लेकिन समझना है बस, ठीक है, हर चीज जानना चाहिए। ऐसी संख्याएं जो कि इसी समीकरण या क्वेश्चन को हल करने पर प्राप्त होती हैं वो सभी वास्तविक संख्याएं कहलाती हैं। जैसे इनको थोड़ा सा और समझ लेना है यहाँ पे।
जैसे कोई भी संख्या आप ले लो, कोई भी संख्या जो आपके मन में आए, लगभग सभी संख्याएं क्या होती हैं, ये सभी रियल नंबर ही हैं। सभी क्या है, रियल नंबर है। इनकी दुनिया बहुत विशाल है, कुछ भी लिख लो तुम, ये सभी क्या है, सभी रियल नंबर ही हैं। काल्पनिक संख्या की बात करें तो ऐसी संख्याएं जिनका वर्गमूल माइनस में आता है। अब तुम कहोगे कौन सी संख्या का वर्गमूल माइनस में आता है, इसके बारे में विस्तार से बात करना पड़ेगा, कोई मतलब नहीं है। तो समझ गए, जो मेन टॉपिक है उसको समझिए, ठीक है, जो आपके काम का है। और क्लास को छोड़ के ना जाना, अगर मैथ सीखना है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, अगर बीच में छोड़ के भाग गए तो मैथ कोई सिखा नहीं सकता आपको। याद रखिए, जिसमें टाइम दोगे ना, जिंदगी वहीं जाती है, उसी तरफ जाती है। समझ रहे हो ना? हम्म, आपने सुना होगा, कहते हैं ना फलाना लड़का बड़ा लोचा होएगा, बड़ा लोखा होएगा, ये होएगा, वो होएगा, ऐसा वैसा ना, क्योंकि वो उसी में रहता है, उसी में एक्सपेरिमेंट करता है। तो जिस चीज में आप बहुत ज्यादा अपना चित्त मन लगा देते हो ना, आप उसमें एक्सपर्ट हो जाते हो, चाहे अच्छा काम कर रहे हो चाहे गड़बड़ काम कर रहे हो। तो इसलिए अगर आपको मैथ सीखना है तो मैथ में आपको वक्त देना पड़ेगा। ये यूट्यूब भी समझता है वो चीज, आप यूट्यूब पे जो चीज देखते हो वही चीज आपको यूट्यूब रिकमेंड करता है। अगर आप रोज मैथ के वीडियो देखोगे तो आपको यूट्यूब अगले दिन बहुत सारे चैनल दिखाएगा मैथ वाले। लेकिन अगर तुम कच्चा बादाम देखोगे ना तो तुमको कच्चा बादाम के साथ मुनक्का भी दिखाएगा सुबह सुबह, समझ रहे हो, यूट्यूब पे। तो इसलिए जिसमें टाइम दोगे वही मिलेगा। आगे बढ़ें, वास्तविक संख्याएं की बात करें, अब हम रियल नंबर की बात कर रहे थे ना, वास्तविक संख्या, ठीक है भैया, चलो चलो देखो, वास्तविक संख्या की ही बात करनी है तो परिभाषा मैंने दिखा दिया। अब वास्तविक संख्या के दो प्रकार होते हैं। देखो भैया, आप लोग का भी टारगेट वही है ना, सबका टारगेट क्या है, कोई भी अच्छा काम कर रहा है, बुरा काम कर रहा है, जो भी कर रहा है, लगभग में 90 से 95% इस धरती के इंसान का एक ही उद्देश्य है, मम्मी पापा बनना, है ना। कोई ऐसा है जिसका ना हो? बहुत कम ही ऐसे होते हैं, बिरले, है ना, हमारे जैसे, समझ रहे हो। देखो आगे बात करते हैं, मतलब कि पहले ये तो मजाक की बात थी। आ, मैं इसको क्यों बताया, इसका यही बताया कि जो रियल नंबर है भैया, इनके हो जाती शादी, इनके ब्याह हो जात, फिर इनके दो ही बचवा पैदा होत, एक का नाम परिमेय संख्या, एक का नाम अपरिमेय संख्या, ठीक है। और जो रियल नंबर के देखो संख्या में मैंने बताया था दो भाग, एक वास्तविक है एक काल्पनिक। तो काल्पनिक के क्यों नहीं है, काल्पनिक वाले साधु हो गए, बाबा बन गए वो, उनके कोई पार्ट नहीं है।
लेकिन वास्तविक संख्या के दो भाग, ठीक है, वास्तविक संख्या के दो भाग होते हैं, मतलब दो पार्ट हैं इनके या दो टाइप हैं, जो भी समझो, एक काल परिमेय, एक अपरिमेय। इनकी अपनी अलग दुनिया है, इनकी अपनी अलग दुनिया है, इनकी अपनी अलग दुनिया है, दोनों की अलग अलग कहानी है, अलग अलग प्रकार की संख्याएं हैं, बहुत बड़ा सब कुछ है। आइए बात करते हैं, चलिए अब परिमेय संख्याएं और अपरिमेय संख्याएं, ये चीज हम पढ़ेंगे क्या अभी? नहीं। अब भैया परिमेय संख्या क्या है ये बताओ। आपके पिताजी थे तो आप लोग हुए दो तीन चार भाई, पहले जमाने में ऐसे होते थे ना, जो नब्बे के दशक के पहले के पैदा हुए हैं, उन्नीस सौ पंचानवे, बानवे, नब्बे, अट्ठानबे तक, वो सभी चार चार पांच पांच भाई बहन होंगे, अक्सर होते हैं, है ना। घर नहीं पूरा जिला होता था एक एक घर में। हमारे गांव में ऐसे भी लोग हैं जिनके सात लड़के, छह लड़कियां, तेरह हो गए, अभी तो कम सुन रहे हो। एक और भी जिनके सत्रह लड़के हैं, कुछ लोग को मजाक लग रहा होगा, रियल में सत्रह लड़के हैं और छह सात आठ लड़कियां भी हैं। उनकी मम्मी को देखोगे लगेगा बीस साल की हैं अभी, मतलब डायरेक्ट वो मंगल ग्रह से नीचे आए थे, धरती पे पैदा ही नहीं हुए थे। सच्ची बता रहा हूँ, जो हमारे आसपास के लोग होंगे समझ गए होंगे किसको बोल रहे हैं हम, बाकी नाम नहीं बोलेंगे, ठीक है। तो अब लेकिन नहीं होता ऐसा, क्यों? क्यों? बाकी तुम जान ही रहे हो, नून तेल खटाई मिठाई मिलती नहीं है, काहे को इतना लड़का होंगे, काहे को इतने लोग होंगे, है ना। दूसरी बात ये, जब होने का टाइम होता है तब लोग नौकरी खोजते हैं, टेंशन में डूबे रहते हैं, बाकी बाद में होता ही नहीं है, दिक्कत ये है। चलो रियल नंबर क्या है भाई, वो सब हो गया, परिमेय संख्या में आ जाएं। मैं ऐसा क्यों बताया? ऐसा इसलिए बताया क्योंकि रियल नंबर के भी दो पार्ट हैं, सॉरी रियल, हाँ रियल नंबर के दो पार्ट, एक रेशनल एक इरेशनल। अब हम इरेशनल की बात नहीं कर रहे हैं, पहले रेशनल की बात कर रहे हैं, परिमेय संख्या की। यहां पर हम ऐसा मान के चलते हैं कि इनके तीन लड़के हैं भैया, तीन बच्चे इनके, तीन पुत्र पुत्रियां हैं, ठीक है। एक प्राकृतिक संख्या, एक पूर्ण संख्या, एक पूर्णांक संख्या, समझ रहे हो? प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या और पूर्णांक संख्या। अभी हम आपको टाइप सिखा रहे हैं, याद रखना, आपको बेसिक सीखना ना भैया बाबू, बेसिक सीखना है कंपटीशन के लिए ना, तो टॉपिक वाइज पढ़ना है ना। नंबर सिस्टम शुरू हुआ है, कोई भी परीक्षा दोगे यही सब स्टार्ट होता है, इसमें आगे भाज या भाज, सम विषम ये सब होता है। तो बेसिक स्टार्ट हुआ है, टाइम देना है क्लास में, छोड़ के गए तो मतलब तुम मैथ नहीं सीखना चाहते हो, मैं यही मान के चलता हूँ। चलो ये मैंने अभी अभी आपको बता दिया, इसके बारे में आपको क्लियर हो गया उम्मीद है। अगर कोई कंफ्यूजन है तो मुझे बता देना कि हाँ इसमें अभी टेंशन है। आप मुझे कमेंट करके कोई दो दो रियल नंबर बताओ। चलो कोई दो दो रियल नंबर कमेंट करो। अब होता है अगला, नेक्स्ट जन्म भाई नया अवतार, काल्पनिक संख्या। बाबू देखो ये क्या चीज होती है, इसके बारे में पहले बता दिया कि BASIC maths सीखने के लिए आपको काल्पनिक संख्या पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। BASIC maths में काल्पनिक संख्या की कोई जरूरत नहीं है और हम इसको आपको भी बेसिक ही सिखा रहे हैं, तो इसको बस इतना जान लो। वह संख्या है जिनका वर्ग करने पर निगेटिव रिजल्ट आता है, मतलब ऋणात्मक मान आता है वर्ग करने पर, वर्ग या वर्गमूल यार कुछ ऐसा ही जो भी, इसके बारे में कोई मतलब नहीं है, इसको छोड़ो। नदी जब किनारा छोड़ देती है तब राह की चट्टान तक तोड़ देती है। नदी जब किनारा छोड़ देती है तो राह की चट्टान तक तोड़ देती है। बात अगर छोटी सी हो पर दिल में चुभ जाए, बात अगर छोटी सी हो लेकिन दिल में चुभ जाए, एकदम छाती फट जाए जिसे बोलते हैं, तो जिंदगी के रास्ते भी मोड़ देती है। ये उन लोगों के लिए है जिन लोगों का दिल टूट चुका है, बस थोड़ा सा आत्मा बची है, जिंदा है, वो जी रहे हैं, है ना। याद तेरी आती है वाली स्टाइल में अगर दिल में चुभ गया है, कहते हैं ना कोई चीज टूटता है तो एक बहुत बड़ी एनर्जी निकलती है, ऊर्जा निकलती है, उस ऊर्जा को सही दिशा में लगा दो तो बहुत ऊपर पहुंच जाओगे, है ना। ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगी। चलो आज क्या क्या पढ़ना है यहाँ पर एक बार हम क्लियर यहाँ पर दिखा दें आपको, एक बार दिखाए भी थे, है ना भैया। इसमें हम क्या क्या पढ़ेंगे आज, देखो अंक आपने देख लिया, संख्या देख लिया, प्राकृतिक संख्या देख लिया, नहीं देखा अभी प्राकृतिक संख्या बताऊंगा, अभी तो संख्या के प्रकार में पहुंचे हो, है ना। तो अब ये चीजें यहां पर हम पढ़ेंगे, नेचुरल नंबर से लेकर के इतना चीजें आज पढ़ेंगे, ठीक है। आगे बढ़े, आगे बढ़े। प्राकृतिक संख्या क्या होती है भैया, देखो यहां पर क्या लिखा है, ऐसी संख्याएं जिन्हें गणना के लिए प्रयोग किया जाता है वो नेचुरल नंबर कहलाती हैं, यानी प्राकृतिक संख्या कहलाती हैं। ध्यान देना और प्यार से देखना, नेचुरल नंबर क्या होती है। देखो सिंपल सी बात है, मैं एक लाइन में बोल दूं, बाकी सब छोड़ो किनारे। वन से लेकर के अनंत तक, वन से स्टार्ट होगी, जीरो छोड़ देना है बस। वन से अनंत तक की सभी संख्याएं क्या होती हैं, नेचुरल नंबर होती हैं। दूसरी भाषा में कहें ऐसी संख्याएं जिन्हें हम गिन सकते हैं, काउंट कर सकते हैं, वो नेचुरल नंबर होती है। ऐसी संख्या जिन्हें हम फील कर सकते हैं, अब वो वाली फीलिंग नहीं आना चाहिए जो तुम्हें आ रही है। फील करने का मतलब ये कि जैसे मान लो मैंने कहा मेरे पास एक पेन है, तो ये एक पेन है, ये मतलब मैं ना दिखाऊं तभी तुम्हें पता है कि एक पेन है तो ऐसे ही होगी, है ना। ये तुम्हारे अंदर फीलिंग आ सकती है ना। लेकिन अगर मैंने कहा मेरे पास जीरो पेन है, तो क्या तुम्हें कोई फीलिंग आएगी जीरो पेन है तो ऐसे होगी, ऐसे होगी, कैसे होगी? कुछ नहीं होगा ना। अगर मैं कहूं कि मेरे पास कोई दो वस्तुएं हैं हाथ में, तो तुम्हें लगेगा दो हैं तो दो जगह रखी जाएंगी ना, ये दो जगह रख सकते हैं ना। मतलब तुम्हें कम से कम इतना तो सेंस हो रहा होगा। अगर मैंने पांच बोला तो यानी सिंपल सी बात है, जैसे मैं कहूं कि भैया मैं आपके घर आ रहा हूं, पांच लोग आऊंगा, तो तुम फील कर लोगे पांच लोग आएंगे तो पांच कुर्सी चाहिए, कुर्सी बैठाएंगे तो भाई नहीं चटाई वटाई बैठाएंगे अलग बात है। बोलो एक बार कमेंट करके बताओ सभी, मेरी बात आपके यहां तक पहुंच रही है अंदर तक कि नहीं? फील करने का मतलब, जैसे मान लीजिए होता नहीं, कहते हैं भाई बारात आ रही है, डेढ़ सौ लोग आएंगे, सौ लोग आएंगे, दो सौ लोग आएंगे, इतने लोग का खाना बनाना है, तो लोगों के अंदर फीलिंग आ जाती है कि डेढ़ सौ लोग होंगे तो इतना इतना आइटम चाहिए, मतलब वो समझ जाते हैं, है ना। ये क्या है नेचुरल नंबर। सनी कुमार समझ में आ रहा है? युवराज, अनुज यादव, अश्वनी, सबको आ रहा भैया? एक बार सभी यस बोलेंगे और सेशन को लाइक करेंगे। आपको आपके उसकी कसम है, किसकी? उसकी। जो लोग समझ गए वो समझ गए। चलो, तो गणना के लिए जिनको प्रयोग किया जाता है, या फिर ऐसे कहें ऐसी संख्याएं जो नेचुरल होती हैं, बिल्कुल जिनको किसी ने नहीं बनाया, किसी ने नहीं खोजा, बिल्कुल नेचुरल होती हैं, वो क्या होती हैं? प्राकृतिक संख्याएं होती हैं। जैसे ये पेड़ पौधे जंगल हो गया, इनको किसी ने खोजा तलाफा नहीं है, ये क्या है? नेचुरल नंबर है। ठीक है बाबू, नेचुरल नंबर नहीं, मैं ये दिखा रहा हूं ये सभी क्या है? नेचुरल चीजें हैं। इनको किसी ने बनाया है क्या? नहीं ना। आपका नहीं, फलानी नदी का नाम माननीय प्रधानमंत्री जी ने बदल के दूसरा रख दिया है, हमारे गांव का नाम लंदन रख दिया गया है, तो मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं। नाम बदल दिया अलग बात है, लेकिन बनाया नहीं किसी ने इसको, बात समझ रहे हो ना। तो बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो बिल्कुल प्राकृतिक है, नेचुरल हैं, जिनको किसी ने बनाया नहीं है, खोजा नहीं है, वो पहले से ही थी जब इंसान आया। जैसे नदियां हो गई, पेड़ पौधे हो गए, सूरज हो गई, धरती हो गई, ये सभी क्या है जहां तक मुझे पता है नेचुरल है। बाकी मैं कोई ठेका नहीं ले रहा हूं। चलो आगे बढ़े। ये सभी क्या है? नेचुरल चीजें हैं, समझ रहे हो? काव्या पंडित समझ में आ रहा है? लवकुश सबको आ रहा है? देखो मैं कमेंट नहीं पढ़ता हूं रोज, और नहीं पढ़ूंगा, रेगुलर क्लास चलेगी, मैं एक भी कमेंट नहीं पढ़ूंगा, याद रखना। तो ये मत कहना लाइव नहीं है, लाइव नहीं कहते हो ना तो अंदर से आत्मा जल जाती है। चलो, तो ये बात हो रही थी नेचुरल नंबर की, उम्मीद है कि आप समझ गए। दूसरी परिभाषा ये जो आपको दिख ही रहा है, है ना भैया बाबू? आगे बढ़े। अगर मैथ सीखना है तो क्लास पूरा देखना। देखो टाइम तुम वहीं बचाते हो जहां नहीं बचाना चाहिए। अभी मोबाइल में साठ वीडियो देखोगे, तीन तीन घंटा हो जाएगा, मम्मी उधर गरिया रही है, खाना नहीं खाया है, बैठा है दजरवा, लेकिन फिरो फिरो का तुम्हें नहीं लगता टाइम बर्बाद हो रहा है। लेकिन इस क्लास में देखोगे, वीडियो देखोगे आधा घंटा, मैथ पढ़ोगे, इतना टाइम बर्बाद हो गया, इतना ही कम पढ़ा है, है ना, तब तुम्हें टाइम का हिसाब लगेगा। हाँ, अभी उसके साथ घूम रहे हो कहीं तो वहां टाइम का कोनो मतलब नहीं, पूरा दिन बीत गया, रात बीत गया, कोनो मतलब नहीं है ना। लगता है कि ऐ, कहते हैं वो ऐ वक्त रुक जा, कैसे है, ऐ वक्त रुक जा, संभल जा, लौट आ जरा पीछे।
समझ रहे हो कि नहीं? तो टाइम देना पड़ेगा, क्लास को पूरा देखना है, डेटा बचा के रखा करो रोज। डाटा बोलते हैं, डेटा बोलते हैं, पता नहीं। चलो तो ये सब हो गई, आगे बढ़ते हैं। पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Whole number. क्या बोलते हैं भैया बाबू? Whole number. Whole number का होता है, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, होल नंबर। हाँ, और होल कैसे होता है, देखे हो कहीं? नहीं देखे हो? होल मतलब बिल, गड्ढा, यही तो बोलते हैं इंग्लिश में। तो भैया होल नंबर का मतलब क्या होता है कि प्राकृतिक संख्या के परिवार में, नेचुरल नंबर में एक होल हो जाता है, मतलब जीरो आ जाता है, ठीक है। तो वो हो जाती है पूर्ण संख्याएं, यानी मोटी मोटी बात करें तो प्राकृतिक संख्या के परिवार में जीरो को भी शामिल कर लेने पर जो संख्या बनती है वो होल नंबर यानी पूर्ण संख्या कहलाती है, ठीक है। ये डॉट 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 अनंत तक जहां तक भी जाती है। तो समझ गए ना, यानी शून्य को शामिल कर लेंगे रेफनल सॉरी नेचुरल नंबर के फैमिली में, तो ये बन जाएगी क्या? पूर्ण संख्या। यानी अधूरे अधूरे से थे हम, तुमसे मिलके पूरे हो गए। ये कौन कह रहा है? मैं नहीं कह रहा हूं कि तुमसे मिलके पूरे हो गए, हम तो यहीं हैं अकेले। ये पूरा हो गया, ये ये जीरो के साथ मिलके। अच्छा एक बात बताओ आप लोग, मेरे मन में आता है, कहते हैं कि शून्य की शुरुआत पांच जीरो की खोज पांचवी या छठवीं शताब्दी में हुई थी, और ऐसा माना जाता है कि आर्यभट्ट जी ने किया था, उसका जो प्रयोग वगैरह किया था पहली बार दशमलव संख्या पद्धति में, है ना। पहले से रही होगी शून्य, वो अलग बात है, पहली बार जो प्रयोग करता है नाम उसी का होता है, है ना। जैसे मान लो इस दुनिया में बहुत सारी चीज उपलब्ध है, हाँ, कहीं कूड़ा कचरा में पड़ी है, तुम उठा के लेके आए, सबके सामने दिखाए, तो क्या कहेंगे, भैया फलाने लाए फलाने लाए, समझ रहे हो। तो वैसे क्या है, माना जाता है कि शून्य की खोज आर्यभट्ट जी ने किया था। और हाँ, अगर आर्यभट्ट जी ने पांचवीं या छठवीं शताब्दी में किया था, तो जो रामायण और महाभारत हुआ था उसमें रावण के दस सिर कैसे गिने गए थे? क्या आपके मन में कभी सवाल आया कि जब शून्य की खोज काफी दिन बाद हुई तो रामायण जो आज से कईयों हजारों साल पहले हुई थी उसमें दस सिर रावण के कैसे गिने गए थे? कोई जानता है तो मुझे कमेंट करके बताना। और दूसरा सवाल ये, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये गड़बड़ है, वो बिल्कुल सही था, रामायण महाभारत बिल्कुल सही है, हम भी हिंदू हैं लेकिन कट्टर वाले नहीं हैं, मार काट वाले नहीं हैं, हाँ पूजा भी करते हैं, बगल में मंदिर भी है, सब कुछ है, और वो बात भी सही है, कैसे है वो भी बताऊंगा अभी, आप लोग ट्राई करो। और हाँ, महाभारत में कौरवों के जो सौ आपने सुना होगा संख्या, वो कैसे गिनी गई? चलो मैं इसका आंसर बता देता हूं, बहुत से लोग बता रहे हैं, ठीक है। सुत सुत क्या नाम भैया, इनका नाम बहुत कठिन, नहीं बोलूंगा, जाने दो। सुरुति तिवारी, हाँ कमेंट आ रहा है। लूसी यादव, वेरी गुड, बहुत अच्छे। कौन कह रहा शक्ति है? कौन शक्ति है भैया? हम्म, कैसे? ट्राई करो। चलो कहेंगे फालतू बकैती होने लगी, छोड़ो, बता देता हूं, बहुत काम की चीज है। पहले क्या होता था, जो संख्या की गिनती होती थी वो संस्कृत में होती थी, ठीक है। तो नवम दसम ऐसे गिना जाता था, ठीक है। तो जीरो ऐसे नहीं लिखा जाता था, दस को ऐसे नहीं लिखते थे पहले, जब रावण के दस सिर, ऐसे नहीं, ऐसे होता था भैया, दसम मतलब दस सिर उसके हैं। जीरो की खोज नहीं थी, जीरो का यूज भी नहीं होता था तब, ठीक है। शब्द में लिखा जाता था, शब्द में, जैसे रोमन अंक, क्या रोमन, रोमन संख्या, भाई दशमलव संख्या पद्धति में जीरो लगता है ना, सब में नहीं लगता है। इस दस को लिखने का एक और तरीका है, यक्स, रोमन में यक्स से लिखते हैं ना, लेकिन कैपिटल लेटर होता है, सॉरी स्मॉल नहीं। ये क्या है, दस है, ठीक है। ये क्या है, ये पांच है, पांच। ये क्या है, दिख रहा तुम्हें कि नहीं? ये सात है, सात। तो ये क्या है, ये रोमन संख्या पद्धति है, ठीक है। और ये संस्कृत वाला जो, तो ये हुई सच्चाई कि पहले जीरो की खोज तो नहीं हुई थी। इसी में कुछ ऐसे भी खतरनाक इंसान है, वो क्या कहते हैं ना, कहते हैं ये सब ढोकौफला है, ये सब गड़बड़ है, ऐसा कुछ था ही नहीं, ये सब काल्पनिक है। हाँ, जब शून्य की खोजें नहीं हुई थी तो कैसे बता दिए कि दस सिर है? चाचा, तब गिनती में नहीं गिना जाता था, ठीक है। अभी और पढ़िए, तब जो है वो संस्कृत में गिना जाता था, जीरो में नहीं, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए। तो ये क्या हो रहा था, हम लोग कहां से कहां पहुंच गए, रामायण महाभारत सब हो गया। हम लोग पढ़ रहे थे टॉपिक पूर्ण संख्या। बहुत जरूरी था ये टॉपिक यहां पर डिस्कस करना, क्योंकि यहां पर जीरो की बात हुई है और जीरो नॉर्मल चीज नहीं है, बहुत बड़ी बात है। हाँ, एक चीज और, आ, जब हम लोग छोटे थे तब तक ऐसा कहा जाता था, जब जीरो की खोज नहीं हुई थी तब कैसे करते थे पता है? कहीं कुछ घटाते थे, अगर ऐसे सबट्रैक्ट करते थे तो यहां पर जीरो नहीं लिखते थे, यहां पर क्या लिखते थे पता है? यहां पर ऐसे लिखते थे, घटाने के बाद कुछ नहीं, ठीक है, कुछ नहीं या फिर कोई मान नहीं, मतलब ऐसे एक बड़ा सा सेंटेंस लिखा जाता था, समझ रहे हो? जीरो तो था नहीं, तो कहीं भी जहां पर जीरो की जरूरत लगती थी इस तरह से घटाने वगैरह में, वहां पर लिखा जाता था कुछ नहीं, कोई मान नहीं, या मतलब वगैरह वगैरह, एक सेंटेंस टाइप का लिखा जाता था। तो जीरो की खोज होने के बाद इतनी आसानी हो गई कि ये बड़ी सी लाइन, इतनी बड़ी जो यहाँ पर लिखी जाती है, इसकी जगह पर एक चिन्ह ऐसे जीरो बना दिया जाता है, ठीक है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है, सबको समझ में आ रहा है बाबू? आगे बढ़े ना, आगे बढ़े, चलो। तो हाँ, पूर्ण संख्या हो गई। अब क्या पढ़ेंगे? पूर्णांक।
क्या क्या पढ़ना है ये तो तुम्हें पता है ना, पूर्णांक, इंटीजर बोलते हैं इनको, इंटीजर। पहले बता दिया हूं क्या क्या पढ़ना है, एक बार यहां पे लिख ही देता हूं, देख लो पहले। सम संख्या, ये सब पढ़ेंगे अभी, जाना नहीं है अगर सीखना है मैं तो, और पूरी गारंटी के साथ मैं सिखाता हूं, बिल्कुल एक भी परसेंट की कमी नहीं। विषम संख्या, इसको इंग्लिश में बोलते हैं ऑड नंबर, हाँ कहते हैं ना, थोड़ा ऑड हूं मैं। सम संख्या क्या, विषम संख्या, ठीक है। और क्या पढ़ेंगे, भाज्य संख्या। भाज्य संख्या को इंग्लिश में कंपोजिट नंबर बोलते हैं, जहां तक मुझे पता है इसकी अंग्रेजी यही होती है, ठीक है। अभाज्य संख्या, ये दोनों बहुत मजेदार है। अभी इसको पढ़ाऊंगा ना तो हंस हंस के तुम गिर गिर पड़ोगे। प्राइम नंबर, तुम्हारे एक्स वाई सब याद आएंगे इसमें। चलो सभी को समझ में आ रहा है ना? गीता सिंह आ रहा है, अनुज कुमार शुक्ला जी आ रहा है। चलो और क्या क्या पढ़ेंगे? ए चचा रुक जा भैया, परमीय अपरमीय भी पढ़ना है, ये सब पढ़ना है। परमीय संख्या, रेफनल नंबर, स्पेलिंग नहीं आती तो सर्च कर लेना गूगल में, ओ एन ए एल है। अपरमीय संख्या, ये सब पढ़ेंगे हम लोग, एकदम प्रैक्टिकल करेंगे, ठीक है। डन, ये सारी चीजें इसमें पढ़ना है बाबू, ठीक है। ओके, छाप लो, छापो चाहे ना छापो, टेलीग्राम पे पीडीएफ दे दूंगा, ठीक है। टेलीग्राम पर इसका पीडीएफ दे दूंगा, लिखो चाहे ना लिखो, कोई जरूरत नहीं है, तुम मत लिखो। चलो आइए बात करते हैं फिर क्या क्या पढ़ना है। इन सबको पढ़ना है। पूर्णांक, पूर्ण संख्या हो चुका है, अब बात करें पूर्णांक की। हाँ एक चीज और आपसे अक्सर पूछा जाता है, कहीं कहीं सवाल छोटा मोटा मिल जाता है, लोग पूछ लेते हैं कि पूर्ण संख्या की शुरुआत कहां से होती है, सबसे छोटी पूर्ण संख्या कौन सी है बताओ, सबसे बड़ी पूर्ण संख्या कौन सी है? हाँ चलो बात करते हैं आगे पूर्णांक की, इसको आप लोग सोचते रहना, बताना।
आइए अब बात करते हैं पूर्णांक। पूर्णांक को इंग्लिश में इंटीजर बोलते हैं, इंटीजर से या इंटीजर, शायद इंटीजर ही बोलते हैं। इंग्लिश मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन करती है, लेकिन हाँ हिंदी बिल्कुल मस्त। चलो बाकी इंग्लिश होती वही है उसकी। इंटीजर ये क्या है भैया, कौन से जानवर का नाम है? चलो देखो तो तुम समझो तो तुम, ये क्या है? नंबर लाइन, इन्हें संख्या रेखा बोलते हैं ना, जानते हो कि नहीं? इनके राइट साइड जो होते हैं वो सभी प्लस में नंबर होते हैं, इधर साइड जो होते हैं सभी माइनस में होते हैं। उल्टा पुल्टा काय को लिख रहा है, जो भी है। चलो ये ऐसा नहीं लिखा जाएगा, रुक जाओ एक मिनट। ये minus one, minus two, minus तीन, माइनस चार। तो यहाँ पे दिख रहा है सबको क्लियर? सभी को समझ में आ रहा है? एक बार बोल दो हाँ यस। और सभी साथी सेशन को लाइक कर दो बाबू, ऐसे मजा नहीं आती यार। देखो मैं अपना ना सब कुछ इसी में दे रहा हूँ तुम्हें, जो कुछ मेरे पास है, लेकिन तुम क्या कर रहे हो भाई? हाँ लाइक तो कर दो ना भैया, आप लोग गड़बड़ कर रहे हो, ऐसा ऐसा नहीं करना चाहिए किसी के साथ। चलो वेरी गुड, बहुत अच्छे। अनंत, हाँ सबसे बड़ा अनंत होगा, वेरी गुड। चलिए ठीक है, सभी कर दिए यस। अभी सब नहीं करें मुझे पता है, ठीक है, ना करो ना करो, बताते हैं अभी तुम्हारा। चलो देखो इंटीजर क्या होता है, पूर्णांक क्या होता है भाई? पूर्णांक वो होता है जो पूर्ण संख्या है ना, होल नंबर, उसको पॉजिटिव और निगेटिव सब मिला करके, ठीक है, यानी पूर्ण संख्याओं में निगेटिव नंबर नहीं होता है, माइनस की संख्या शामिल नहीं होती है, ठीक है। तो आप कह सकते हो कि संख्या रेखा पर उपलब्ध सभी संख्याओं को क्या कहते हैं, पूर्णांक कहते हैं। एक ये तरीका हो गया मेरा बनाया हुआ कि संख्या रेखा पर जो भी नंबर हैं वो सभी पूर्णांक कहलाती हैं, हाँ इंटीजर होती है, चाहे वो प्लस में है चाहे माइनस में है। ये पहला तरीका हो गया। दूसरा तरीका क्या हो गया? दूसरा ये हो गया कि इधर माइनस अनंत तक जाएगा ना, हाँ इधर कहां जाएगा दौड़ता हुआ, प्लस अनंत तक जाएगा। दूसरा हम कह सकते हैं कि माइनस अनंत से लेकर प्लस अनंत तक की सभी जितने भी नंबर्स होती हैं, जितने भी पूर्ण संख्याएं, सॉरी पूर्ण संख्या नहीं बोल सकते क्योंकि पूर्ण संख्या सिर्फ पॉजिटिव होती, निगेटिव नहीं होती, ठीक है। तो माइनस अनंत से लेकर प्लस अनंत तक की सभी संख्याएं क्या होती हैं, पूर्णांक होती हैं, इंटीजर होती हैं। देखो जैसे अगर ये माइनस फोर है तो ये क्या है, ऋण पूर्णांक है, निगेटिव इंटीजर है। अगर ये प्लस फोर वन फाइव है तो क्या है, ये पॉजिटिव इंटीजर है, धन पूर्णांक है, ठीक है भैया। अगर ये माइनस का इक्कीस है तो क्या है, ये निगेटिव इंटीजर है, ऋण पूर्णांक है, ठीक है।
सभी को समझ में आ रहा है? अगर ये 29 है तो क्या ये ऋण पूर्णांक है, निगेटिव इंटीजर है, ठीक है। तो सभी समझ गए, माइनस अनंत से लेकर के प्लस अनंत तक की सभी संख्याएं क्या कहलाती हैं, पूर्णांक कहलाती हैं, या फिर संख्या रेखा पर उपलब्ध सभी संख्याएं जो होती हैं पूर्णांक होती हैं, क्योंकि उसके अलावा और कुछ होता ही नहीं संख्या रेखा पर। अब क्या पढ़ना है, अब क्या पढ़ना है, पूर्णांक के बाद सम संख्या। क्या पढ़ना है, सम संख्या। चल भैया, सम संख्या क्या होती है, इसकी परिभाषा आप लोग बताओगे, फटाफट बताओ। इवन नंबर क्या है? हम्म, चलो बताओ इवन नंबर क्या है। कुलदीप बच्चा पढ़ाई कर लो, नहीं तो तुमको हम पटक के मारेंगे, जान लो बस, और कुछ नहीं, ठीक है। चुप पे पढ़ लो या तो। आशीष, राधा, मिथुन, कबड्डी लवर, कबड्डी होए बे तोरे साथे, टेंशन न लिया, बस तू यहीं रहा, जाया ना, ठीक है। सम संख्या क्या होती है? कोई बता रहा है जीरो दो चार छह आठ क्या होती है, सम संख्या होती है। नहीं वो चच्चा, ऐसी बात नहीं है। ऐसी संख्याएं जिनका अंतिम अंक यानी लास्ट डिजिट, जिनका लास्ट डिजिट अंतिम अंक जीरो दो, ए रुको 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 एक मिनट, डायरेक्ट काहे को बता दोगे? डायरेक्ट नहीं बताने का, पहले झिलवाने का फिर बताने का। देखो होता क्या है, पहले हम लोग यही पढ़ते थे कि ऐसी संख्याएं जिनको दो से भाग करने पर जीरो शेषफल आ जाए वो सम संख्याएं होती हैं। अब तक हम लोग यही पढ़ते थे, मुझे भी यही पता था, है ना, जब हम कीपैड वाले फोन में रहते थे, ऐसा वाले फोन में, ऐसा वाले, अरे है वो वाला वहीं कहीं रखा है तो। लेकिन ये जमाना का साथ साथ ना बदल गया। क्यों? क्योंकि अगर मान लीजिए हमें कहा जाए भैया ये सम है कि विषम है, हाँ, अब इनको हमें कहा दो से भाग करो, अब हम दो से भाग करते करते थक गए, हाँ थक गए, बुढ़ाए गए, लड़का बच्चे आ गए, कह रहे हैं पापा मत करो अब, बस करो, बहुत कह लिया, हाँ अब खत्म करो, रहने दो, बहुत भाग करे, हाँ समझ रहे हो। या फिर मान लो कि ये और बड़ा है, हाँ एमे मान लो और बड़ा है, अब इनको कहें कि सम है कि विषम है तो क्या करेंगे, इनको भाग करेंगे दो से हम। तो भैया ये तरीका बहुत पुराना हो गया, हाँ ये उस जमाने का हो गया जब कहते थे क्या, आजा मेरे साजना तेरा इंतजार है। अब बदल गया है ट्रेंड, अब कहते हैं आना हो तो आजा वरना फलनवा तैयार है। तो वक्त के साथ साथ चीजें बदल गई, अब इसका कोई मतलब नहीं है। अब ये है कि ऐसी संख्या जिसका लास्ट डिजिट जीरो दो चार छह आठ, ऐसी संख्या जिसका लास्ट डिजिट जीरो दो चार छह आठ है वो सम संख्या है। सिर्फ अंतिम मतलब उनको देखना है, बस देख के समझ जाना है।
देख के समझ जाना है, नजर से नजर मिली बस समझ गए। हाँ, नजरें मिली दिल धड़का और धड़कन ने कहा, क्या कहा बताओ? तुम लोग बड़े एक्सपर्ट हो, बोल नहीं रहे हो, अंदर अंदर मुस्कुरा रहे हो। बीबू, अनिल वर्मा, सूर्यांश, भाई ये मेरे नाम से रिलेटेड एक लोग का कमेंट आता है, मैं इनका नाम नहीं बोलूंगा, नहीं इन लोग मुझे चिढ़ाएंगे, बस यादव जी बोलूंगा। चलो सर, पहले बिल्कुल कालमली पढ़ाते थे, क्या मतलब भाई? एठी कह रहा जानू कहाँ है? जानू गई है अभी, कहाँ? अरे उधर गई है कहीं। चलो आगे बढ़े। पता है जानू लोग के साथ क्या होता है? अभी हमारे एक दोस्त थे, वो जानू के चक्कर में बहुत ज़्यादा पागल हुए थे, एकदम पानी पानी हुए थे, और उनकी जानू ना अगले दिन किसी दूसरे के यहाँ गई थी, मतलब कुछ काम करने गई होंगी अपना, तीन चार घंटा बाद आई। अब उनका जो है जितना भी प्यार था सब बह गया उतने देर में। कहे भाई ये तो धोखा दे दी, अब पता नहीं किसके पास गई थी, क्या करके आई। अब बताओ उसका मन जहाँ मर्जी वहाँ जाए, जो मर्जी वो करे, उनको यही तो पता नहीं है। बाकी बात करेंगे बाद में, अभी बात करते हैं पढ़ाई वाली। चलिए, तो जीरो दो चार छः आठ जिनमें हो वो सम संख्या होती है। देखो यहाँ पे समझो अब थोड़ा सा, पहला देखो, देखो यहाँ पर आ, जैसे मान लो अभी कमेंट में सबका देखूंगा, इनमें से कौन सी संख्या सम संख्या है? आ, दिख रहा है कि नहीं? एक मिनट, मैं कुछ संख्या दे रहा हूं, पहले आप लोग ट्राई कर लो फिर मुझे बताओ। और इनमें कौन सी संख्या क्या है? सम संख्या है। देखो यहां पर, जैसे पहला, दूसरा, तीसरा, ए भैया इनका कुछ ऐसा लिखा दिखाया पड़ेगा है। इनमें कौन कौन सी संख्याएं सम संख्याएं हैं? कोई है इसमें सम संख्या? बताओ जल्दी से। ए बी सी डी में कौन सम संख्या है? वनीता बिश्नोई, शशि, कौन बीबी कह रहा है? एक गधा बीबी ना बोलो, रात का टाइम वैसे डर लगता है इन लोगों को। हाँ तो क्या डरवा रहे हो, भाग जाएंगे सब। चलो, तो कौन सम संख्या है? ऐसी संख्या जिसका लास्ट का डिजिट जीरो दो चार छः आठ कुछ भी होगा वो सम संख्या है। ये तो है नहीं, इसमें लास्ट में है नहीं, ये है, ये भी नहीं है, ये है। क्यों? क्योंकि इसका लास्ट का डिजिट चार है इसलिए सम संख्या है, इसका लास्ट का डिजिट आठ है इसलिए सम संख्या है। और जो सम संख्या होगी वो, जो सम संख्या होगी वो दो से भाग करने पर पूर्णतः विभाज्य होगी, सिर्फ देख के पहचान जाओ बिना भाग किए। जैसे जिन लोगों का चेहरा नीचे मुरझाया हुआ है, टेंशन में दिख रहे हैं, मान लो कि उनकी शादी हो गई है, अब देखो मेरा देखो, लग रहा तुम्हें नहीं ना? बस ये सबसे बड़ी पहचान है। अब इसमें देखो कुछ लोग मुरझा रहे हैं। चलो तो ये समझ गए, सिर्फ देख के समझ जाओ बस, पूछना नहीं है कि हुई कि नहीं हुई। जैसे जो मैं बताया ना पहचान, उसको देख जाओ बस, जान जाओ। आगे बढ़े, अगला चलो नेक्स्ट। देखो इसमें जैसे तीन सात पाँच नौ आठ वन सेवन दो पाँच छः आठ एक तीन दो आठ वन सात दो पाँच आठ एक। जल्दी इसमें कोई सम संख्या है तो बता दो फटाफट, फिर हम आगे बढ़ें और फिर चलते हैं। हम्म, किसी को कोई डाउट तो बताओ, नहीं ना? चलो भाई, पता नहीं कौन आके खड़का रहा था, गधा का नहीं कहाँ का। अभी कोनो क्लास है का भैया? इसमें सम संख्या क्या है? ये वाला है, क्यों? क्योंकि ये लास्ट डिजिट इसमें का क्या है? दो है। ठीक है, सभी को समझ में आ रहा बाबू? आगे बढ़े फटाफट। चलो फिर ताबड़तोड़ आगे क्लास चलती है। अगला क्या है? विषम संख्या। क्या है? विषम संख्या। सभी समझ लेना एकदम प्यार से। और हाँ, ये बहुत ही मजेदार क्लास हो रही ना, बोलो हो रही कि नहीं? जिंदगी में नहीं भूलोगे कभी। अभी तो मेन वाला आया ही नहीं, अभी तो तुमको हम वो एक्सप्लेन करने वाले हैं वैलेंटाइन डे वाले पर, जो आपकी तमन्नाएं होती हैं लास्ट में मिलता जो है, टूटता कैसे है, फिर रोते कैसे हैं, फिर उसमें से निकलते कैसे हैं, फिर आईएएस पीसीएस कैसे बनते हैं। ऑड नंबर, ऑड नंबर ये क्या है? चलिए ऑड नंबर क्या है? ऐसी संख्याएं, ऐसी नंबर जिनका लास्ट का डिजिट वन थ्री फाइव सेवन nine क्या होता है? जिनका अंतिम अंक, जिनका अंतिम अंक वन थ्री फाइव सेवन nine इनमें से कुछ भी होता है, वो क्या कहलाती हैं भैया? वो क्या कहलाती हैं बाबू? वो कहलाती हैं विषम संख्या है। सिर्फ देख के जान जाओ बस, ओनली देख के जान जाओ, ठीक है। रोहित किसी को ब्लॉक नहीं करना है, जिसको जो कमेंट करना है करने दो, आज पूरा खुल के करने दो एकदम। चलो जैसे अगर मैं इसमें आपको बताऊं पाँच आठ तीन दो जीरो जीरो तीन, हाँ चार छः आठ, सब इसी में है, नौ आठ दो जीरो जीरो तीन दो पाँच जीरो जीरो।
इनमें से ए बी सी डी में से कोई विषम संख्या है क्या? ए बी सी डी में से कोई विषम संख्या है? जल्दी फटाफट जवाब दो, एनीवन। ठीक है भाई, Lavkush Kumar very good, Geeta Singh, Rajkumari very good, Pranjal okay done, Shashi Prabha, Pooja Yadav, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, वेरी गुड। देखिए सीखना है तो शुरू से सीखना है, याद रखना। थोड़ी थोड़ी चीजें आती हैं ना, लोग बहुत उछलते हैं, बहुत तड़फड़ाते हैं, और फिर पूछ लो तो फिर ठंडा हो जाते हैं। तो जिनको थोड़ा बहुत आता है वो भी सब्र करें, यहाँ पर देखें। हाँ समझ रहे हो ना, तुमको ऑलरेडी पता है ये, तो कहोगे नहीं देखेंगे। अभी देखो जो सीरियल देखते हैं, मूवी देखते हैं, ड्रामा देखते हैं, और जो लोग अपना फेवरेट मनपसंद वीडियो देखते हैं चुप्पे से छुप के, कोई अगला ना देख पाए, उसमें जो होता है कि तुम्हें नहीं पता रहता क्या? सबको पता रहता है ना कि क्या होगा कैसे होगा, फिर भी देखते हो, क्यों देखते हो? अब बताओ, कुछ लोग रिलेट कर रहे हैं, कुछ लोग नहीं, है ना। तो बहुत सारी चीजें होती हैं जो हमें पता होती हैं कैसे होगा, ये होगा वो होगा, फिर भी देखते हैं। तो बस वही मान के देखो इसको, जिससे कि आगे आपको जो नहीं पता वो भी सीख सको। ठीक है, बारीकी से चलो। तो इसमें क्या है, विषम संख्या की बात कर रहे हैं तो भैया ये वाला होगा सी और डी। ठीक है, कौन कौन होगा? सी और डी। चलिए, सम हो गया, विषम हो गया, अब क्या पढ़ना है? भाज्य संख्या, भाज्य और अभाज्य संख्या, है ना। भाज्य अभाज्य पढ़ना है और काफी कुछ पढ़ना है यार। DELED का भी क्लास है क्या आज? DELED वालों का शेड्यूल है क्या? पहले देख लेता हूं फिर बताता हूं। पढ़ना तो बहुत कुछ है। ए भैया DELED वालों का एक तारीख को चलेगा यार, आज नहीं है। बढ़िया है गुरु, एकदम मस्त है। फिर आज DELED वालों का नहीं है, DELED वालों का एक तारीख को है। कौन कह रहा बर्बाद हो जाओगे? नहीं नहीं, बर्बाद ना हो, बर्बाद ना हो। अब तो आ रहे हैं हम लोग क्या आपके प्यार मोहब्बत वाली बातों में आ रहे हैं, जिनके लिए तुम तड़फड़ा रहे हो। हाँ कहते हैं बस चाहिए जिंदा चाहिए, बाकी कुछ कोई क्वालिटी नहीं है ना। आगे नहीं, आगे बोलेंगे यहाँ पे, पहले टॉपिक डालते हैं तब। इनमें दो पार्ट कर दो भाई। मेन टॉपिक अब आ रहा है मजेदार वाला, मजेदार वाला टॉपिक आ रहा है जिसके लिए तुम तड़फड़ा रहे थे अभी तक। इसी में तो तुम्हें वो चीज सिखाएंगे, क्योंकि ऐसा कुछ टॉपिक होना चाहिए ना, हम ऐसे बिना मतलब का थोड़ी बोलेंगे। अभाज्य संख्या, इनको क्या बोलते हैं? Prime number. यहां पर मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग इनका संबंध जो है अपनी प्यार मोहब्बत से कैसे करोगे, वो बताऊंगा। देखो पहले समझो, बताता हूं तो लेकिन आप लोग याद नहीं रखते हो। कंपोजिट नंबर देखो, समझो अब कैसे समझो, भाज्य अभाज्य में क्या अंतर होता है। हम्म देखो अब समझो, मतलब की बात समझो, फालतू की बात नहीं। देखिए अभाज्य संख्या क्या होती है, भाज्य संख्या क्या होती है, पहले मौखिक सुन लीजिए फिर दिखा दूंगा यहां पर। हम्म ठीक है, जैसा कि मैं आपको मोटा मोटा पहले बताया हूं, पहले वही सुन लीजिए। <clears throat> तो भैया ऐसी गर्लफ्रेंड जिसका सिर्फ एक बॉयफ्रेंड हो, वो क्या होती है? प्राइम। और ये बॉय पे भी लागू होता नहीं, गरियाना मत बाद में कि आप तो ये तो विरोधी हो गए, दुर्विरोधी। ऐसा बॉयफ्रेंड जिसके एक के गर्लफ्रेंड हो। अब मैं गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड काहे बोल रहा हूं, पति पत्नी काहे नहीं बोल सकता हूं? क्यों? क्योंकि वहां पर थोड़ा अनलीगल हो जाता है। दूसरा बात, इसमें पति पत्नी कम होते हैं, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाले ज्यादा होते हैं। वजह होती है उसकी, उसकी प्रॉपर वजह होती है। आपको पता है आज के 20 साल पहले गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड नहीं हुआ करते थे, मतलब 20-30 साल पहले। काहे को? क्योंकि लोगों की शादियां हो जाती थी 14-15 साल पहले, उनको कुछ पता ही नहीं होता था तभी हो जाती थी। फिर अपना सारा एक्सपेरिमेंट, सारी चीजें, सारी मतलब जो भी तमन्नाएं, हर चीज उसी में पूरा करते थे, सीखते थे अपना एक दूसरे में, ठीक है। तो कोई ऐसा कुछ नहीं होता था। लेकिन आजकल क्या है, आजकल भाई 30 साल तक, 35 साल तक, 25 साल तक कुछ मतलब बाकी आप समझ ही रहे हो ना, तो होता है ये सब, और कहीं छुपा नहीं है, हर जगह दिखता है ना। तो ये समझ गए आप। अब इनका रिलेशन मैं कहां से बताया आपको, काहे को बोला जो एग्जाम्पल, भैया ये है वो जिनके सिंगल सिंगल होते हैं। नहीं नहीं उल्टा हो गया, ये नहीं, ये वो हैं जिनके सिंगल सिंगल होते हैं, और ये वो हैं जिनके अनलिमिटेड होते हैं, जिनकी कोई लिमिट नहीं है। फलाने के लिए उनका नाम फलानी है, फलाने के लिए फलानी है, फलाने का काम बात करने का टाइम वो है, फलानी का वो है, उनका वो है, उनका व्हाट्सएप नंबर वो है, उनका वो है। हाँ समझ रहे हो? आइए अब इनको एग्जाम्पल से समझाते हैं, रियल वाले एग्जाम्पल से, मैथ वाले। अब तक तो तुम बहुत दिल खोल के सुन रहे थे, अभी ये भी बताऊंगा जो तड़प रहे हैं उनके बारे में। बस क्लास को पूरा देखना, बस खत्म ही होने वाला है, लेकिन मेन पॉइंट तो अभी बचा है। देखो इसमें जैसे मैंने एक संख्या ले लिया, मान लो बहुत छोटा सा नंबर लेंगे, बहुत बड़का नहीं, ट्वेल्व। तो भैया इनके फैक्टर क्या क्या हो सकते हैं बारह के? देखो बाबू प्यार से समझना, इनका फैक्टर वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, फोर हो सकता है, सिक्स हो सकता है, ट्वेल्व हो सकता है। देखो फैक्टर का मतलब पहले समझ लो, फैक्टर का मतलब जिससे जिसकी बन जाए अच्छी वाली, हाँ बस वही फैक्टर है। यानी इनसे अगर हम मतलब ट्वेल्व में क्या करें, अभी ऊपर की बात नहीं हो रही है, अभी इसकी बात नहीं हो रही है, याद रखना अभी इसकी बात नहीं हो रही, नहीं तो कहो कि वो उसके बारे में कर रहे हैं, ठीक है। तो एक मिनट रुको रुको, पहले इनको हम अगले पेज पे समझा दें आपको। देखो यहाँ पे फैक्टर का मतलब मैं ये कहना चाहता हूं आपको, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा one two three four six twelve ना, इनको कहा कि ये सभी क्या हैं, इनके फैक्टर हैं ट्वेल्व के। तो कैसे फैक्टर का मतलब इन सभी संख्याओं से बारी बारी नंबर से इनको भाग करें तो जीरो शेषफल आए तो वो क्या है, फैक्टर है। अगर जीरो शेषफल ना आया तो वो फैक्टर नहीं है, ठीक है। सभी समझ रहे हो ना बाबू? चलो देखो, जैसे इनको दो से भाग करेंगे तो बारह, शेषफल कितना आया जीरो, मतलब क्या है, टू जो है इसका फैक्टर है, यानी ये क्या है, ट्वेल्व जो है वो टू के साथ पूरी तरह से सेटिस्फाइड है, यानी खुश है एकदम, समझ रहे हो? खुश है का मतलब कि शेषफल जीरो आ रहा है, मतलब इसकी कोई तमन्ना नहीं बच रही है आगे, है सब जीरो है। जैसे अभी तुम्हारा रिलेशन वाला बताया, जिसके साथ जो तुम खुश रहते हो, हाँ, जिसके साथ शेषफल जीरो आता है उसी के साथ तो चलता है, जिसके साथ शेषफल बचने लगता है, एक आध इच्छाएं शेष रहने लगती हैं, वो कहीं और खोजने लगता है, है ना? बोलो एकदम सही बैठ रहा है ना, इस पे बैठ रहा है ना? तो वैसे क्या है, यहाँ पे शेषफल जीरो आ रहा है, मतलब अब इसकी कोई इच्छाएं और नहीं बच रही दो से भाग करने पर, यानी सब शून्य हो जा रहा है, यहाँ पे कुछ नहीं बच रहा है। तो ये क्या है, इसका फैक्टर है, ठीक है, गुणनखंड है। आगे देखो अगला, अगला देखो, अब देखो एक और, जैसे मैंने तीन से भाग किया, अब तीन से भाग करेंगे तो तीन चौक क्या होगा, बारह, यहां पर भी जीरो शेषफल आ गया, यानी ये भैया तीन के साथ भी खुश है, यहां पर भी जीरो शेषफल आ रहा है। हम्म, लेकिन कहोगे तुम तो भैया जिससे जिससे भाग कर रहे हो सबके साथ खुश है दिखा रहे हो, नाराज तो किसी के साथ है नहीं, किसी के साथ कुछ बच तो रहा नहीं, सारी इच्छाएं तमन्नाएं पूरी, यहाँ पे जीरो आ रहा है। ऐसा नहीं है, देखो ऐसा नहीं है। देखो अगर हम पांच से इनको भाग कर देना तो पांच दूना दस, घटाने पर आया दो, अब इनकी दो इच्छाएं पूरी नहीं हुई, यानी दो शेषफल आ गया ना, तो हम कहेंगे कि ये पांच जो है इसका फैक्टर नहीं है, ठीक है, क्या है, इसका फैक्टर नहीं है, यानी इसका क्या है, गुणनखंड नहीं है, ठीक है, क्योंकि पांच से भाग करने पर यहां पर शेषफल जीरो नहीं आ रहा है। बात समझ में आ रही है ना सभी को? सभी को समझ में आ रहा है ना? पांच से भाग करने पर शेषफल जीरो नहीं आ रहा है, यानी ये क्या है, इसका गुणनखंड नहीं है। तो जिससे भाग करने पर शेषफल जीरो आए वो उसका क्या है, गुणनखंड है, यानी फैक्टर है। तो आइए अब इसको समझ गए हो तो फिर चलो ले लो जो बचा है वो भी। चलो भाई, तो एक बात बताओ, एक बात बताओ तुम, अभी बहुत मजेदार बात तो मैं बताया ही नहीं, सब्र रखो बता रहा हूं। देखो ये सभी क्या इनके फैक्टर हैं, ये क्या है, भाज्य संख्या है।
अब इनके पड़ोसन है, इनके जो जस्ट बाद हैं वो बिल्कुल खतरनाक टाइप की हैं। इनके जो फैक्टर हैं सिर्फ दो ही हैं, ठीक है। तो यहां से क्लियर हो गया है क्या एग्जाम्पल से कि ऐसी संख्या जिसका गुणनखंड यानी फैक्टर सिर्फ सिर्फ और सिर्फ एक ही होगा, बाकी दूसरा नहीं होगा, और वो क्या होगा, वन होगा, जो सबका होता है, जो सबका होता है वही उसका भी है, ठीक है। तो वन क्या है, वन हर किसी का फैक्टर होता है, देखो इसमें भी है, इसमें भी है, ये भाज्य में भी रहता है, अभाज्य में भी रहता है, हर किसी में रहता है। हाँ, नंबर एक का बेईमान है ये, ये हर किसी के साथ लगा रहता है वन। और दूसरा वो संख्या खुद होगी, दूसरा वो संख्या खुद होगी, वो क्या होगा, अभाज्य संख्या होगी। यानी एक संख्या तो वन होगा, एक वो खुद होगी, स्वयं प्रेजेंट होगी। देखो जैसे एक ले लिया सत्रह, सत्रह में भी वन और सत्रह, ठीक है, समझ रहे हो। जैसे मान लो कोई और नंबर ले लो फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री में भी ऐसा है ना भैया, एक तो वन है, एक फिफ्टी थ्री है। यानी जैसे अब एग्जांपल बताया था ना, ऐसे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड जिनकी एक के गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड होते हैं, वो क्या होते हैं, ईमानदार होते हैं, वफादार होते हैं, मतलब और बहुत सारी चीज़ें जो लोग कहते हैं वास्तविक ज़माने में वो होते हैं, ठीक है। और जिनके इस तरह के ढेर सारे होते हैं, भाई ये फलाने हैं, ये फलाने हैं, ये फलानी है, ये ये हैं, वो हैं, वो हैं, ये वहाँ के हैं, वो वहाँ के हैं, सबका अपना अलग अलग टाइम है, अलग अलग चीज़ें है ना। तो ये क्या है, ये भाज्य है, अभाज्य नहीं है, जिन्हें कहते हैं बेईमान टाइप के हैं, बेवफा टाइप के हैं ये, समझ गए ना। इनके ढेर सारे हैं, एक नहीं है, समझ रहे हो कि नहीं। अब इनको नहीं भूलना। अब अगर इस एग्जाम्पल से भी भूल गए तो अब तुमको ला के दिखाएं यहां पकड़ के का, हाँ दिखाएं का ला के। तो अब मुझे नहीं लगता कि आपको बताना पड़ेगा। One two three four six twelve, और एक नंबर चाहे और भी कोई भी ले लो, मान लो अठारह मैंने ले लिया, तो one two three six nine और एटीन। देखिए इनके ढेर सारे फैक्टर हैं, बोलो हैं कि नहीं, ढेर सारे हैं ना। तो वो संख्या जिनके ढेर सारे फैक्टर होते हैं, मतलब कुल मिला के दो से अधिक होते हैं, ठीक है। धर्मेंद्र समझ में आ रहा है, राधा समझ में आ रहा है, आशीष, ए बी पासवान, सभी को समझ में आ रहा है। तो भैया ये क्लास मुझे लग रहा है काफी टाइम की हो गई, लोग बोर होने लगे हैं। मुझे पता है इनको हर समय ना नया नया चस्का चाहिए, थोड़ा अलग अलग टेस्ट वाला। तो अब मैं कोई कॉमेडी तो करूंगा नहीं ना, तुम्हें वो दिखाऊंगा कुछ गर्म ठंडा यहाँ पे कि हाँ तुम्हें अच्छा लगे। तो पढ़ाना है तो पढ़ाना ही पड़ेगा। हाँ आइए मेन पॉइंट शुरू होता है। मेन पॉइंट पता है क्या?
मेन पॉइंट ये शुरू होता है, ध्यान से सुन लीजिए। इसमें जो लोग अपना तोड़ के बैठे हैं, अंदर अंदर जान रहे हैं कि मेरा टूटा है, काहे को टूटा है, कैसे टूटा है, उनको पता है। उनकी वास्तविक वजह बता देता हूं मैं, ध्यान से सुनिएगा, जाइएगा नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं है, मतलब कि ये गड़बड़ चीज है, अच्छी चीज है, वास्तव में अच्छी चीज है, लेकिन समझना चाहिए। जैसा कि मैं सीखा हूं, ऐसा नहीं कि मैं बहुत अच्छा हूं, तुम्हें अच्छा दिख रहा हूं बस, समझ रहे हो, बाकी चीजें आप सबको पता है। मतलब मैं इतना गंदा भी नहीं हूं, बुरा भी नहीं हूं, मतलब अच्छा ही हूं, वो तो मैं आपको सिखाने के लिए बता रहा हूं। देखो सुनो, मतलब की बात मैं ये बोल रहा हूं, प्यार मोहब्बत में क्या होता है ना, लोग नीम के पेड़ पर आम का फल लगने की उम्मीद कर लेते हैं, ठीक है। तो अब बताओ, नीम के पेड़ पर कहीं आम का फल लगेगा? एक बार हाँ बोलो सभी, यस या नो। हो सकता है कि नहीं? बिल्कुल हो सकता है। आजकल की निब्बी नब्बा वाले प्यार में होता है कि नीम के पेड़ पे आम का फल लोग लगा देते हैं, ठीक है, और फिर जब वो फल नहीं मिलता है तो ये लगता है कि टूट गया, अब टूट गया, अब कुछ नहीं बचा है, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। इसकी वजह मैं आपको बता देता हूं। देखो सुन लो पहले, तुम लोग इसीलिए आए थे मुझे पता है, पहले सुन लो। होता क्या है ना, देखो कुछ लोग कह रहे हैं हाँ, कुछ लोग कह रहे हैं हाँ, बिल्कुल सही बात है, होता है, लगता है। तो मैं ये बोल रहा हूँ, अक्सर मेरे व्हाट्सएप पर बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन आते हैं, भाई आजकल की युवा बहुत डिप्रेशन में रहते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये अपना अनुभव अगले को शेयर करना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। काफ़ी टेंशन में ना पढ़ाई होती है ना आगे लाइफ चलती है, बहुत डिप्रेशन में रहते हैं, घर से मम्मी पापा पैसा देते हैं उसको इधर उधर की चीज़ में बर्बाद कर देते हैं, भाई अब अंदर से क्या तड़प है वो तो अगले को कैसे बताएं, घर वाले को, है ना। तो मैं ये बताऊं, वही वजह है, सेम टू सेम। होता क्या है कि जैसे देखिए क्लास लगभग खत्म हो गई है, थोड़ा एग्जाम्पल बताऊंगा, जिनको जाना है वो जा सकते हैं, जो बहुत ही पढ़ाकू टाइप के हैं इनसे नहीं मतलब वो जा सकते हैं, क्लास खत्म हो गई है, कुछ एग्जाम्पल करवाऊंगा बस थोड़ा सा, ठीक है। तो सुन लीजिए, मैं बता के तभी जाऊंगा, चाहे कोई सुने चाहे नहीं, क्योंकि अगर एक को ठोर निकल गए ना इसमें से, अगर एक को बंदा बंदी इसमें से निकल गई ना तो उसकी जिंदगी पार हो जाएगी। देखिए होता क्या है, मान लीजिए एक रूम है, क्या है भाई, ये मान लो एक रूम है, ए रूम ऐसा नहीं होता है, अब मुझे नहीं पता कैसा होता है, अब ओयो वाला रूम नहीं बता रहे तुम्हें हम, अब तुम्हें वो वाला रूम बता रहे हैं। अबे रुक जा रे बाबा, चलो देखो मान लो क्या है, ये रूम है, हम्म ये रूम है। अब आपको बताया गया क्या कि तुम्हें एक ऐसे कमरे में लेके चल रहे हैं, एक ऐसा कमरा है, एक एग्जाम्पल इधर और बताया था ना शायद ऐसा कुछ, जहां पर आपके भौतिक जीवन में आने वाली सारी वस्तुएं उपलब्ध हैं। ध्यान से सुनना, बहुत प्यार से सुनना, जो भी मोहब्बत करने वाले हैं, जो किए हैं, जिनका टूटा है, जिनका सही चल रहा है, उनका भी कल वही होने वाला है। ध्यान से सुनना। तो एक कमरा है, बताया गया कि भाई तुमको वहां लेके चल रहे हैं, वहां पर हर एक चीज उपलब्ध है जो तुम्हें इस जिंदगी में चाहिए, धन दौलत रुपया पैसा, खाने पीने की चीज, पहनने ओढ़ने की, हाँ सोना चांदी गहना, पता नहीं क्या क्या, जो भी तुम्हें चाहिए पूरी लाइफ में सब कुछ है। और तुम्हें सिर्फ वहां पर रहना है आराम से और सिर्फ वहां पे तुम्हें रहना है और अपनी जिंदगी जीना, बाकी काम धंधा कुछ नहीं करना है, बिल्कुल मजे लेना है एकदम। हाँ, बाकी वो सब भी है जो तुम चाहते हो, अरे यही, ये सब, ये सब, ये सब, ठीक है, ये सब भी है। तो चलो, होता क्या है, आपकी आंख बंद करके आपको वहां प्रेजेंट किया गया, बैठाया गया कि भाई यही कमरा है, पहुंच गए हो तुम। अब तुम्हारे दिल में क्या है, लड्डू फूट रहे हैं, हाँ, कि अब तो बस जिंदगी सेटल हो गई, कुछ नहीं करना, पढ़ना लिखना नौकरी टेंशन कुछ नहीं, सब कुछ मिल गया जो चाहते थे। ऐसा ही तो होता है ना प्यार वाली मोहब्बत वाली में ना, ऐसा ही होता है ना। हम्म, कैसे गुजरते हैं मेरे दिन रात ना पूछो, है ना। तो सुनिए, होता क्या है, आप बैठे हो कल्पना की दुनिया में खोए हो कि सबसे पहले कहां से शुरू करेंगे ना। अभी याद रहे कि आपकी आंख बंद है, लाइट नहीं कमरे में, कमरे में अंधेरा है, है ना। जब तक ये सब सोच रहे हो, जब तक ये सब आपके दिल में आ रही, तब तक अंधेरा है कमरे में, लाइट नहीं है। फिर उसके बाद आपकी आंख खोली जाती है, अचानक लाइट आती है। अब आप देखते हो वहां पर जानवर गंदगी किए हैं, गंदा आ रहा है साइड में, हाँ, गमले जो लगे हैं उसमें भी बिच्छू सांप पड़े हुए हैं, कुछ मरे हैं कुछ जिंदे हैं। और आगे तो देखा ही नहीं, कमरे के उधर साइड में देखा जवन जवन जानवर बैठे हैं कि तुम्हें जिंदा खा सकते हैं, इतना खतरनाक है ना। ना तो वहां कोई धन दौलत रुपया पैसा खाने पहनने की चीज है, कुछ भी नहीं है, एकदम शमशान घाट से भी बेहतर, मतलब बदतर है वो। अब बताओ, अब यहां पर पॉइंट सीखने वाला मिल रहा है, ध्यान से सुनना, गलती किसकी है? गलती जो आपको बताया था, आपने जो सोचा था, कल्पना किया था कि ये ये सब है उसकी है, या जो लाइट जल गई आपकी आंख खुल गई उसकी है? सही बताओ सभी फटाफट। चलो मैं ऑप्शन दे देता हूं जिनको लिखने में तसल्ली नहीं हो रही है। चलो बताओ, जिनकी आप लोग ये बताओ मुझे, यहां पर गलती क्या है? नंबर एक, गलती ये है जो आंख खुल गई भैया, और दूसरा गलती ये है कि जो आपने उम्मीद किया था या फिर जो आपने सोच रखा था वो गलत था। क्या गलत था, ए या बी? इसमें गड़बड़ क्या था? आर्यन, कुलदीप, ठीक है, चलो वेरी गुड। और कोई? सबकी राय देखते हैं, किसकी गलती थी, क्या गलत था? गलत तो वो था ना, बिल्कुल सबसे का सही जवाब है। गलत ये था कि जो आपने कल्पना कर रखा था, सोच रखा था, ठीक है, वो गड़बड़ था। लाइट आ गई, आंख खुल गई, तुम्हें सच्चाई दिख गई, वो बहुत अच्छा हुआ, ठीक है। ये सच्चाई आप लोगों की प्यार मोहब्बत में भी किसी किसी को जल्दी दिख जाती है, किसी किसी को बहुत देर में दिखती है, ठीक है। और हमारे जैसे जो चार आंख से देखने वाले होते हैं उनको एक महीना में दिख जाती है।
देखो सब ये बता रहे हैं, मतलब आंख जो खुल गई वही गड़बड़ हो गया, यानी उसी उम्मीद में खुश थे। हाँ ये बात तो है, खुश तो थे उसमें, कल्पना में खुश थे, इमेजिन करके खुश थे, है ना? समझ रहे हो कि नहीं? कमजोर तब रुकते हैं, कमजोर तब रुकते हैं जब वो थक जाते हैं। कमजोर तब रुकते हैं जब वो थक जाते हैं, और विजेता तब रुकते हैं जब वो जीत जाते हैं। बिल्कुल सही सुना आपने। ये सबसे पहले देखेंगे, ये स्ट्रक्चर जो है वो आज आपको रेफनल नंबर के बारे में पूरी गाथा सुनाएगा, जहां पर आप मल्टीपल कलर देख रहे हैं और इन कलर के अंदर जो लिखे हुए लेटर हैं अलग-अलग, उनका अपना अलग-अलग मतलब है। इसे पूरा अच्छे से समझने के लिए क्लास को लास्ट तक देखते रहिएगा, हम आपको एक्सप्लेन करेंगे। यहां पर जो आपको पीछे साइड में कलर दिख रहा है, ये कलर जो है आपको दिख रहा है, आ, हल्का बात करें तो येलो जैसे, ये पूरा पूरा रेफनल नंबर को डिनोट करता है, यानी परिमी वास्तविक संख्या, ठीक है। तो मतलब जो पूरी संख्या की मंडली आप मैथ में पढ़ते हो वो सब वास्तविक संख्या के ही लड़के बच्चे होते हैं। बात पक्की? हम्म, ठीक है भाई। टेलीग्राम में नोटिफिकेशन नहीं दिया हूं शायद, अभी बता देता हूं, समझ गए। और बाकी उनसे जो छुटकी वाला है, जो ब्लैक वाला गोला है, वो क्या करता है? ठीक है, तो जो ब्लैक वाला गोला बाबू भैया वो क्या है? ये ब्लैक वाला गोला आपको प्रदर्शित करता है, यहां पर देखो क्यू फॉर रेफनल नंबर, यानी सबसे बड़ा जो परिवार है वो रेफनल नंबर का नहीं है, रियल नंबर का है। रियल नंबर, रेफनल नंबर, क्या क्या रियल नंबर जो है रेफनल नंबर का पिताजी है, बाप है, बाप देसी भाषा में, ठीक है, क्योंकि इसी के अंदर ही आता है। यानी रियल नंबर के अंदर सब आ जाते हैं, क्योंकि रियल नंबर का परिवार बहुत बड़ा है। रियल नंबर के अंदर आपका रेफनल नंबर भी आ जाता है और आपका ये इंटीजर भी आ जाता है, होल नंबर भी आ जाता है, नेचुरल नंबर भी आ जाता है। सबसे छोटी फैमिली अगर यहां पर देखो तो नेचुरल नंबर की है। देखिए इसका गोला सबसे छोटा है ना, फिर उससे बड़ा हो जाता है होल नंबर का, फिर उससे बड़ा हो जाता है इंटीजर, फिर उससे बड़ा हो जाता है आपका क्या, रेफनल नंबर, परमीय संख्या, फिर सबसे बड़ा रियल नंबर। आइए इसके बारे में विस्तार से बात करेंगे। बहुत से बच्चे जुड़े हुए हैं लाइव, उनको एक बार हम विश्वास दिला दें कि हम लाइव हैं। जैसे कि पंकज सिंह कमेंट आ रहा है, वंदना देवी आपका भी कमेंट आ रहा है, अंकिता यादव कमेंट आ रहा है, मिथुन जी कमेंट आ रहा है, आदित्य पप्पू यादव, आशीष, वैभव बिट्टू, सुमन कुमार, करू कुमार, निशु राणा, राकेश सिंह, विशाल, नीलम, यूके दीपांशु, ज्योति वर्मा, पूजा यादव, हाँ सबका कमेंट आ रहा भैया। जिनका नाम नहीं बोल पा रहे हैं, ऐसा नहीं कि आपको नहीं देख रहे हैं, आप बिल्कुल हमारे दिलवा में बसे हो, बस क्लसवा में रहा लास्ट तक तब।
चल, तो जितने भी साथी डेली टाइम पे क्लास में आना चाहते हैं बाबू भैया, वो हमें टेलीग्राम पे ज़रूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि टेलीग्राम पे हम सारी सूचना देते हैं। क्लास शुरू होने के बाद हमारे कोई असिस्टेंट और साथी नहीं, मैं खुद नोटिफिकेशन देता हूं टेलीग्राम पे। अभी जस्ट आपको सुनाई पड़ा होगा, मैंने रिकॉर्ड करके वॉइस मैसेज भेजा ना, तो सारी क्लास का नोटिफिकेशन, पल पल की अपडेट इस Telegram channel में मिलती है बबुआ। तो आप हमें इस पे ज्वाइन करना ना भूलना, ठीक है। अगर फ्री पढ़ना है यूट्यूब पर तो ठीक है। आगे बढ़ें, डन। टॉपिक है रेशनल नंबर, इरेशनल नंबर। ये दो टॉपिक क्लियर होंगे, जिनको जरूरत है वो क्लास में बने रहेंगे, जिनको आता है वो यहाँ से निकल लेंगे। हम्म, चलो निकल नहीं लेंगे चच्चा, आता है तो रिवीजन करेंगे, जाने का नहीं। परिभाषा पढ़ेंगे, परिभाषा में क्या क्या होगा देखो, रेशनल नंबर, इरेशनल नंबर की परिभाषा, उदाहरण, डेफिनेशन और एग्जाम्पल, परिमेय संख्या के बीच परिमेय संख्या निकालना, परिमेय संख्या के गुण यानी प्रॉपर्टी ऑफ परिमेय संख्या, और बहुत कुछ पढ़ेंगे, कोशिश करेंगे सब कुछ कवर करने की। अगर इसमें कुछ बच गया क्योंकि टॉपिक बड़े बड़े हैं तो उन्हें अगली क्लास में देखा जाएगा, ठीक है। परिमेय संख्या क्या होती, पहले परिभाषा देख लो, किताबी परिभाषा क्या है बाबू भैया, सभी को समझ में आ रहा है? चलो, ऐसी नंबर्स जिन्हें पी अपान क्यू के रूप में लिखा जा सकता है वो परिमेय संख्याएं कहलाती हैं। जैसे एग्जाम्पल यहां पर आपको दिए गए हैं। अभी ज्यादा कुछ समझ में नहीं आएगा, अभी मैं इनको विस्तार से समझाऊंगा तो समझ में आएगा। <clears throat> P अपान क्यू का मतलब क्या है बताऊंगा, इसका पीडीएफ टेलीग्राम पे मिल जाएगा, लिखने की कोई जरूरत नहीं है। <clears throat> अभी समझाऊंगा अच्छे से, सब समझाऊंगा पूरा ओपन करके। अपरिमेय संख्याएं क्या होती हैं बाबू? ऐसी संख्याएं, एक मिनट ये बाहर निकल रहा है क्या? ये भी थोड़ा बाहर निकल रहा था ना, एक मिनट रुक जा रुक जा रुक जा। अरे बताता का है नहीं भैया, ये बोर्डवा बड़ा है, जगहिया छोटी है, बताना चाहिए ना। तुम लोग कोक्का जैसे देख रहे हो, बोलो ना। इसका पीडीएफ भेज दूंगा टेलीग्राम पे, don't worry. चलो आ गया पूरा साइज में, ओके ठीक है बाबू। चलो, तो ऐसी संख्या जिन्हें पी अपान क्यू के रूप में नहीं लिखा जा सकता वो अपरिमेय या इरेशनल कहलाती हैं। जैसे हम हट जाते हैं, देख लो, आ, इसे ऐसे भी कह सकते हो कि ऐसी संख्याएं जो परिमेय संख्या नहीं होती हैं वो सभी अपरिमेय संख्याएं होती हैं, ठीक है। इनमें कंडीशन एक है, वो स्पेशली मैं अभी समझा देता हूं, यहां पे देख लो। देखो यहां पे लिखा है p इक्वल जीरो हो सकता है but q does not equal zero, q zero नहीं हो सकता है। एग्जाम्पल हम इनको समझा दें, अगर आप कहो तो समझा दें। देखो इसी में समझा देता हूं, इसी में समझाऊंगा, ज्यादा बेहतर समझ में आएगा।
ओ तरीके ये देखो देखो भाई, इनको साइड में कर दो, बाद में बड़ा कर दूंगा। चलो देखो, कहने का मतलब ये कि परिमेय संख्या क्यों है, ये P अपान क्यू का मतलब क्या है? P अपान क्यू का मतलब ये है कि जैसे नंबर सेवन है तो बाबू इसको हम सेवन इक्वल वन लिख सकते हैं, मतलब सेवन अपान वन, यानी किसी भी नंबर के नीचे आप वन छिपा सकते हो, उसको हर और अंश में बना सकते हो, ठीक है। जैसे थ्री अपान नाइन है तो थ्री अपान नाइन या नाइन अपान थ्री, इसे ऐसा लिखा जा सकता है ना। यहां से कंपेयर करके मुझे क्यू का मान बताएगा कोई? एनीवन? कोई क्यू का मान बताएगा यहां से कंपेयर करके? एनीवन? चलो ठीक है, बिल्कुल सही, पंकज सिंह वेरी गुड, तीन आएगा। जैसे ये है, कहेंगे इसको कैसे पी अपान क्यू के रूप में लिखोगे, तो बता देता हूं, काहे को टेंशन लेते हो। देखो इसको लिख सकते हो बाबुआ, देखो इसमें मास्क लगा उसे हटाना है। Under root twenty five not rational number, but इसका वर्गमूल करने पर ये प्लस माइनस पाँच आता है, और so we can write as this as ऐसे, और इसको ऐसे कर सकता हूँ। सो हम कह सकते हैं कि इसका जो परिणाम आएगा वो क्या होगा, रेशनल नंबर होगा, ठीक है। इसलिए अंडर रूट पच्चीस क्या है, रेशनल नंबर है। आदित्य समझ में आ रहा है? प्रियंका सैनी आ रहा है? सबको आ रहा है? यस। चंद चांदनी राजपूत सबको आ रहा है? चलो तो इनको मैं समझाऊंगा, विस्तार से समझाऊंगा, अच्छे से समझाऊंगा, टेंशन नहीं लेने का। चलो ये पीडीएफ भेज दूंगा सब हल करके, टेंशन नहीं लेना, सब जो मिटा रहा हूं कोई लिखने की जरूरत नहीं है। नौ का स्क्वायर भैया, नौ का स्क्वायर एट्टी वन होगा, और बाबू इसको एट्टी वन ऐसा लिख सकते हो जो कि पी अपान क्यू के बराबर है। बोलो सबको समझ में आ रहा है? एक बार यस बोल दो सभी फटाफट, यस। क्या हो चचा, बहुत मुस्कुराता है तू आज। हम्म उत्तर एक को नहीं बताया, कमेंट में सिर्फ सेटिंग करने लगा, कहीं हो ही जाए बस, बस कल्याण है जिंदगी का, वही तो सब कुछ है आज की दुनिया में, है ना। लेकिन इच्छा नहीं पूरी होती कभी उसकी। चलो ये चीज जान लो पहले तो एडवांस में। चलो तो ये समझ गए, ये भी क्या है, रेशनल नंबर है 7.5, इसको आप लिख सकते हो 75 अपान वन जीरो टेन। Basic math पढ़े हो पहले तो ये पता होगा, नहीं पता तो बता दूंगा, ठीक है। तो ये क्या है, पी अपान क्यू का फॉर्म का रूप है, सो ये क्या हो जाएगा, रेशनल नंबर हो जाएगा, ठीक है भैया।
सामने से कभी कभी साइड हो जाता हूँ जिससे तुम मेरी शक्ल ना देखो, बोर्ड देख लो। बोल नहीं रहा कोनो, आधे ज्यादा तो लाइक भी नहीं कर रहे हैं। 380 बच्चे देख रहे हैं, लाइक नहीं कर रहे हैं, ये सब काहे को भाई? हाँ सभी फटाफट लाइक करो जल्दी जल्दी से, कम से कम 2000 लाइक होना चाहिए, 300 लोग हो 400 लोग। तो चलो, तो ये सभी को समझ में आ गया, आगे बढ़ सकें अब हम लोग, ठीक है। ये एग्जाम्पल समझ गए? हाँ, ऐसे और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं। अब मुझे ये बताओ आप लोग, इसमें से कौन रेशनल नंबर नहीं है? अगर इसको हम क्वेश्चन नंबर लिख दें चच्चा लोग, क्वेश्चन नंबर सेवन मान लो, मान लो क्या करना है, मैथ में माना जाता है। तो मुझे ये बताओ इसमें सेवन ए, सेवन बी या सेवन सी, इसमें कौन ऐसा है जो रेशनल नंबर नहीं है? फटाफट बताओ। आएगा लक्ष्मी जी, आएगा समझ में, थोड़ा इंतजार। अगर सी सही है तो आप सेवन सी लिख के कमेंट करोगे तभी मैं बोलूंगा कि हाँ आप बताए हो। अगर डी सही है तो सेवन डी लिखोगे, ये तरीका है कमेंट करने का। दीपांशु आ रहा है, दांत तो निकाल रहे हो तुम, थूथन काट रहे हो ऐसे। भूपेश चतुर्वेदी वेरी गुड, बहुत अच्छा तरीका है। आशीष, पूजा, चांदनी, सुमन, ठीक है। बाकी लोग तो केवल हमारा थोबड़ा देखे आए हैं। हाँ ठीक है, देख ला। तो भैया हो बाबू हो, इसमें सेवन का बी सही है। जिनको नहीं आता है, जिनको आता है, दोनों लोग एक समान मान के बैठिए, तभी सीख पाएंगे। ज्यादा एटीट्यूड दिखाने का नहीं। इसमें देखिए अनलिमिटेड है, यहाँ डॉट डॉट है, इनकी कोई लिमिट नहीं, कहाँ से आए कहाँ को जाना है। तो इस तरह की दशमलव संख्याएं जो होती हैं वो रेशनल नहीं होती हैं, इरेशनल होती हैं, ठीक है। इनका कुछ अता पता नहीं है कहाँ जाएंगे, क्या करना है। जैसे आजकल के कुछ बच्चों का है, उनको कौन सी नौकरी चाहिए, किस क्षेत्र में जाना है, क्या बनना है, कुछ नहीं पता है। इंटर के बाद क्या करना था वो भी नहीं पता था, वो तो बाबू एडमिशन करवा दिए ले जाके फलाने कॉलेज में और डिग्री मिल गई है। हम्म, आप तैयारी कर रहे हैं, कुछ जनरल कंपटीशन के कर रहे हैं जो बिहार के लोग हैं, यूपी वाले जो हैं कहते हैं ssc की कर रहे हैं, बस तैयारी कर रहे हैं और रूम पे रह करके पढ़ाई को छोड़ के बाकी सब हो रहा है, है ना। ये सच्चाई है 80% से ज्यादा लोगों की। फिर कहते हैं नौकरी नहीं मिलती है। हाँ, कुछ भी पूछोगे नहीं बताएंगे। आदत इतनी खराब हो गई है कि बाप का नाम पूछोगे तब भी कहेंगे ऑप्शन बताओ। ये है कंपटीशन का हाल। ऑप्शन बताओ, कुछ भी पूछो ऑप्शन बताओ, मतलब कुछ पता नहीं ऑप्शन बताओ।
सही बोल रहा हूं ना? ऑप्शन बताओ तो कुछ भी लगा दें। चलिए आगे बढ़े, तो ये हो गया डन। ये ये इरेशनल क्यों है, आइए इनको एक्सप्लेन करते हैं खाली पेज में। हाँ, ये चीज यहाँ पे बहुत अच्छी समझने वाली है, समझिए। कुछ संख्याएं ऐसी होती हैं जिनको मास्क हटाने के बाद पहचान होती है कि वो परिमेय है कि नहीं है। जैसे देखिए यहाँ पर माननीय मोदी जी का मैंने कुछ मास्क लगाया है, रखा हुआ है, देख पा रहे हो इन्हें, शायद मोदी जी का है और भी लोगों का है। तो आपने देखा होगा होली वगैरह के त्यौहार पे कुछ बच्चे लोग किसी और का मुखौटा पहन के खेलते हैं, लगता फलाने हैं। हाँ, जैसे मोदी जी के बहुत सारे मास्क आते हैं आजकल मार्केट में, फेमस हैं। आप इनका मास्क पहन लेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ ये मोदी जी हैं, ऐसे आगे लगता है मुखौटा जैसे, ठीक है। तो वैसे रेशनल नंबर में जिनमें रूट वगैरह लगा रहता है वो मुखौटा माना जाता है, उसको हटाने के बाद ही डिसाइड कर सकते हो कि वो परिमेय है कि नहीं है, समझ रहे हो ना। यानी उसको हल करो पहले, कैलकुलेशन करो, तभी डिसाइड कर सकते हो कि वो रेशनल है कि नहीं है। जैसे इनको साइड में कर दीजिए, आइए एग्जाम्पल देखिए। जैसे जैसे अगर ये लिखा है 625, तो ये रेशनल है कि नहीं है अभी कुछ नहीं कहा जा सकता इसमें, जब तक आप इस पे से वर्गमूल का चिन्ह नहीं हटा देते। ये क्या है, मुखौटा एक प्रकार से, जैसे मैं उसमें दिखाया, ठीक है। तो इनको हटाने के लिए ये हटेंगे या नहीं हटेंगे? अगर हट गए आसानी से तो रेशनल है, नहीं हटे तो ये रेशनल है। हम्म, समझ रहे हो? तो इसका वर्गमूल हमें पता है कि प्लस माइनस पच्चीस आएगा चाचा, तो ये हट गया प्यार से, बिना किसी लफड़े के हट गया, तो इसको मैं पच्चीस बटा एक लिख सकता हूं। तो ये क्या है फिर, परिमेय संख्या है, है। लेकिन एक और देख लो, अंडर रूट इकसठ क्या ये भी हट सकता है ऐसे? नहीं हट सकता है। सो इसको मैं नहीं लिख सकता हूं ऐसा। ऐसा अगर मैं लिख दिया तो ये does not equal P upon Q. क्यों भैया हो चाचा, इस पे अंडर रूट लगा, इस पे अंडर रूट थोड़ी है, तो ये परिमेय संख्या नहीं है। कौन? ये परिमेय संख्या नहीं है। बात समझिए, बहुत आसान नहीं है लेकिन मुश्किल भी नहीं है, ठीक है। सबको समझ में आ रहा है? ये रेशनल है, ये रेफनल है। मिस काव्या समझ में आ रहा है, बातचीत हो रही है खूब मस्त, वेरी गुड, कर लो जुगाड़, यही मौका है, है ना। बाकी पढ़ने लिखने से किसका कल्याण हुआ आजकल, ढाई अक्षर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए, लेकिन प्रेम कहाँ करते हो तुम, तो नोचना चाहते हो एक दूसरे को, है ना। चलिए बाकी चीजें बीच बीच में होती रहेंगी। वैलेंटाइन डे आ रहा है, कितने लोग की कुर्बानी होगी इस पे, उसके बारे में बात करेंगे अभी बाद में। चलो डन, आगे बढ़ें, समझ गए? ए, हट जा। तो यहाँ पे समझ में आया, ये उसी मास्क के बारे में यहाँ पर बात हुई है, ठीक है। क्या अंडर रूट पच्चीस ये क्या है, ये परिमेय संख्या के नियम का पालन नहीं कर रहा है इस तरह के, लेकिन इसका वर्गमूल हटाने के बाद ये क्या कर रहा है, पालन कर रहा है, सो ये क्या हो गया, रेफनल नंबर हो गया, है ना। डन, कोई दिक्कत नहीं इसमें। राजिया समझ में आ रहा है? इसको देखिए, यहां पर अंडर रूट चौसठ जो है ये नॉट रेफनल नंबर, जैसे लिखा है ऐसी कंडीशन में ये रेफनल नंबर नहीं है। जैसे तुम यहां पर बकलोली कर रहे हो कमेंट में, तो तुम स्टूडेंट नहीं हो, तुम कुछ भी नहीं बन सकते हो ऐसे। लेकिन अगर तुमने अच्छे से ढंग से तैयारी कर लिया और तुम ssc में बाबू हो गए, तो आपके पापा जी बड़े गर्व के साथ कहेंगे कि हमारा लड़कवा फलानवा ssc में बाबू है, हाँ समझ रहे हो, पीपीएफ अधिकारी है हमारा बटौना, बेटी हमारी क्या है, आईएफ है। लेकिन तुम इसी में लत्ता ही करोगे, कुछ दिन बाद मम्मी पापा मजबूर होकर शादी ब्याह करके ढकेल देंगे कहीं, तो क्या कहेंगे। हम्म, तो वैसे क्या है, अभी कुछ नहीं, अभी तुम कुछ नहीं हो, लेकिन करोगे अच्छा तो हो सकते हो। जैसे देखो ये क्या है, अभी ये रेफनल नंबर नहीं है, लेकिन ये कुछ मेहनत करके इस पे से ये बीमारी रूट वाली हटा देंगे, हट सकती है, तो ये इतना आ जाएगा, अभी क्या हो गया, रेफनल नंबर हो गया। फिर क्या लगेगा आगे, आपके नाम के आगे कुछ और लगने लगेगा, समझ रहे हो ना। एक ठीक कमेंट कर रहा है, समीक्षा मैं मर जाऊंगा। अबे तुम अब ही मर जा, तुरंत मर जा, मैं बोल रहा हूँ, जा। गंदा हिला नहीं तो पता नहीं कहाँ से पैदा हो गए ये लोग, कोरोना में पैदा हो गए गलती से, क्या लग रहा है। निम्न में कौन परिमेय संख्या नहीं है, इसमें जवाब दीजिए। नहीं नहीं, कोरोना में बहुत लोग गलती से पैदा हुए हैं, ऐसी बात नहीं है, किसी को कोई काम धंधा था नहीं तो यही सब कर रहे थे। अरे मैं नहीं, चलो बताओ क्वेश्चन नंबर टेन में कौन सही है, सभी जवाब दो, टेन में कौन सही है। इसको छोटा कर भैया, देखो क्या आएगा इसमें, जवाब दो फटाफट, क्या आएगा इसमें? एनीवन? क्वेश्चन नंबर टेन बोला हूं तो ten A, ten B, ten C क्या आएगा? चलो बताओ। कुछ लोग मेरी बात को समझ रहे हैं अंदर से, काफी मुस्कुरा रहे हैं, सोच रहे हैं हाँ सच्ची बात है, कोरोना का टाइम याद आ गया, क्या मस्त टाइम था। हम्म, पूरी दुनिया पूरी कायनात मिलाने में लगी थी हम लोगों को, ना कोई आ रहा था ना जा पा रहा था, जिसका जहां लग गया जुगाड़ वहीं रह गया। और वैसे भी वैलेंटाइन वैलेंटाइन डे अपने देश का नहीं है, हमारे देश की संस्कृति ना ऐसी है कि एक बार किसी का रिलेशन बन गया ना तो मरने के बाद भी साथ नहीं छोड़ता, वो सात जन्म तक भूत प्रेत चुड़ैल बन के पीछा करता है। और यहाँ ये जिन देशों की है ना, उनके बच्चों को उनके बाप का नाम भी नहीं याद रहता है। मम्मी से पूछते हैं तो कहते हैं ओ रुको रुको बताती हूँ सोच के, अच्छा उस ईयर में तुम पैदा हुए थे, हाँ उस ईयर में तो वही टंग मुंग मुंग पता नहीं कौन थे पापा तुम्हारे, मुझे नहीं याद है। ठीक है, तो ये वहाँ की संस्कृति के अकॉर्डिंग है वैलेंटाइन डे। ठीक है, तो इसमें टेन में चलो सही जवाब पे आ जाए, ये सी वाला सही जवाब है, सी वाला। तो ये यहां से भैया स्टार्ट है मेन पॉइंट। आ गए सभी चचा लोग, चलो तो ये तो मैं पहले एक बार डिस्क्राइब कर चुका हूं, फिर से एक बार बता देता हूं, सुन लो। रेफनल नंबर, रियल नंबर, यानी हिंदी में बात करता हूं पहले, फिर इंग्लिश बता दूंगा। जैसे ऐसे समझ लो इनको, ध्यान से समझो, घर परिवार से जुड़े हो ना, आसमान से तो नहीं गिरे हो। अच्छा, पापा के पापा को क्या बोलते हो आप लोग, बताओ फटाफट बताओ, पापा के पापा को क्या बोलते हो? शुद्ध देसी भाषा में, कड़क भाषा में बाप के बाप को क्या बोलते हो? क्या? देखिए हमारे समझ से हम लोग यूपी से हैं तो कुछ लोग बाबा बोलते हैं, हम्म, और आजा भी बोलते हैं शायद, है ना, जो भी। और आप लोग वैसे क्या बोलते हो, जहां से जो भी आप जैसे भी समझ सको। तो भैया हो, यहाँ पर बाबा आजा तक बात नहीं है। हम्म, बाबा ठीक है, लगभग यूपी वाले हैं का, कौनो दादा बोल रहा है, ठीक है, जो भी बाबा दादा आप समझ लो। अलग अलग जगह की अलग अलग भाषा है, अलग अलग राज्यों के अकॉर्डिंग जो भी होगी, लगभग बाबा ही बोलते हैं। हाँ चलो ठीक है, तो अगर इनको आप बाबा मान लेते हो तो ये आपके पापा हो गए, हम्म, और ये आपका बचौआ होएगा, मतलब आपके द्वारा लॉन्च किया गया प्रोडक्ट, मतलब आपका बेटा बेटी, और फिर ये आपके बेटा बेटी का बेटा, और फिर ये उसका बेटा। हाँ बात बन रही है, ठीक है, चलो बन रही है। तो मतलब ऐसे समझो, यहां पे समझो, अरे मैं इनको बाबा बनाने को नहीं बोल रहा हूँ, बस समझने के लिए। तो देखो ये क्या है भैया, जो रियल नंबर है वो बाबा है, ठीक है, और रियल नंबर पे ही ये पूरी फैमिली बनी है, ठीक है। रियल नंबर के अंदर कौन आया, ये क्या है, ये क्यों, मतलब देखो यहाँ पे रेशनल नंबर, यानी सबसे पहले धरती पर पैदा हुआ कौन, रियल नंबर। रियल नंबर से पैदा हुआ आपका ये रेशनल नंबर, और रेशनल नंबर से जो पैदा हुए भैया वो कौन, रियल प्लस इंटीजर दोनों मिला करके मतलब इंटीजर नंबर मान लो। और इंटीजर नंबर से कौन पैदा हुआ, ये होल नंबर, और होल नंबर से नेचुरल नंबर। ये मैं आपको समझने के लिए बता रहा हूं, नहीं इसको कहीं और ganit लगाने लगो, ऐसा नहीं है वैसा नहीं है, ठीक है। सभी समझ गए ना? कौन कह रहा है शादी नहीं हुई तो कैसे होगा, का है तुमको नहीं पता का बिना शादी के नहीं हो सकता है का, सब कुछ एक्टिवेट है, हो सकता है, ऐसी बात नहीं है। शादी तो एक सामाजिक मतलब चीज है, चलो ठीक है, फिलहाल करनी चाहिए। हाँ तो हम बात क्या कर रहे थे उसको देखो पहले, इसको मिला के थोड़ा छोटा करके दिखाता हूँ खिसका के तुम्हें, रुको ये रुक जा, देखो ठीक है, आगे बात करते हैं। तो मैंने क्या कहा भैया, ये कौन है, ये आपके बाबा जी हैं मान लीजिए, आपके हमारे जो भी, ये कौन है, पापा जी हैं, और ये कौन है, देखो ये बाबा हो गए, ये पापा हो गए, ये हम हो गए, ये हमारा लड़कवा होएगा और ये हमारा लड़कवा का लड़का होएगा। तो कितनी पुश्त बनी यहाँ पे, गिन के बताओ कितनी पुश्त बनी यहाँ पर, कितनी पीढ़ियां बनी। तो ये याद करोगे इस तरीके से तो ये सब याद रहेगा, ठीक है। अब इसमें सवाल बनता है, अब इसमें सवाल बनता है, चलो फटाफट ये बताओ, एक रेशनल नंबर है तो क्या वो रियल नंबर हो सकता है, बताओ, या फिर ऐसा नहीं मजा आएगा, क्या सभी रेशनल नंबर रियल नंबर होगा, हाँ या नहीं बोलो। क्या सभी रेशनल नंबर रियल नंबर होगा, सवाल का जवाब दो। क्या सभी रेशनल मतलब परिमेय संख्या, परिमेय संख्याएं वास्तविक संख्याएं होती हैं, हाँ या नहीं बोलो फटाफट, यस या नो। दीपांशु बचवा तुम ही गड़बड़ा रहे हो, हम्म खाए बेइज्जती करवा रहे हो, अगर यह मजबूर काहे करता हमका, हम्म देखो क्वेश्चन क्या है, क्या सभी, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये, याद रखना जिंदगी में। अगर आपने उस ग्राफ को समझ लिया पीछे दादा बाबा आजा मौसिया वाला तो जान जाओगे, ठीक है। क्या सभी परिमेय संख्या वास्तविक संख्या होती है? तो देखो परिमेय संख्या कहाँ है, ए इधर आ, परिमेय संख्या एक क्यू वाला है, तो भैया परिमेय संख्या तो खुद घिरा है वास्तविक संख्या के अंदर में, तो आप कह सकते हो कि सभी परिमेय संख्या वास्तविक संख्या होती हैं। वास्तव में वास्तविक संख्या इनके बाप जी हैं। हाँ, वास्तविक संख्या के तो दो पार्ट थे ना, एक रेशनल एक इरेशनल। तो जब वास्तविक से ही निकले हैं तो कैसे कहेंगे नहीं हो सकते हैं। लेकिन इसका उल्टा, इसका उल्टा क्या, क्या सभी वास्तविक संख्या परिमेय संख्या होगी? बोलो, क्या सभी वास्तविक संख्या परिमेय संख्या होगी? हाँ या नहीं बोलो। ये क्वेश्चन नंबर मैं इसको कोड डालूंगा बाबू, कोड नंबर मान लो इसको ट्वेंटी, चलो तो आप लिखोगे ट्वेंटी वाई अगर यस बोल रहे हो, अगर नो बोल रहे हो तो ट्वेंटी एन। क्वेश्चन फिर से सुनो, क्या सभी वास्तविक संख्या, सभी वास्तविक संख्या मींस रियल नंबर, वो परिमेय यानी रेशनल हो सकती है? अगर हाँ तो ट्वेंटी वाई, अगर नहीं तो ट्वेंटी एन लिख के कमेंट करो तो मैं समझ पाऊंगा। चलो फटाफट। Priyanka Saini very good, Radha Singh, Bhupesh Chaturvedi, Kuldeep, Mohammad Armaan Alam very good. अरे गदहा, यम या यन बोला हूं मैं, यन वाई बोला हूं तो कौन यम लिख रहा है तो ट्वेंटी पी लिख रहा है, मारेंगे ना ये, क्या कहें इनको। क्वेश्चन क्या था मैं खुद ही भूल गया है, ऐसा नहीं है, मैंने पूछा था क्या सभी वास्तविक संख्या परिमेय संख्या होगी? नहीं होगी। ये तो अत्याचार हो जाएगा कि आपके पापा की संपत्ति पर अपने भैया को जीरो कर दिया, आप कुछ नहीं दिए को, गलत नहीं हुआ? कहा जाए अगर मान लीजिए राम और श्याम दो भाई हैं, उनके पिताजी के पास दस एकड़ जमीन है, तो क्या ये कह सकते हैं कि सारी संपत्ति जो उनके पिताजी की है वो राम की है? लेकिन कंडीशन है कि दोनों पुत्रों का बात व्यवहार अच्छा है, आचरण सही है पिताजी के प्रति, ये कंडीशन है, ठीक है। तो क्या ऐसा पॉसिबल है? नहीं ना। अगर दो हैं, दोनों के बात व्यवहार आचरण पिताजी के प्रति अच्छा है, सेवा भाव बढ़िया है, तो दोनों का होगा ना। हाँ, एक एक तो नहीं होगा ना। तो वैसे जो रियल नंबर है, वास्तविक संख्या है, वो क्या है? उसके दो भाग हैं, एक रेशनल एक इरेशनल। तो ऐसा कहना बिल्कुल गलत है कि पूरा का पूरा जो रियल नंबर है वो रेशनल हो सकता है, यानी परिमेय हो सकता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि उसमें इरेशनल भी शामिल है। ठीक है, सभी समझ गए ना कि नहीं समझे?
प्रशांत जी बिल्कुल समझ में आ रहा है। हम्म ठीक है, वेरी गुड। सभी को समझ में आया? तो इसमें बहुत सारे सवाल ऐसे बनते हैं। मुझे एक बात और बताओ, क्या सभी नेचुरल नंबर रियल नंबर है? क्या सभी नेचुरल नंबर रियल नंबर है? फटाफट बताओ। नेचुरल नंबर मींस प्राकृतिक संख्या, क्या सभी प्राकृतिक संख्या वास्तविक संख्या है? बोलो, ये ग्राफ देख लो इधर साइड में, बताओ हाँ या नहीं, बोलो फटाफट। देखो कुछ तो पढ़ नहीं रहा जो बातचीत कर रहा है ना, इसको पांच पांच मिनट के लिए सबको होल्ड करो फटाफट। मतलब हमारे मुंह से का चाहत है, गाली दे दी, गरिया दी, गंदा वाला। हाँ तो तुम लोग क्लिप काट के उसका प्रचार करो, देखो देखो गाली दिए, देखो देखो। चलो ठीक है, अब हाथ और डंडा तो पड़ नहीं सकता live class में, यही तो दिक्कत है। चाहे तो अपना कैमरा और लैपटॉप फोड़ दें, यही हो सकता है। ऑफलाइन होते तो पता चलता, ऑफलाइन में हमारा ना बात कुछ अलग होता है। चलो, मैंने कहा कि सभी नेचुरल नंबर यानी प्राकृतिक संख्या रियल नंबर होगा, बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा। ये भी कहना गलत नहीं है कि सभी जो नेचुरल नंबर है, जो सभी नेचुरल नंबर है वो वास्तविक पूर्ण संख्या भी होती है। सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याएं भी होती हैं और सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्णांक भी होती हैं, सभी प्राकृतिक संख्याएं परिमेय संख्याएं भी होती हैं और सभी प्राकृतिक संख्याएं वास्तविक संख्याएं भी होती हैं, क्योंकि ये सबके घिरी हुई हैं, अंदर में है ये, इनके ऊपर सबका कब्जा है, ये छोटा सा है अंदर में, है ना। लेकिन ये बिल्कुल कोई नहीं कह सकता है, किसी का एक अधिकार नहीं है कि सभी रियल नंबर, सभी वास्तविक संख्या परिमेय संख्या है या सभी वास्तविक संख्या पूर्णांक है, हाँ, या सभी वास्तविक संख्या प्राकृतिक संख्या है या सभी वास्तविक संख्या, इनमें से कुछ भी नहीं कह सकते हो। क्यों? क्योंकि ये भैया सबसे ज्यादा है, सबको घेर रखा है आपस में। तो जो अंदर में है, जो जितने अंदर है वो उसके अंदर कही जा सकती है कि हाँ ये इसकी सारी संख्या इसमें है, ये मतलब है। ठीक है, जैसे जिनको नहीं समझ में आ रहा वो ऐसा थोड़ा समझ लें, एक एग्जांपल बताऊंगा बस। देखो देखो चाचा, देख लो देख लो, इसमें पढ़ाने के बाद अगर तुम्हें ना समझ में आया ना तो लिख के ले लो, कहीं नहीं सीख पाओगे, बस इतना जान लो। इसलिए दिल दिमाग सब लगाओ यहाँ पे, प्यार मोहब्बत बाद में करना, अभी साइड में रख दो उसे। चलो देखो यहाँ पे थोड़ा एग्जाम्पल समझो, मतलब।
अब देखो यहाँ पे समझो, अब मुझे ये बताओ और समझो ये क्या है, ये सभी पूर्ण संख्याएं हैं बाबू, क्या है, पूर्ण संख्याएं हैं, यानी होल नंबर है ये। ये सभी रेफनल नंबर हैं, और सॉरी रेफनल तो हैं ही, मैं रेफनल की बात नहीं कर रहा हूं, ये सभी नेचुरल नंबर हैं, यानी प्राकृतिक संख्याएं हैं। तो एक बात बताओ, क्या सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याएं में हैं या नहीं? बोलो हाँ या नहीं। रमन मीना, सबसे बड़ा रियल नंबर भैया इनफाइनाइट, अनंत, जहां तक मुझे पता है, ठीक है, क्योंकि उसकी कोई लिमिट नहीं है। प्रसाद सिंह, क्या भेजे हो भैया, अंगूठी भेजे हो? हम्म, देखो मैंने ये पूछा था कि क्या सभी नेचुरल नंबर जो हैं वो पूर्ण संख्या हैं? बिल्कुल हैं। क्यों? क्योंकि पूर्ण संख्या वाली मंडली में ये सब पहले से जाके शामिल है। देखो भाई, नेचुरल नंबर यानी प्राकृतिक संख्या में वन से शुरू है, पूर्ण संख्या में जीरो से शुरू है, तो सभी प्राकृतिक संख्याएं जो हैं वो पूर्ण संख्याएं हैं। लेकिन इसका उल्टा अगर मैं पूछूं, क्या सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृतिक संख्याएं हैं? बोलो बोलो, क्या सभी पूर्ण संख्या जो है वो प्राकृतिक हैं? यस या नो? नहीं है। क्यों? सभी पूर्ण संख्या प्राकृतिक कहाँ है? प्राकृतिक तो वन से शुरू हो रही चच्चा, वन से शुरू हो रही है, इसमें जीरो भी है, ये एडवांस में है, ये प्राकृतिक में नहीं आती है, जीरो नेचुरल नंबर में नहीं आती है। इसकी खोज आर्यभट्ट बाबा ने किया था जल्दी हाल ही में, अरे मतलब तुम्हारे बचपन में ना, मतलब ये नेचुरल नंबर नहीं है, कुल मिला के इसकी खोज पड़ताल की गई थी, बहुत समय तक ये जीरो थी ही नहीं दुनिया में, ठीक है। तब अधिकतर संस्कृत और रोमन संख्या में आगे की गिनती गिनी जाती थी, जैसे एका, मुझे तो आता नहीं भी संस्कृत में गिनती, दस को दसम बोलते हैं, बस इतना जानता हूँ, नौ को नवम, ठीक है। आपने देखा होगा संस्कृत में गिनती, और इसी आधार पर गिना गया था कि रावण के दस सिर थे, क्योंकि उस समय जीरो की खोज नहीं हुई थी, तो उस समय दसम बोला जाता था। संस्कृत में आप देखोगे रामायण वगैरह में बहुत सारे संस्कृत में यूज किए गए श्लोक वगैरह, है ना, तो दफानन इसलिए बोलते थे क्योंकि वन जीरो दस ऐसे नहीं गिना जाता था तब, समझ रहे हो, क्योंकि तब जीरो था ही नहीं। तो सभी समझ गए ना। नंबर एक, नंबर एक आज हम ये पढ़ेंगे इसमें अपरिमेय संख्या का निम्नतम रूप या सरलतम रूप।
जिसे आप लोग देसी भाषा में कहते हो मुझे काटना नहीं आता है, ठीक है। जैसे अगर कहीं ऐसे नंबर लिखा है, ऐसे लिखा है, तो आप इनको कट करके सामान्य तरीके से ऐसे सात बटा पाँच ऐसे कैसे प्राप्त करोगे? ये सही नहीं है, एग्जाम्पल बताया हूं। ऐसे कैसे करोगे, उसका क्या शॉर्ट तरीका होता है, क्या नियम होता है, ये सब बताएंगे बाबू, ठीक है। मुझे सबका कमेंट दिख रहा है, बोलूंगा नहीं किसी का नाम, पहले पहले पढ़ाई, ठीक है, पहले पढ़ाई। परिमेय संख्या का सरलतम या न्यूनतम रूप, न्यूनतम दिख रहा ना उधर रूप, आ, सरलतम या न्यूनतम या निम्नतम, ये आज आपका पहला एक टॉपिक होगा, इसको हम लोग पढ़ेंगे पूरा अच्छे से ढंग से, ठीक है। कमेंट सबका दिख रहा है, थोड़ा तसल्ली रखो, सबका कमेंट दिख रहा है बाबू, ठीक है। चलो दूसरा क्या पढ़ेंगे आज? दूसरा पढ़ेंगे योगात्मक प्रतिलोम, गुणात्मक प्रतिलोम। मैंने सारे टॉपिक नोट कराया आज, जिससे कि कोई लेट ना हो, फटाफट सारे टॉपिक क्लियर हो जाएं। एडिटिव एंड मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी पढ़ेंगे और एडिटिव एंड मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स भी पढ़ेंगे, ठीक है। आ, थोड़ा सा ये मुझे कम सही लग रहा है यार, दिख रहा है सही इसमें इतने दूर में, ठीक है। ये एक टॉपिक है, बहुत ज़्यादा पतला चल गया ना। दूसरा क्या पढ़ेंगे? योज्य तत्समक व गुणन तत्समक, इंग्लिश बताऊंगा रुको, व गुणन तत्समक। आ, कुछ ज़्यादा जूम है बोर्ड मुझे लग रहा है ना ये, चलो काम चलाते हैं पहले। गुणन तत्समक इनते बोलते हैं इंग्लिश में additive and multiplicative identity. Spelling क्या होती है? आइडेंटिटी होता है ऐसे, ठीक है। तो ये सब क्लियर होगा आज की क्लास में, बस सब्र रखो। अगला पढ़ेंगे आ, गुणन तत्समक के बाद में प्रतिलोम, या उसे व्युत्क्रम भी बोल सकते हैं। लिखो, परिमेय संख्या का गुणन या व्युत्क्रम प्रतिलोम, योगात्मक प्रतिलोम, योगात्मक व गुणात्मक प्रतिलोम। ठीक है, सभी का कमेंट आ रहा है, सबका दिख रहा है। रॉकी कमेंट आ रहा है, वंदना आपका भी कमेंट आ रहा है, ठीक है भाई। Gamer F F, Archana Yadav ji आपका भी कमेंट आ रहा है, ठीक है। पंकज सिंह आपका भी कमेंट आ रहा है, मीनाक्षी शुक्ला जी सबका कमेंट आ रहा है, मैं सबको देख रहा हूँ। चलो अगला लिखो, एडिटिव एंड मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। रुक जाओ, डिस्टर्ब कर रहा है कोई, एक मिनट इसको मार के आता हूँ पटक के, रुक जाओ। क्या है दिमाग का पंचर बना के रखा है भाई, निकल रहे यहाँ से, फोन कर रहा है कौन दो तीन ठोर। ठीक है, तो ये चार टॉपिक है बाबू, इसमें से कितने लोग को ये चारों टॉपिक आते हैं बताओ? आता है? हाँ, बातचीत नहीं, बातचीत वालों पटक के मारेंगे अगर बातचीत किया तो। सिर्फ पढ़ाई, यहाँ कोई बातचीत नहीं। बातचीत वालों को आ, वो मिस्टर रोहित बहुत कड़ाई में रखिए इनको, जो बातचीत करे उन्हें फटाफट ब्लॉक करिए, भगाइए यहाँ से। ओनली पढ़ाई, नॉट सेटिंग, कोई सेटिंग नहीं यहाँ पे। राधा सिंह, कुलदीप, हार्दिक यादव, सबका कमेंट देख रहा हूँ, तुम्हारा जो चुप टुप्पो हो रहा है सब मैं देख रहा हूँ, तो ऐसा कुछ ना करो यहाँ पे, नहीं बेइज्जती कर देंगे, स्क्रीनशॉट लेके यहाँ दिखाएंगे अभी सबको। चलो तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे परिमेय संख्या का सरलतम या न्यूनतम रूप। ठीक है, आइए, जैसे अगर मैं एक छोटा सा नंबर दूं आपको, एकदम छोटा सा, देखो एकदम छोटा सा नंबर, आ, यार एक मिनट, मुझे लग रहा है ना लाइन जो है ना बहुत ये छोटे में आ रहा है, जगह बहुत कम दिख रहा है। इसे आप सरल करके बताओ, सरलतम रूप कैसे आएगा? एनीवन कोई कर पाएगा? देखो बाबू, सरलतम रूप ये होता है कि इसको मतलब इतना सरल किया जाए, हल किया जाए, जैसे कहते हो आप काटा जाए ना, कि फिर वो और आगे ना कट सके। और मैथ की भाषा में कहते हैं कि एक इसका एक ऐसा रूप आएगा जिसका मतलब फिर जो फैक्टर हो वन के अलावा कोई और ना हो। ये काफ़ी ज़्यादा जूम था इसलिए मेरा ना दिमाग का ये पंचर बना रखा था। गधा नहीं तो इतना बड़ा बोर्ड का है को लगाया रे बाबा। चलो डन। कोई बताएगा एनीवन? कृष्णा मिस्टर आ रहा समझ में? लक्ष्मी पाठक, चांदनी राजपूत, आ रहा सबको आ रहा। चलो ठीक है, देखो देखो मैं बताता हूं।
देखो यहाँ पे, जैसे अगर मैंने एक नंबर ले लिया, एकदम छोटा सा नंबर, मान लो कि मैंने लिखा 128 बटे एक सौ बारह। देखो 128 बटा एक सौ बारह, इसको सरल करके क्या लिखा जा सकता है? देखो पहला तरीका जो आप करते आए हो पहले वो देखो, जो हम बचपन से करते आए हैं, पहला तरीका ये है कि इनको पहले दो से काटेंगे तो दो छंग बारह, दो चौक आठ, दो पंचे दस, दो छंग बारह ना, ये एक तरीका हो गया। लेकिन अभी और आगे ये कटेगा तो दो से काटो तो बत्तीस, बोलो सही है ना? हम्म भैया अभी फिर ये दो से कटेगा, अभी भी सबर नहीं है इसको, अभी फिर कटेगा ये। देखो मैं यही तो आपको सिखा रहा हूं कि इतनी बड़ी मुसीबत, इतना बड़ा लफड़ा नहीं करने पड़े किसी को। बताओ ये कितना स्टेप में हुआ, कोई गिन के बताए। ये पहला स्टेप तो मान लो था ही, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवें में आंसर आया। इतना बड़ा नहीं करना है, मैं आपको यही पढ़ाऊंगा। लाइट बहुत कम है, काहे नहीं बोल रहे हो बाबा? भैया बोलो ना यार, देखो लाइट बहुत कम थी ना, आप देखो दिखा कुछ, बोलना चाहिए ना आप लोगों को, ब्राइटनेस कम है। लक्ष्मी पाठक समझ में आ रहा है? कुलदीप आ रहा समझ में? बातचीत वालों को तुरंत होल्ड करो फटाफट, कोई बातचीत नहीं, अलाउ नहीं, कोई बातचीत नहीं, ठीक है। आइए मैं इसको अब आपको जो पढ़ाना है वो बताता हूं। वास्तव में जो परिमेय संख्या का न्यूनतम रूप होता है ना भैया, देखो बाबू ये जो यहाँ पे बात लिखी है, परिमेय संख्या का सरलतम या न्यूनतम रूप वो होता है जब वो अपने एकदम अंतिम अवस्था में हो, फिर उसके आगे कुछ ना हो सके, समझ रहे हो ना? मतलब भिन्न के रूप में ही हो लेकिन उसके आगे फिर कुछ ना हो सके। जैसे देखिए एग्जाम्पल से ही समझोगे, मुंह से नहीं समझ में आएगा ये। जैसे इसी को ले लो, 128 बटा एक सौ बारह ना, इसमें बहुत कुछ हो सकता है, चार पांच स्टेप में मैंने जो हो सकता था किया और फाइनल में आ गया आठ बटा सात। आप बताओ आठ बटा सात भिन्न के रूप में बना भी रहे, क्या इसमें और कुछ सरल हो सकता है? क्या और छोटा हो सकता है? यानी जितना इसको तोड़ा जा सके उतना तोड़ दो, फिर और ना टूटने लायक बचे।
समझ रहे हो? जिसलिए जिंदगी में जो बहुत ज्यादा दुख झेल जाते हैं ना, फिर उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है। और ऐसे आशिक भी इसमें होते हैं जिनका दिल बहुत बार टूट जाता है ना, फिर उनका दिल रह ही नहीं जाता, पत्थर हो जाता है, टूटने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। वैसे ही सेम ये भी। तो मैथ की भाषा में बात करें तो इसका सरलतम रूप वो रूप होता है पी अपान क्यू के रूप में, जब इसमें पी और क्यू के पद का जो मान है यानी अंश और हर, उन दोनों का जो कॉमन फैक्टर हो वो सिर्फ वन हो, सिर्फ वन हो, बाकी और कुछ ना हो, तब उसको सरलतम रूप बोलते हैं। सभी समझ रहे हो कि नहीं बोलो? यस। अब इसका जो है अगर आप देखो तो एट अपान सेवन को और ज्यादा सरल नहीं किया जा सकता है, लेकिन, लेकिन एक चीज और, जो ऊपर आपने किया था उसमें क्या था, इसको मैंने एक बार सरल किया था, इसको देखो तो ये आया था, इधर वाला ये आया था, लेकिन इसको फिर सरल किया ये आया, फिर इसको किया ये आया, फिर ये आया, कितने स्टेप में आया, कई स्टेप में आया ना। तो ये क्या था भैया हो, ये इसका सरलतम रूप नहीं था, फाइनल में जाकर के आया था। सभी समझ गए तो एक बार यस बोल दो। जिनको नहीं आया मैं बता रहा हूं, देखो फिर से बता रहा हूं, टेंशन नहीं लेने का, चलो डोंट वरी। चल भैया एक और ले लो, एक और ले लो। जैसे अगर मैं एक नंबर दूं, आज मैं चुनिंदा नंबर ही दूंगा जिनमें कुछ मजा आ सके। हम्म, एक सौ बानबे बटा एक सौ अस्सी। चल भैया इनका सरलतम रूप बताओ मुझे कोई, एनीवन कोई बताएगा? बोलो नहीं पटक के मारेंगे, जान लो दिमाग खराब किया इसी में ना, एकदम परेशान कर देते हैं, कुछ ऐसे आ जाते हैं गधा टाइप के। चलो देखो सिंपल में बाबू देखो, इनको अगर आप ऐसे करोगे जो अभी घसटा हुआ तरीका किया था तो पांच स्टेप में करोगे तब जाके कहीं आंसर मिलेगा, कुल वजाही कर लोगे तब। लेकिन बिना ये सब लफड़ा करने से आंसर मिल जाए उसका तरीका क्या है? इसका सरलतम रूप या न्यूनतम रूप वो होता है जब प्राप्त भिन्न का अंश और हर का कॉमन फैक्टर सिर्फ वन बचे, बाकी कोई ना बचे। इनके कॉमन फैक्टर अभी बहुत सारे हो सकते हैं। सबसे पहले तो टू ही है, सोलह भी इसका कॉमन फैक्टर है, इसका आठ भी कॉमन फैक्टर है कि नहीं है? आठ नहीं है, सॉरी आठ नहीं है कॉमन फैक्टर दोनों में,
सिर्फ वन बचे, बाकी कोई ना बचे।
आठ नहीं है, लेकिन फिर भी एक से अधिक है अभी, ठीक है। अर्चना बता रही है अड़तालीस बटा पैंतालीस। और कोई? अंकित अच्छा तुम तो जुगाड़ करने आए हो, कर लो राजा, कर लो कर लो। देखो सिंपल में इसका मैं जादू बता देता हूं तुम्हें, जो मेन है। इनका क्या करेंगे, अंश व हर का एचसीएफ करते हैं, और एचसीएफ आपका इतना तेज होना चाहिए कैलकुलेशन कि आप मन में कर लो, खटाक दे पटाक दे आंसर आ जाए, ठीक है। तो इस तरीके से अगर तुम करोगे मेरे भैया बाबू तो इनका एचसीएफ कितना आएगा, बारह आएगा। करके देख लो एचसीएफ। अब जिनको एचसीएफ नहीं आता है उनको कक्षा एक से दस तक वाली मैथ पहले पढ़नी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर उसका कोई रोल नहीं है, मैं नहीं बताऊंगा कि सोलह आएगा, कितना आएगा, बारह आएगा ना बाबू। तो देखो बारह आएगा, बारह से काटो इनको फटाफट, दोबारा कटने लायक नहीं बचेंगे ये, इतना बुरा कटेंगे। बारह से काटो, बारह एक कम बारह, बचेगा सात, हो जाएगा बहत्तर, बारह छंग बहत्तर। इनको बारह से काटोगे, बारह कम बारह, बचेगा छः, बारह पंचे साठ, बराबर सोलह बटा पंद्रह। ये हो गया आपका सरलतम रूप, इसके आगे कुछ नहीं होगा इसका, ठीक है। बहुत अच्छे भाई, सबका कमेंट आ रहा है, सबको बहुत मस्त दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं बाबू। चलो आगे बढ़े हम लोग, एकदम मस्त है, कोई दिक्कत नहीं बाबू। चलो भाई, तो इस तरीके का एक और मुझे करके बताओ। एग्जाम्पल तो मैं बहुत सारा लिया था, तुम ही कर लो एक आठी। और दो सौ दस और एक सौ सत्तर करो। चल भैया चल राजा, चल ना चल ना, इसका करल के बताओ सरलतम रूप। चल भाई एनीवन, देख रहा हूं कमेंट।
इसका सरल के बताओ, सरलतम रूप।
लक्ष्मी पाठक पढ़ाई पे ध्यान दीजिए वरना यहाँ से अलविदा कर दिया जाता है। आप सोचते हो कमेंट डिलीट कर देते हैं ना, लेकिन पहले हम पढ़ लेते हैं, इसलिए कोई प्रकार का जुगाड़ नहीं चलने वाला है। पढ़ाई सिर्फ पढ़ाई, बाकी कुछ नहीं। चलो अगला नंबर लक्ष्मी का, इनको होल्ड करिएगा, दोबारा ये बहुत ज्यादा बकैती कर रही। Dhaval Tripathi good evening, Pooja Yadav ji very good. चलो ठीक है, देखो इनका सरलतम रूप सबसे पहले तो ये तरीका है कि आप जीरो से जीरो काट दो तो इक्कीस और सत्रह बचेगा। इनमें वैसे बहुत बड़ा बैर है आपस में, कोई जुगाड़ नहीं हो सकता है, तो भैया इसमें कुछ नहीं हो सकता, यही आंसर हो गया इक्कीस बटा सत्रह। बहुत आसान था, इसमें कुछ नहीं करना था, कोई एच सी एफ करने की जरूरत नहीं थी। चलो वेरी गुड, सभी कर लोगे मेरे भाई। एक हजार पचास और दो हजार तीस का करके दिखाओ, एक हजार पचास और दो हजार तीस का करके दिखाओ।
दो हजार तीस करूं? चलो इसका कितना आएगा, एनीवन कोई बताएगा? जल्दी फटाफट, पढ़ाई पे ध्यान, ओनली पढ़ाई। चलो Suryansh very good, miss Janvi very good, Razia, Kuldeep Singh, Archana sorry Aradhana Tiwari. परिमेय संख्या को इंग्लिश में रेफनल नंबर बोलते हैं भैया, रेफनल नंबर बोलते हैं बाबू, रेफनल नंबर, ये इसको बोलते हैं रेफनल नंबर। अरे आज तक मैं इंग्लिश हिंदी दोनों तो बता रहा हूं, काहे को आज आए हो। चलो ठीक है, वेरी गुड। तो इसका कोई आंसर दिया? बिट्टू ने जवाब दिया, बिट्टू बहुत अच्छे बिट्टू, वेरी गुड बिट्टू। पहले एक जीरो निपटा दो। देखो 203 किसी से कटेगा क्या? मुझे नहीं लगता कि कटेगा रे बाबा, ये काट के देखो नहीं कटने वाला ये। 7 से कटेगा क्या? 150 230, ए गधा है पैदा भाई का, ये कौन 150 बता रहा है? 150 कहीं है नहीं। अच्छा ये बात कर रहा था वही है। चल ठीक है भाई, वेरी गुड। तो इसका मुझे लग रहा है यही होगा। चलो अंतिम, अंतिम प्रयास कर लेते हैं जो करते हैं। देखो अंतिम प्रयास में इनका एचसीएफ करेंगे। 203 को बाबू 105 से भाग करोगे, एक बार जाएगा, 13 में से 5 गया 8, सबको दिख रहा है। इसमें से एक उधार गया था, ये 13, 13 में से 5 गया 8, अ, ये बचा 9, यानी 98, सही है? हाँ ठीक है। अब देखो समझो, हम एचसीएफ निकाल रहे हैं, वन टाइम जाएगा, दिख रहा है, 7 आएगा, 7 से 98 में भाग करो यार, कुछ एचसीएफ आएगा, मुझे लगता है 1 आएगा। 7 से क्यों करेंगे? अच्छा घटाने में 7 आया था, ठीक है। 7 एक कम 7, घटाओगे कितना आएगा 2, ऊपर 8 उतार लो, 7 चौक अट्ठाईस। अरे यार कटेगा मेरे भाई, 7 से कटेगा यार ये, तो ऐसा कैसे फिर 7 से कटेगा ये आंसर? देखो यही होता है एचसीएफ निकालना। मैं तो जान रहा था कि नहीं कटेगा ये, धोखा दे रहा, देख लो। मैंने कहा ना कुछ ऐसे भी इंसान गद्दार होते हैं, बेवफा झूठे मक्कार होते हैं, जो देखने में बड़े सुंदर सीधे भोले भाले लगते हैं। वैसे ये नंबर है, देखने में लग रहा है कि बस इसके आगे कुछ नहीं होने वाला, इसका एकदम फाइनल है ये, लेकिन ऐसा है नहीं ये, ऐसा है नहीं ये, ये कटेगा, ये कटेगा भैया, इसका एचसीएफ 7 आ रहा है।
सात से ये कटेगा, सात एकम सात, इसमें तीन आएगा पैंतीस बन जाएगा, सात पचे पैंतीस, ये सात दूना चौदह और बचेगा छः हो जाएगा तिरसठ, सात नवाई तिरसठ, और ये आएगा पंद्रह बटा उनतीस। अब इसमें तुम कुछ भी कर लो नहीं कटेगा ये, चाहे खोपड़ी बल खड़े हो जाओ। हम्म तो ये हुई ना बात, ये है परिमेय संख्या का सरलतम रूप। आप कह सकते हो कि रेफनल नंबर, रेफनल नंबर का जो एकदम लास्ट स्टेप होता है, यानी सरलतम रूप या निम्नतम रूप इफ नंबर का, वो ये है। ठीक है, सभी को समझ में आया? कोई डाउट किसी को नहीं ना भैया? चलो आगे नेक्स्ट, अगला। ए बकरी बकरी हटाओ यार। डेली क्लास पढ़ने के लिए बाबू टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लो, क्योंकि हम व्हाट्सएप पे अब लिंक वगैरह भेजना बंद कर रहे हैं। सिर्फ टेलीग्राम पे इंफॉर्मेशन मिलेगी। जिनको बिल्कुल फ्री पढ़ना है वो हमें टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लें। अभी क्लास आगे चलेगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसलिए बता रहा हूँ। हर जगह हमारा एक ही नाम है PVR Study, कहीं भी ये रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क है PVR Study इंस्टीट्यूट का। अगला बताओ, इसका सरलतम रूप बताओ। चल भैया कुलदीप चौहान पढ़ लो, लास्ट बार बता रहा हूं बाबू, निवेदन कर रहा हूं, रिक्वेस्ट कर रहा हूं, पढ़ लो। गीता सिंह, सभी के आर्डर से क्लास नहीं चल सकती है, क्योंकि मैं भी इंसान हूं, मेरे अंदर भी एक आत्मा रहती है और वो भी कुछ कहती है, मतलब मेरी आत्मा कहती है और कुछ नहीं, जो मैं ये ज़्यादा मत समझना कौन है कहती है। चलो देखो, इसका सरलतम रूप सबसे पहला तरीका तो जीरो से जीरो हटाओ। अब इनमें कुछ पॉसिबल नहीं है, मोटा मोटा दिख रहा है ऊपर से ही कुछ पॉसिबल नहीं है, तो इसका सरलतम रूप यही होगा। ठीक है बाबू बिट्टू बिल्कुल वेरी गुड, राधा सिंह, लक्ष्मी सिंह, अर्चना यादव, गीता सिंह, भूपेश चतुर्वेदी, धवल त्रिपाठी, कुलदीप जी, बिट्टू जी, आशीष जी, वेरी गुड। अगला नेक्स्ट, इसका सरलतम रूप बताओ। ए भैया अब बस करो, अब कुछ अलग ना, थोड़ा टेस्ट बदले, नहीं तो कहोगे यही का झेल गए इतना। चलो इसको बताओ सरलतम रूप बताओ फटाफट। सबसे पहला जवाब कोई दिया इसमें, हिमांचल अहिरवार, वेरी गुड हिमांचल, निर्मल, विवेक। आप देखो कितना मजा आ रही, सब पढ़ रहे हैं ना, फालतू की बातचीत करते हो ना, बहुत अंदर से ना एकदम धुआं निकलता है, समझ लो। क्यों? क्योंकि मैं तो यहाँ चिल्ला रहा हूँ नंगे पैर ठंडी में, हाँ, और तुम आके सेटिंग कर रहे हो, जुगाड़ कर रहे हो, अब मुझसे कहाँ देखा जाएगा। तो इसलिए सिर्फ पढ़ाई ध्यान दो। चलो अर्पणा मिश्रा, अपर्णा मिश्रा सॉरी। चलो तो ये आप लोग होमवर्क करोगे, ये होमवर्क है। तो भैया मेरे बाबू आपका ये टॉपिक हो गया कंप्लीट, ये टॉपिक कंप्लीट हो गया जो मैं आपसे प्रॉमिस किया था, है ना। मैं वैसे कभी प्रॉमिस करता नहीं हूं, करता हूं तो उसे पूरा जरूर करता हूं। मिलने की तुम कोशिश करना, वादा कभी ना करना, वादा तो टूट जाता है। देखो क्या बन रहा है यहाँ पे। अब ये पढ़ेंगे अगला नेक्स्ट टॉपिक, अगला नेक्स्ट टॉपिक है एडिटिव एंड मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। ये कौन सा जानवर का नाम है? देखो भैया, चलो इसके बारे में बात करते हैं। ये तस्वीर एक है, तस्वीर तेरी मेरे दिल में, देखो यहाँ पे कहाँ है। पहले इस तस्वीर में देखो कुछ क्लियर है कि नहीं, फिर हम बात करते हैं। जल्दी एक बार बताओ, यस इसमें क्लियर है?
तस्वीर तेरी मेरे दिल में देखो यहाँ पे कहाँ है।
ठीक है, धनिष सिद्दीकी, विवेक चौधरी, वेरी गुड। चलो बाबू आओ, तस्वीर में सब कुछ क्लियर है पढ़ने वालों के लिए, बाकी तुमको जूम करके नहीं देखना, उसमें कुछ और नहीं दिखेगा। चलो, परिमेय संख्या जीरो के लिए योज्य तत्समक क्या लिखा है? अरे थम थम के पढ़ो। परिमेय संख्या जीरो परिमेय संख्याओं के लिए योज्य तत्समक है। देखो इसको ऐसे पढ़ना है, परिमेय संख्या जो जीरो है वो परिमेय संख्याओं के लिए योज्य तत्समक है। योज्य तत्समक का मतलब एडिटिव आइडेंटिटी, एडिटिव आइडेंटिटी ये क्या है, कौन सी मुसीबत का नाम है, समझो बता रहा हूं। देखो किसी भी संख्या का योज्य तत्समक या एडिटिव आइडेंटिटी जो होता बाबू ना, वो संख्या होती है कि उसको उसमें जोड़ने से कोई फर्क ना पड़े। जैसे कुछ लोग होते हैं हिकना, हिकना जानते हो, सुने हो कि नहीं? और बचपन में हम लोग नचाए हिकनी, उसको लट्टू भी बोलते हैं, सुने हो कि नहीं? हम लोग क्या चिलबिल ढेरा और पता नहीं कौन कौन सा पेड़ होता था, हम लोग छोटे थे उसको ठंडी में काटा जाता था, सूख करके उसकी लकड़ी बनती थी तो वो जलाया जाता था, तापा जाता था, उसमें से हम लोग जब काटने जाते थे हिकनी बनाते थे, उसको किसी का घर में कपड़ा बड़ा फाड़ के फीता निकाल के उसको मार मार के नचाते थे जब छोटे थे, कक्षा तीन चार में, छोटी बात है, ठीक। तो यहाँ पर क्या बात आ रही, हिकनी हिकना का एक बात हो रही है। बात ये हो रही है कि कहते हैं ना कुछ लोग होते हैं हिकना, उनको कुछ भी कहो कितना भी कहो, जैसे कुछ बच्चे भी होते हैं कितना भी मारो नहीं पढ़ते हैं, कहते हैं हिकना आएगा ना हम लोग की भाषा में, तो मतलब कुछ भी करो उसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो वैसे एक ऐसी संख्या जिसको जोड़ने से परिमेय संख्याओं पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, कोई फर्क नहीं पड़ता, उसके मान में कोई बदलाव नहीं होता है, वो उस संख्या का एडिटिव आइडेंटिटी या फिर तत्समक क्या कहते हैं, योगा योज्य तत्समक कहलाता है। क्या कहलाता है? योज्य तत्समक। क्या कहलाता है बाबू? योज्य तत्समक कहलाता है। सभी समझ गए तो एक बार यस बोलो, यस। हर्ट हैकर, ठीक है, आगे बढ़े, सभी समझ गए ना, तो आगे बढ़े। चल भैया, तो योज्य तत्समक सभी समझे, लेकिन अभी नहीं, कहां अभी समझे, अभी तो एग्जाम्पल लिखो तब ना। आ, उसके बाद क्या है, पहले इसका एग्जाम्पल देखो। चल रहा है कि नहीं यार, ये चल रहा है। योज्य तत्समक या फिर इसे बोलते हैं एडिटिव आइडेंटिटी, एडिटिव आइडेंटिटी, ठीक है। जैसे मैंने परिमेय संख्या लिया सत्रह, अगर सत्रह में हम जीरो को जोड़ें तो क्या इसके मान में कोई फर्क पड़ेगा? बोलो। दो बटा सात में जीरो जोड़ें तो क्या कोई इफेक्ट पड़ेगा? जैसे मैंने पहले बताया है कि ये ऐसे ही कना होते हैं जिनमें कुछ भी जोड़ो, सॉरी कुछ भी नहीं, मतलब एक ऐसी संख्या जिसको किसी भी परिमेय संख्या में जोड़ो तो उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो संख्या वैसी की वैसी रह जाती है। जैसे तुम लोग हिकना हो गए हो, कितनों रोज गरियाऊं कि पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, लेकिन तुम नहीं पढ़ोगे, कोई फर्क नहीं पड़ता मेरी बात का। अच्छा तुम्हारे घर वाले भी बोलते हैं ना, कोई फर्क नहीं पड़ता, तो तुम लोग क्या हो? तुम लोग नहीं, वो लोग जिनकी बातों का तुम्हारे ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो तुम्हारे लिए एडिटिव आइडेंटिटी है, ठीक है, याद रखना, आज से बता देना आप।
अभी बताते हैं पिंकिया कितने क्लास में रुको। गधा कहीं का खच्चर, पता नहीं कहाँ से आ गई। पढ़ नहीं रहा है, कह रहा हेलो गर्ल्स, पेटू कह रहा है पिंकी किस क्लास में हो। इनको पढ़ाई से कोई मतलब नहीं है, इनकी जिंदगी जो है ना वो क्या कहूँ, जाने दो। चलो तो सभी समझ गए, एक ऐसी संख्या जिसको परिमेय संख्याओं में जोड़ने पर उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता, उसके मान में कोई फर्क नहीं पड़ता, वो इसका एडिटिव आइडेंटिटी यानी योज्य तत्समक कहलाता है। तो परिमेय संख्याओं के लिए जो योज्य तत्समक होता है बाबू वो जीरो होता है, जीरो होता है। जैसे कोई भी परिमेय संख्या ले लो, उसमें अगर जीरो जोड़ोगे तो इसके मान पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये भी परिमेय संख्या है, माइनस में है फिर भी, इसमें शून्य ऐड करोगे फिर भी ये माइनस अट्ठाईस ही रहेगा, इसके मान में कोई फर्क नहीं पड़ेगा ना। तो ये क्या है, योज्य तत्समक। लिख लो जल्दी से, आगे बढ़े। चलो अगला देखो, अगला क्या है, गुणन तत्समक। हाँ गुणन तत्समक, तो इसमें चाहे लिख लो, एक मिनट यहां दिखा देता हूं क्या लिखोगे। देखो यहां लिखा है ना, परिमेय संख्या शून्य परिमेय संख्याओं के लिए योज्य तत्समक होता है। इसको लिख लो, ये उसका फाइनल जो निकला रिजल्ट वो है, लिख लो इसको, जो पढ़े उसका फाइनल रिजल्ट है।
एक मिनट यहाँ दिखा देता हूँ के लिए योज्य तत्समक होता है।
परिमेय संख्या वन जो है वो परिमेय संख्याओं के लिए गुणन तत्समक होता है, जिससे मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी कहा जाता है, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी कहा जाता है। लिखो, लिखो भैया, गुणन तत्समक, मल्टीप्लिकेटिव। ये क्या है, कौन सा जानवर का नाम है? एक ऐसी संख्या जिसे किसी भी परिमेय संख्याओं में मल्टीपल करें तो, यानी गुणा करें तो उसके ऊपर कोई फर्क ना पड़े। गुणा करने पर याद रहे, जोड़ने पर नहीं, अब मल्टीप्लिकेटिव आ गया तो वो संख्या परिमेय संख्याओं की मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी कहलाती है, यानी कि ये गुणन तत्समक कहलाती है। ये परिमेय संख्या रेशनल नंबर, इसमें वन का मल्टीपल करें तब भी ये थर्टीन ही रहेगा। टू अपान फिफ्टीन है, इसमें वन का मल्टीपल करें फिर भी ये वही रहेगा। समझ में आ रहा भैया बाबू? हाँ, ये अठारह बटा इक्यासी है, इसमें वन का मल्टीपल करो फिर भी ये वही रहेगा। तो हम कह सकते हैं कि परिमेय संख्याओं के लिए जो संख्या वन है क्या है? जो वन है ये इसका मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है। क्या है? वन।
कि परिमेय संख्याओं के लिए जो संख्या वन है।
एक ही कमेंट कर रहा है, उसका नाम है तुमसे इश्क हो गया। ये इश्क ना बहुत खराब बीमारी है, इसको लगने के बाद ना तुम्हारा सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर दोनों हैक हो जाता है, कुछ नहीं काम करता। फिर तुम जिंदा तो रहते हो ना, कहते हैं वो गाना है नहीं कौन सा, जिंदा हूं लेकिन कहाँ जिंदगी है, मेरी जिंदगी तू कहाँ खो गई है, बस वही हाल होती है, समझ रहे हो ना। तो इश्क जब तक ना हो तभी तक ठीक है। चलो बाकी जिनको हो गया है वो हमसे थोड़ा राय सलाह ले सकते हैं, लास्ट में मिलेंगे। बताओ ये गाना कितने लोग सुने हैं? हाँ बोल दो एक बार, सभी सुने हो? तो गुणन तत्समक समझ गए। अब अगला हेडिंग डालो भैया, ए भैया हेडिंग डालो नहीं, योगात्मक प्रतिलोम और गुणात्मक प्रतिलोम में आ जाओ। अब अब इनवर्स पढ़ेंगे। किसको किसको हो गया सच सच बताना, झूठ मत बोलना। नहीं नहीं मेरा फेवरेट गाना रहा है, ऐसी बात नहीं है, एक बार हर कोई पढ़ता है, उसमें पढ़ना भी चाहिए, जिंदगी भी तो एक ही बार मिली है। चलो बीबू, अच्छा सब लोग को हो गया है, कुछ लोग तो छुपा रहे हैं, नहीं नहीं मुझे हुआ है लेकिन हम बताएंगे नहीं, चलो जाने दो, मत बताओ, जब गड़बड़ हो जाएगा तब रोना, तब मिलेंगे। एडिटिव एंड मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स लिखो, दिख रहा है? Additive and multiplicative inverse last में ई है, ठीक है। इसे बोलते हैं परिमेय संख्या का गुणन या व्युत्क्रम प्रतिलोम और योगात्मक प्रतिलोम, ठीक है। मैं साठ में लिख देता हूं, साठ में लिख रहा हूं, ऊपर वाली लाइन का मतलब योगात्मक व गुणात्मक प्रतिलोम, ठीक है। फटाफट छाप लो। राधा सिंह समझ में आ रहा है? हिमांचल अहिरवार, दिनेश, रोशन राजा, हम्म सबको आ रहा है। हो कहो फलाने तुम लोग समझा था कि ऐसे शकलें देखे आया। अब देखो इसका मतलब क्या है। सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें, अबे एक कैम का है लिख दिया सब। आ, पहले हम बात कर लेते हैं गुणात्मक प्रतिलोम की, ठीक है। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स की बात कर लेते हैं पहले।
पहले हम गुणात्मक प्रतिलोम की बात कर लेते हैं, इनको साइड कर दो। ए चल तुम इधर जा, पता नहीं बाद में निकले कि ना निकले, रुक जाओ, चलो चलो। दिख रहा है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स यानी गुणात्मक प्रतिलोम की बात कर लेते हैं पहले। तो किसी संख्या का गुणात्मक प्रतिलोम वो संख्या होती है जिससे उसमें गुणा करने पर सारा मान एक हो जाए, बस सिंपल सा। जैसे मैं अगर तुमसे पूछूं कि मेरे भैया बाबू ये बताओ तुम का कि पांच बटा तीन में हम किससे गुणा करें कि वन आ जाए, बताओ किससे गुणा कर दें कि वन आ जाए मोटका वाला। देखो बहुत सिंपल है, इसमें किससे गुणा करें कि वन हो जाए। सबसे पहला जवाब दिए हैं पंकज यादव, वेरी गुड पंकज। अच्छा, माइनस दो में क्या जोड़ दें कि जीरो हो जाए? ये मेरे इंटरव्यू में पूछा गया सवाल है। जिंदगी में जब मैं बहुत बेरोजगारी से तंग होके परेशान था तो एक स्कूल में पढ़ाने गया, वहां पर एक मैडम जी थी, और मैडम जी कैसी थी ना, पूछो ना मुझसे और मेरे इससे दिलवा से, समझ रहे हो? मतलब इतनी खतरनाक थी, तुम लोग ये मत समझो कि कुछ हो गया मुझे, ऐसा ऐसा सवाल पूछ रही थी ना कि मतलब मुझे मन कर रहा था कल से तो नहीं आऊंगा यहाँ। लेकिन हाँ, कहते हैं ना, जब भूख लगी हो अंदर से तो कोई मोटिवेशन की जरूरत नहीं होती है, है ना। एक बात बताओ, कोई इंसान को भूख लगी है तो ऐसा नहीं कोई उसको मोटिवेट करेगा तभी वो खाना खाएगा, उसके तो खुद चुल पड़ी है कि मिल जाए तो खा लूं, है ना। तो वैसे उस समय पड़ी थी, तो मैं सब क्लियर करके फिर वहां पढ़ाना शुरू कर दिया। एक हज़ार रुपया महीना, छः घंटा पढ़ाता था, लगभग एक हज़ार पंद्रह सौ ऐसे कुछ था। लेकिन आज उसका उल्टा हो गया एकदम, है ना। चले आगे बढ़े। सबसे पहला इसका कोई जवाब दिया है तो भाई बहुत लोग को टाइम आउट कर रहे हो, बहुत अच्छा, वेरी गुड, टाइम आउट करो इनको सबको, बकते ही वालों को भगाओ इनको। ठीक है, ठीक है भाई, बहुत अच्छे आशीष, वेरी गुड। गलत है थोड़ा सा चिन्ह गलत कर दिए हो, ठीक है, ठीक है भैया, very good very good. Time काफी ज्यादा हो गया यार। देखो इनमें इसका आप पलट के इसको गुणा कर देते हैं बस। जैसे मैं ऐसे खड़ा हूं तो मेरा पैर नीचे खोपड़ी ऊपर है ना, तो क्या करें, खोपड़ी नीचे कर लें, पैर ऊपर कर लें, बस यही करते हैं, याद कर लेना आप, बाकी चिन्ह में कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो इनका भैया खोपड़ी ये थी, पैर इसका नीचे कर दो। अब ये तीन से तीन निपट जाता है, पांच से पांच निपट जाता है, फाइनल में वन अपान वन आता है, यानी वन आता है बस। यानी जो भी फ्रैक्शन दिया होता है उसका उल्टा कर देते हैं। अच्छा ये मतलब, तो चला फिर, चला फिर तो का देख ले।
अब देखो इसका मतलब क्या है, देख ले बोला। अब जैसे मैं एक और पूछा कि पांच बटा सत्रह, इसका क्या होगा? अच्छा मैं केवल नौ लिख दिया, इसका क्या होगा?
अब देखो इसका मतलब क्या है, देख ले वाला। अब जैसे मैं एक और पूछा कि पाँच बटा सत्रह, इसका क्या होगा?
कुछ लोगों को टाइम भी दो भाई रोहित, सबको डायरेक्ट दबाए रहोगे तो ये लोग बच्चे हैं, थोड़ा थोड़ा नरम दिल अपनाओ इनके ऊपर, क्या जुल्म कर रहे हो, थोड़ा तो बदलिया लेने दो कभी कभी। चलो तो इसका क्या करेंगे, इसका भी इसका अपोजिट पलट देंगे, मतलब बस फाइनल में वन आ जाएगा ये भी। और इसका क्या होगा, इसका तो कोनो नहीं बता पा रहा है। Dhaval Tripathi very good, Archana Yadav minus नहीं होगा ये तो तुम लोग, ए भाई क्या पढ़ रहे हैं हम लोग? हाँ मल्टीप्लिकेटिव पढ़ रहे हैं, काहे को हमें टेंशन में कंफ्यूज कर रहे हो? मल्टीप्लिकेटिव में चिन्ह नहीं बदलता, लिख के रख लो, वो योगात्मक में बदलता है, एडिटिव में, एडिटिव में सिर्फ चिन्ह बदलता है, बाकी कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो कुछ लोग पेपर में कंफ्यूजन में आ जाते हैं, DELED वगैरह के सिलेबस में ये है कि भैया चिन्ह बदलेगा कि पलटेगा, तो गुणात्मक वाले में पलटता है, चिन्ह जो भी रहता है प्लस माइनस वैसे रहता है,
एडिटिव में सिर्फ चिन्ह बदलता है, बाकी कुछ नहीं होता।
लेकिन लेकिन गुणात्मक वाले में नहीं बदलता, योगात्मक वाले में बदलता भी, वो भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो ये भैया नौ बटा एक है, सीधा सीधा इसका आंसर आएगा एक बटा नौ, यानी नौ का जो गुणात्मक प्रतिलोम होगा एक बटा नौ होगा।